वाटर बॉटल ला देना मुझे। Am I audible? No problem with voice? <clears throat> Hello hello hello, hi hi, हो हो हो, हा हा हा। हाँ, आवाज़ आ रही है? अच्छे से आवाज़ आ रही है? ठीक है ठीक है ठीक है। आ जाओ आ जाओ, जल्दी से आ जाओ सब लोग, जल्दी से आ जाओ, and then will start our proceedings. A very warm welcome to all of you. सभी को बहुत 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 स्वागत करना चाहता हूं मैं आप सभी का। बहुत प्यारी सी गुड इवनिंग कहना चाहता हूं। हाँ, गुड इवनिंग ऑलमोस्ट हो ही गई है, ठीक है। तो भाई कैसा रहा आपका हिंदी का exam? जिस जिसका हिंदी का exam था कैसा था मुझे जल्दी से बता दो, और फिर हम शुरू करने वाले हैं आज की कार्यवाही। हम सभी मिलकर आपके साथ class 12th का writing section, जो कि बड़े मजे से आज हम लोग खत्म करने वाले हैं। सो पहले मुझे आप जल्दी से ये बता दो, आवाज सही से आ रही है? थम्स अप देके बता दो आवाज सही से आ रही है, मैं सही से दिखाई दे रहा हूं कि नहीं, ये सारी बातें जल्दी से मुझे बता दो। हाँ जी, 18 मार्क्स आज हम पक्के करने वाले हैं। सो जैसे कि मैं देख पा रहा हूं सही बच्चे थम्स अप मुझे इस तरह से दे रहे हैं, यानी सबको मेरी आवाज अच्छे से आ रही है, सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है। चलो जी भाई, एक बार कहना चाहूंगा, बाद में फिर डिस्टर्बेंस ना हो। अ, सभी आते ही इस लाइव सेशन को जिसने लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक के बटन को लाल नीला पीला हरा काला जो भी करना है कर डालो। तो सेशन को शेयर कर दो सभी दोस्तों के साथ ताकि सभी class 12 के बच्चे हमसे जुड़ जाएं। हिंदी का पेपर कैसा हुआ जल्दी बताओ भाई। हिंदी का पेपर मजेदार गया? कल आपकी वजह से मैंने लाइव नहीं रखा था ताकि सभी बच्चे हिंदी का exam अच्छे से दे लें। कैसा रहा हिंदी का exam जल्दी से बता दो। और आज बच्चों हम करने वाले हैं हमारा class 12 का writing section, जो कि 18 नंबर का, और 18 नंबर का हलवा आप सभी खाओगे क्योंकि बहुत आसान है, बहुत ज्यादा आसान है। आज की ये लाइव सेशन देखने के बाद ना आपको अलग से प्रैक्टिस करने की भी जरूरत नहीं है, इतना आसान कर दूंगा मैं आपके लिए। सो बेझिझक होके ये देखते रहो, मजे से एंजॉय करते हुए, पानी वानी रख लो, फल फ्रूट्स अपने पास रख लो, फिर मत बोलना कि सर आप अकेले अकेले खाते हो हमें नहीं खिलाते हो, आप भी खाते रहना, कोई दिक्कत नहीं है।
आज मैं आपको बता देना चाहता हूं, मैंने आज आपके लिए एक वीडियो बनाई थी, एक वीडियो आपके लिए डाली है। वो क्या है वीडियो कि इंग्लिश में आंसर्स कैसे लिखे। बच्चों को समझ नहीं आता कि सर आता तो होता है पर लिख नहीं पाते, लिखने का प्रॉब्लम होता है। सो, मैंने आपके लिए एक एक ऐसा वीडियो बना दिया जिसमें आपको ना तरीका बताया कि अपना आंसर कैसे लिखना है। ये वीडियो जरूर देख लेना जिसने नहीं देखा है, आपको बहुत फायदा होगा। एक कॉम्पिटेंसी बेस वाले क्वेश्चन का बच्चों को प्रॉब्लम हो रहा था, वो भी वीडियो बना रखा है। लाइव सेशन मैंने किस किस के क्लास ट्वेल्थ वालों आपके कर रखे हैं भाई, बहुत ख्याल है मुझे आपसे, बहुत प्यार है। देखो भाई, पहला आपका वन शॉट रिवीजन फ्लेमिंगो का मैंने करवा दिया, ये रहा। आपको क्या करना है, डियर सर के हमारे चैनल के लाइव का टैब ना अलग होता है, ये ये अलग टैब है लाइव का, ये वीडियोस का, ये लाइव का। तो वीडियोस में नजर नहीं आता है, लाइव में नजर आते हैं सारे सेशन, ठीक है। मैं कहना ये चाहता हूँ जो भी लाइव सेशन मैं आपका अटेंड कर लेता हूँ, वो जो भी कंडक्ट करता हूँ आप अटेंड करते हो, तो वो ना मैं यहाँ पे पोस्ट कर देता हूँ लाइव वाले सेक्शन में, तो यहाँ देख लिया करो। तो क्लास ट्वेल्थ वालों, ये रहा आपका फ्लेमिंगो का वन शॉट मैंने करा रखा है। फ्लेमिंगो बुक हमारी एक शॉट में बढ़िया से कंप्लीट हुई हुई है। विस्टास भी करवा रखी है मैंने, जिसने नहीं देखा उसे बता देना चाहता हूँ, विस्टास जो आपकी दूसरी बुक है उसके भी सारे क्वेश्चन बड़े मजे से हम लोगों ने कंप्लीट कर रखे हैं। और आज हम करने वाले हैं writing section, कल होगा पोएम का रिवीजन और परसों फाइनल रिवीजन सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो आइए शुरू करते हैं। कौन बनेगा, ओ कौन बनेगा करोड़पति, थोड़ी खेल लें हम। हम क्या करने वाले, शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन जो कि है हमारा कौन सा सेशन है सर बता दो ना। आज हम writing section शुरू कर लेते हैं जल्दी से, आओ चलो भाई। क्लास ट्वेल्थ का, सीबीएसई का या और भी बोर्ड्स का ऑलमोस्ट कमोबेश सेम सही होता है सिलेबस। तो क्लास ट्वेल्थ का writing section क्या करने वाले हम, writing section कितने मार्क्स का है भाई, कितने मार्क्स का है, कितने मार्क्स का है बता दो सर। टोटल है 18 मार्क्स का। आपको पता है क्या 18 नंबर का आपका writing section पूछा जाएगा। कितने मार्क्स का, 18 मार्क्स का पूछा जाएगा। अगर आपको नहीं पता तो बता देना चाहता हूं, ठीक है। तो 18 मार्क्स का आपका writing section पूछा जाने वाला है। हाँ जी, थैंक यू सो मच, इतने सारे बच्चों ने लाइक कर दिया है, आते ही सब लोग ज्वाइन कर दिया। हाँ, लाइव सेशन को शेयर कर देना भाई, बाकी लोगों तक भी पहुंचे, अच्छी बात है, उनको भी पता चल जाएगा हम लोग लाइव रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। चलो जी, हाँ जी, तो 18 मार्क्स का हमारा लाइव, 18 मार्क्स का हमारा writing section होने वाला है, जिसमें क्या क्या पूछा जाएगा हमसे, क्या क्या पूछा जाएगा सर बता दो ना भाई। एक तो आएगा हमारा notice, क्या आएगा, notice आएगा जो आपको पता ही है भाई, कितने नंबर का है, 4 नंबर का है। एक आएगा इन्विटेशन एंड रिप्लाई, क्या आएगा, इन्विटेशन एंड रिप्लाई, ये भी कितने मार्क्स का है, ये भी हमारा 4 नंबर का है। एक आएगा हमारा लेटर, क्या आएगा, लेटर, ये कितने का है, 5 नंबर का। एक रिपोर्ट या फिर Article, ये कितने नंबर का आएगा, रिपोर्ट हो या फिर Article, चॉइस में आ जाएगा क्वेश्चन। और ये कितने नंबर का होगा, ये भी हमारा 5 नंबर का होगा। और इस तरह से हमारे, सॉरी, इस तरह से हमारे टोटल मार्क्स बन जाएंगे 18। और मैं कह रहा हूं कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपको इसको तो अच्छे से अटेम्प्ट करना ही करना है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, क्या कह रहे हैं बच्चा लोग? मैं एक बार आपके जो भी बात हो ना कमेंट बताते रहना, मैं आपकी पढ़ लूंगा और आपके डाउट हैंड टू हैंड खत्म कर दूंगा, ठीक है बच्चा लोग? यस, मेरे प्यारे प्यारे मुन्नों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे लाडलो, हम्म, क्या करो, happy birthday, thank you so much. दोबारा से आपने मेरा बर्थडे मेरा बना दिया, बहुत अच्छी बात है। टोन एंड इमेजिनरी डिवाइस कैसे पहचाने, वीडियो बना दूंगा, अभी एग्जाम से पहले दे दूंगा, चिंता ना करो। आज का राइटिंग स्किल मुश्किल से एक डेढ़ घंटे में खत्म कर देंगे यार, क्या बात कर दी, ठीक है। और कुछ डर लग रहा है? अरे डर किस बात का है यार, किस बात का डर है? फ्लेमिंगो मैंने खत्म करा है, फ्लेमिंगो का डर खत्म हो गया, विस्टास खत्म करा है, विस्टास की खत्म, आज राइटिंग का खत्म, कल पोएम का डर खत्म, और फिर परसों class 12 की इंग्लिश का पेपर का डर खत्म, और फिर 22 तारीख को तो इंग्लिश का पेपर ही खत्म। धूम मचा के आने वाले हो, टेंशन मत लो, सारी चीजें भी करते हैं। हैप्पी बर्थडे कह रहे हो, अरे वाह, साल में तीसरी बार मैं विश सुन रहा हूं आप लोगों से अपने बर्थडे का, क्या बोलूं मैं। चलो भाई स्टार्ट करते हैं भाई। सो writing section स्टार्ट कर लेते हैं हमारा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये जितने भी टॉपिक्स हैं ना यहाँ पे, यहाँ ये जितने भी टॉपिक्स लिखे हुए हैं ना, ऑलरेडी मैंने वीडियोस तो बना के दे रखी हैं। कहाँ पे मिलेंगे आपको वीडियोस? बहुत छोटे छोटे से वीडियो है, यहाँ यूट्यूब पे जाना, सर्च करना। फॉर एग्जाम्पल report writing का आपको वीडियो देखना है, कौन सा report writing का, रिपोर्ट ऐसे लिखना, report writing by dear sir, सबसे ऊपर यहाँ पे ऐसे आ जाएगा और आपको सबसे पहले वीडियो report writing का यहाँ पे मिल जाएगा। इसी तरह से इनविटेशन का भी है, इसी तरह से आपका, अ, notice का भी, सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी देख, दे रखे हैं आपको, तो बीस पंद्रह बीस मिनट से ज़्यादा की वीडियो नहीं है, वो देख लेना, उससे काम बन जाएगा। आज मैं क्या कराने वाला हूँ, आज मैं फिर क्या कराने वाला हूँ, आज तो मैं आपको फॉर्मेट वगैरह एक बार रिवाइज करा दूंगा और फिर कुछ क्वेश्चन अटेम्प्ट करा दूंगा, ताकि ये ना आपको हलवा सा लगे, एकदम पक्का हो जाए बढ़िया से। तो आज तो हम आगे की बातें करने वाले हैं, एग्जाम में कैसे लिखेंगे, खटैक से लिख दे, बिल्कुल देखते क्वेश्चन कट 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 करना शुरू कर दे, उस लेवल को अचीव करने की कोशिश करेंगे। रेडी हो क्या नहीं? रेडी हो क्या नहीं? मजा आएगा ना? चलो चलो शुरू कर दूं, चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अटैक करो मेरे बच्चों notice पे। 4 नंबर का notice खा जाना है इसको, तो 4 नंबर तो ऐसे हलवा रखे, एकदम निचोड़ लेना, पकड़ के उठाना और खा लेना। लाओ 4 नंबर दो, ऐसे जाके बोलना कैसे बनेगा सर, सर क्या होता है notice में, क्या करें सर, notice का फॉर्मेट क्या होता है। हम्म, बताता हूं ना भाई, notice का फॉर्मेट देख लेते हैं। भाई ये जो फॉर्मेट है ना, ये मेरे खुद के बनाए तो है नहीं कि मैं अपनी मन मर्जी चलाऊंगा। जो आपके डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन, जो आपकी एनसीईआरटी कहती है, जैसा सीबीएसई चाहते हैं, उन्हीं के फॉर्मेट को मैं आपके सामने रख रहा हूं, ताकि कोई अगर हल्की सी भी गलती निकाल के एक नंबर काटने की कोशिश करे तो काट ना पाए, है ना। तो ये हमारी कोशिश है। हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ जी। Notice लिखना है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, notice का क्वेश्चन आएगा, बोलेगा कि भाई ऐसे ऐसे कोई और कोई इवेंट होने जा रहा है, क्या होगा, कोई फ्यूचर में इवेंट होने जा रहा होता है, आ, कोई एनुअल फंक्शन का इवेंट है, कोई ब्लड डोनेशन कैंप लगने वाला है, कहीं किसी भी प्रकार का कोई भी इवेंट होने जा रहा होता है ना, तो उससे पहले आप देखते हो ना चिपका दिया जाता है notice बोर्ड पे एक notice लिखा हुआ होता है, है ना, या गेट के ऊपर एक notice चिपका के चले जाते हैं। तो कई कई तरह के notice होते हैं जो कि फ्यूचर इवेंट को बता रहे होते हैं या कोई घटना होती है उसके बारे में अपडेट दे रहे होते हैं। सब किसी को जानकारी देना, notice का मतलब ही किसी को इन्फॉर्म करना होता है। इसको लिखने का क्या सही फॉर्मेट होता है बच्चों? फॉर्मेट के नंबर है मेरे प्यारे बच्चों, सिर्फ फॉर्मेट के नंबर। जिसने फॉर्मेट को पहचान लेना उसकी बस जिसे कहते हैं मजे ही मजे हैं उसके। तो फॉर्मेट को पकड़ना है इसमें, सिर्फ किसको पकड़ना है? फॉर्मेट को। फॉर्मेट को जिसने पकड़ लिया ना वो मस्ती में करेगा, ठीक है। हाँ, तो फॉर्मेट का फॉर्मेट क्या है इसका? वैसे तो वीडियो बना रखी है मैंने अलग से, है, वहां देख लेना जरा सा भी, अगर कुछ हल्का फुल्का अगर कहीं डाउट आ रहा होगा ना वो क्लियर हो जाएगा। लेकिन अभी अभी जल्दी से एक बार फिर भी एक फॉर्मेट रिवाइज कर लेते हैं। फॉर्मेट का मतलब क्या कि भाई सबसे ऊपर क्या आएगा? Notice जो पीले कलर का उसे भूल जाओ, उसे भूल जाओ। क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन देखा, सबसे पहले क्या लिखना है? इंस्टीट्यूशन नेम या और उसका एड्रेस। इंस्टीट्यूशन यहां पे कौन? भाई जो notice दे रहा है, अगर कोई बैंक notice दे रहा है, मान लो पंजाब नेशनल बैंक आ, कोई notice लिख रहा है तो पंजाब नेशनल बैंक। आपके स्कूल का कोई notice है, आपसे कहा जा रहा है कि आप जे एम कॉन्वेंट स्कूल के स्टूडेंट हो और एक notice दो, तो यहां पे इशूइंग अथॉरिटी कौन होगा, यहां पे इंस्टीट्यूशन कौन है, जे एम कॉन्वेंट स्कूल, वो आ जाएगा, ठीक है ना, समझ में आ गया ना। हाँ, सर गंगाधर तिलक एसोसिएशन notice देना चाह रही है तो सर गंगाधर तिलक एसोसिएशन दिल्ली, ये वाला फॉर्मेट फॉलो होगा। क्लियर है? हाँ, एड्रेस भी जाएगा, हाँ सिंपल है, दिल्ली, पूरा कंप्लीट एड्रेस मत लिखना, दिल्ली मुंबई कोलकाता ऐसा आ जाएगा। उसके बाद N O T I C E लिखना, कोई लाइन बीच में नहीं छोड़नी, एक लाइन में ये, इसके बिल्कुल नेक्स्ट जो नीचे लाइन होगी उसके बिलो क्या आ जाएगा, notice लिखा हुआ आ जाएगा। इतना क्लियर है सबको? इसमें करने के लिए क्या इंग्लिश आने की जरूरत है? नहीं, इसके लिए कौन सा बहुत भारी इंग्लिश चाहिए? इसमें तो सिंपल आपको नाम देखा, उठा के रख दिया, notice लिख दिया, इतना कर दिया, आ जाओ आगे बढ़ जाओ। उसके बाद डेट, यहां पे डेट आ जाएगी, यहां पे मंथ आ जाएगा, यहां पे ईयर आ जाएगा। कौन सी डेट, कौन सा मंथ, कौन सा ईयर? अरे जिस दिन ये notice लिख रहे हो, जैसे आज पेपर है तो आठ तारीख का तो आठ तारीख लिख दो, दस तारीख का पेपर है दस तारीख लिखो, छब्बीस तारीख का पेपर है छब्बीस लिखो, बाईस है तो बाईस लिख दो, बस ऐसे लिख देना। डेट मंथ ईयर लिख दिया, इतना काम कर दिया मेरे बच्चों, आगे बढ़ जाओ। उसके बाद टॉपिक आएगा, हेडिंग आएगा, किस चीज का notice है, एनुअल डे फंक्शन का notice है, ब्लड डोनेशन कैंप का notice है, या कोई आ, कोई कोई इमरजेंसी कोई आप आप अपडेट देना चाह रहे हो उसके ऊपर notice हो रहा है, कोई लाइब्रेरी का इनॉग्रेशन है उसका notice है, किसी बर्थडे पार्टी का notice है, किस चीज का notice है ये तो बता दो। कोई साइंस फेयर लगने वाला है तो साइंस फेयर हेल्ड होने वाला है उसका notice है, होल्ड होने वाला उसका notice है। तो इस तरह का जो भी इवेंट है जो कि क्वेश्चन में ये जानकारी होगी, क्वेश्चन में ये मेंशन होगा मेरे बच्चों, हमें इंफॉर्मेशन दी गई होगी कि इस चीज के ऊपर आपको notice लिखना है, तो वो हम कर लेंगे, कर लेंगे ना, इसमें कौन सा बहुत बड़ी बात है। Sir क्वेश्चन कराओ ना, अरे कराऊंगा, एक क्वेश्चन थोड़ी कराऊंगा यार, मैं बहुत सारे क्वेश्चन करा दूंगा, टेंशन ना लो। अभी फॉर्मेट समझ रहे हैं हम, क्या समझ रहे हैं फॉर्मेट।
ध्यान से देखो दोबारा, कमान कमान कमान, बिल्कुल इधर देखो, मुझे देखो, मुझे देखो, मुझे देखो। अच्छा, बहुत सारे बच्चे मुझसे कहते हैं कि सर आप मोटिवेशन दे दो, पढ़ाई के लिए मोटिवेशन दे दो। मेरा मानना यह है कि अगर मेरे फेस को देखकर ही आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो फिर मेरे पढ़ाने का फायदा नहीं। अरे टीचर तो वो है ना कि जिसे देखते ही बच्चे का दिल करने लगे, यार पढ़ना है, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, इन टीचर को देख के मेरा दिल कर रहा है यार बहुत अच्छा स्कोर करूंगा। टीचर के पढ़ाई में, टीचर के पढ़ाई में इतना मजा होना चाहिए, इतना ज्यादा उसका प्रभाव होना चाहिए, इतना इफेक्ट होना चाहिए कि टीचर को देखते मोटिवेशन आने लगे, हाँ अच्छा लग रहा है, पॉजिटिव लग रहा है। कि तुम एग्जाम सेंटर में जिस दिन बैठो ना, तो जब तुम फंस रहे हो ना क्वेश्चन के अंदर, तुम्हें मेरा चेहरा नजर आए, दिमाग में मेरा चेहरा, मेरी बातें घूमे और फिर तुम्हें उसका जवाब सही सही मिल जाए। ये होना चाहिए मोटिवेशन। तो ऐसा टीचर का फेस होना चाहिए कि उसका फेस देखते ही सारी चीजें अपने आप ही लाइक वो वाइब्स जिसे कहते हैं ना, वो वाइब्स आने लगे कि आ यार ये सर है, यार ये मैडम है, यार इनको देखते ही मोटिवेशन की जरूरत नहीं। क्योंकि कहते हैं भाई मेरा, मुझे ऐसा लगता है, व्हाट आई पर्सनली फील कि मोटिवेशन ना सिर्फ हवा हवाई बात होती है जब तक कि आपके पास स्किल्स ना हो, नॉलेज ना हो, इंफॉर्मेशन ना हो, है ना। तो क्या फायदा ऐसे मोटिवेशन के अंदर अंदर कूद रहे, फूल रहे, फूल रहे, लेकिन अंदर पढ़ा क्या है, एग्जाम में मोटिवेशन लिखोगे कुछ नहीं होने का है, असल ये लिखना है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट क्या है, टीचर का फेस। आपको मुझे देखकर मोटिवेशन आना चाहिए। आ रहा है क्या? आ रहा है, मुझे लगता है, मेरे को दिल से लगता है तुम्हें आ रहा है, क्योंकि वाइब्स मैच होनी चाहिए ना। मेरी और आपकी वाइब्स मैच होती हैं, मेरी आपकी वाइब्स मैच होती है क्योंकि मैं आपको फील कर पाता हूँ, ठीक है। तो चलो मोटिवेशन आपके सामने पूरा का पूरा मोटिवेशन खड़ा है। आ जाओ अभी काम की बात करते हैं, notice के फॉर्मेट पे आ जाते हैं। आगे भाई इंस्टीट्यूशन का नेम लिख दिया, एड्रेस लिख दिया, उसके बाद notice लिख दिया, बड़ा बड़ा डेट मंथ ईयर डाल दिया, डाल दिया, उसके बाद टॉपिक लिख दिया, जिस भी टॉपिक पे होगा हेडिंग लिख दी। अब इंपॉर्टेंट लाइन जो कॉमन लाइन में बता रहा हूं, हर notice में चिपका देना, चिपक जाएंगी वो लाइन बता रहा हूं। कोई भी notice exam में आए उसकी शुरुआत ऐसे कर सकते हो बड़े प्यार से, क्या? Notice is hereby given that, ये लाइन सब में चिपकाई जा सकती है बच्चा लोग। इसका मतलब क्या है? Notice दिया जाता है कि, अरे notice दिया जाता है, हाँ notice में notice ही तो दे रहे होंगे, कौन सा कुछ और लड्डू पेड़े बांट रहे होंगे, यही है। अगर ये लाइन अच्छी नहीं लग रही, सर अच्छी नहीं लग रही, मुंह को ना स्वाद नहीं आया, ये बोल के मुंह को स्वाद नहीं आया, फिर क्या करोगे? कोई बात नहीं, ये लाइन मत लिखो, कौन सा डॉक्टर ने बताया है। इसको ना आप दूसरे तरह से भी लिख सकते हो। दूसरा तरीका क्या है? पहला तरीका तो ये रहा, दूसरा तरीका आपका ये रहा, ऑल द स्टूडेंट्स या मेंबर्स या जिसको भी notice देना है। क्वेश्चन में लिखा होता है कि भाई मेंबर्स को notice दे दो, सभी स्टूडेंट को notice दे दो, जनरल पब्लिक को notice दे दो, है ना, तो ऐसे लिखा होता है ऑल द स्टूडेंट्स या फिर अगर मेंबर्स है आर हेयर बाय इन्फॉर्म्ड दैट, यहां तक लिख देना। इतना सबको समझ में आया क्या? क्या जितने बच्चे अभी, कितने बच्चे, जितने भी बच्चे हैं, तीन चार हजार पांच हजार या जितने भी लाखों बच्चे बाद में भी देख रहे होंगे तुम लोग मेरे को, तो अगर आप लोग देख रहे हो वीडियो, क्या आपको इतने तक में क्या किसी को भी प्रॉब्लम आ रही है? नहीं आ रही ना, तो आगे बढ़ते हैं, है ना। चलो बहुत सिंपल सी बात है, लॉजिकल चीज है, इसमें क्या है, आ जाओ। इसको ना बस notice को तो देख के ना चार नंबर जी चाहता गटक लो। आ जाओ, उसके बाद इन्फॉर्म्ड दैट, क्या इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि अब आ जाएगा सब्जेक्ट जो क्वेश्चन में दिया गया होता है कि क्या हो रहा है, एनुअल डे फंक्शन मनाने वाले हो या कोई चीफ गेस्ट आने वाले हैं या फिर, अ, ब्लड डोनेशन कैंप लगने वाला है या फिर कोई साइंस फेयर होने वाला है या कोई, अ, या किसी तरह का स्पीच राइटिंग कॉम्पिटिशन होने वाला है, डिबेट राइटिंग कॉम्पिटिशन होने वाला है, जो भी होने वाला है इवेंट, वो क्वेश्चन में लिखा होता है, वो यहां आ जाएगा कि भाई सबको notice दिया जाता है कि ये इवेंट टेन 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 ये इवेंट होने वाला है, ये इवेंट कहां होगा फिर वो बता दो, ऑन डेट बताओ, डे बताओ, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे, टाइम बताओ 6 बजे 5 बजे 9 बजे 8 बजे, लोकेशन बता दो कौन सी लोकेशन पे होगा, कहां पे होगा, स्कूल ऑडिटोरियम में होगा तो स्कूल ऑडिटोरियम आ जाएगा, कब तक चलेगा वो बता दो, ड्यूरेशन बता दो। क्या नहीं कर सकते, क्या नहीं कर पाओगे? बिल्कुल कर सकते हैं सर। सर एक बात तो बताओ, ये जो जितनी भी सारी बातें हैं, इंफॉर्मेशन है कि day, date, time, location, venue, ये जितनी भी सब चीजें हैं, ये हमें कहां से पता चलेंगी? हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन में आपको वो डिटेल दे दे, दे दे तो अच्छी बात है, नहीं दे तो हम मांगेंगे नहीं, हम अपने मन से बनाकर लिख देंगे। अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। हाँ, अब कुछ भी, कुछ भी का यह मतलब नहीं कि ये वाला इवेंट कहाँ होने जा रहा है, लंदन में होगा, तुम्हारे स्कूल वाले बड़ा तुम्हें लंदन लेके जा रहे हैं ना, है ना, तो लंदन पेरिस में मत ले जाना, स्कूल के ऑडिटोरियम में रखवा देना अगर कोई भी इवेंट हो रहा है कहीं आसपास एनुअल डे फंक्शन का, ये चीज़ है ना। और टाइम कौन सी होगी भाई, अब ये तो नहीं सुबह के 4 बजे लिख दोगे, फोर ए एम लिख के आओगे, गलत होगा, नहीं नहीं यार, लॉजिकल चीज़ है। कब इवेंट कब शुरू होता है, कोई भी इवेंट शुरू होगा, अ, सुबह 9 बजे शुरू हो जाएगा, कब तक चलेगा, शाम को 6 बजे तक चलेगा, ये होना चाहिए। डे कौन सा, संडे रख दो, क्या फर्क पड़ता है, है ना। डेट कौन सी, कोई सी भी रख दो, है ना, लेकिन पुरानी डेट मत रख देना, आने वाले टाइम की डेट होगी। अगर 8 फरवरी 2024 को आप notice लिख रहे हो तो डेट कौन सी होनी चाहिए, मार्च की हो जाए, अप-, अप्रैल की हो जाए, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप जनवरी की कर दो, लॉजिकल नहीं है ना बउआ। आ जाओ आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद फिर कॉमन लाइन कौन सी यूज होगी, देखो interested students may contact the undersigned latest by और डेट आ जाएगी। ये कब लिखनी है सर, ये कब लिखनी है भाई, इसके बीच में कुछ लाइंस आप लिखोगे और वहां पे क्या-क्या होगा, तो उसमें होगा कि भाई वहां परफॉर्मेंसेज होंगी कुछ, कहीं अगर कोई एनुअल डे फंक्शन है तो वहां पे डांस परफॉर्मेंसेज है, है ना, स्पीच राइटिंग की कोई, अ, अ, इवेंट होने वाला है, कुछ इस तरह का है, है ना, सिंगिंग कंपटीशन होने वाला है वहां पे, तो वो सारा लिखने के बाद the singing competition will be held there, ऐसे क्वेश्चन में जानकारी होगी इस तरह की, तो ये लिखने के बाद लिख सकते हो, ये कॉमन लाइन डाल सकते हो, मैंडेटरी नहीं है, जबरदस्ती मत डाल देना, कहीं जबरदस्ती घुसाओ, ठीक है। क्या कि भाई जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है ना, जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं जो इस चीज में हिस्सा लेना चाहते हैं, वो किससे कॉन्टेक्ट कर ले, अंडर साइंड, जो नीचे जिसने साइन कर रखे हैं, जिसका यहां नेम है और जहां जिसने ये साइन कर रखे हैं वहां उनसे कांटेक्ट कर ले। बाय लेटेस्ट का, लेटेस्ट बाय का मतलब कि इस तारीख से पहले यहां कोई डेट डाल देना, जैसे 16 अ, क्या कहते हैं फैब हो गया है, जो भी डेट डालना चाहो कि इस तारीख से पहले पहले अपने नाम दे दो। फॉर एग्जाम्पल स्कूल पिकनिक जा रही है, हमारा स्कूल पिकनिक जा रहा है, अब स्कूल पिकनिक के लिए यहां पे लिख सकते हो ना इंटरेस्टेड स्टूडेंट में कॉन्टैक्ट दी अंडर साइंड, या मे सबमिट देयर नेम, ऐसे भी लिख सकते हो, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ठीक है, कर दिया ना। अच्छा ये सब कितने वर्ड्स में होना चाहिए सर? सर कितने वर्ड्स में होना चाहिए? 50 वर्ड्स में, 50 वर्ड्स में। क्या आप मेरे को सच सच बताओ, इतने वर्ड्स क्या 50 अपने आप नहीं हो जाएँगे? हो जाएँगे ना, बस इससे आसान इसलिए कुछ भी नहीं है। 4 नंबर का है एग्जामिनर ना, मतलब इसमें खुद ही कह देता है 4 में तेरे क्या ही काटू, तूने फॉर्मेट सही लिख दिया मेरे बच्चे, स्टार्टिंग की लाइन सही से लिख दी, ठीक है यार ले जा तू ले जा। <laughs> अच्छा एक चीज कर देना, सोने पे सुहागा, वो मत भूलना, पता है क्या करना, ऐसे ना notice को बंद कर देना बॉक्स में, ऐसे स्केल उठाना मेरे बच्चों और notice को बंद कर देना। मेरे पास स्केल नहीं है इसलिए मैंने स्केल से नहीं बनाई, आप तो अच्छी अच्छी लाइनें बनाना, मैंने तो ये बिल्कुल नक्शा बना दिया यहाँ पे। सो आप लोग थोड़ा ख्याल करना, स्केल से पूरा बॉक्स में बंद कर देना notice को। खत्म खत्म खत्म। This is all about notice. काट दिया सिराने की तरह, निचोड़ दिया इसको नींबू की तरह। यही था हमारा notice. इसमें क्या था एक बार रिमाइंड करोगे, एक बार से मेरे साथ रिवाइंड ही करो इसको। क्या सबसे पहले तो जिस भी इंस्टीट्यूशन की तरफ से notice लिखा जा रहा है, स्कूल का नाम या जो भी इंस्टीट्यूट है उसका नाम आ गया, उसका एड्रेस आया, एड्रेस मतलब दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई, जो भी है, सिर्फ इतना। Notice लिखा बड़ा बड़ा, नेक्स्ट लाइन में डेट, ईयर, मंथ लिखा, उसके बाद टॉपिक हेडिंग जिस चीज़ का भी वो होने वाला है, कोई पिकनिक है या कोई ब्लड डोनेशन कैंप है, कोई भी है, जो भी है, वो चीज़ आ जाएगी। और उसके बाद ये जो कॉमन लाइन थी, notice is here by, मेरे साथ बोलो, मेरे साथ बोलो, बोलो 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 बोलो, मेरे साथ बोलो, मुझे आपकी आवाज आ रही है क्या? Notice is hereby given that, notice is hereby given that, notice is hereby given that, notice is hereby given that. याद हो गया, याद हो गया? या फिर, या फिर all the students are hereby informed that, all the students are hereby informed that, all the students are hereby informed that. इतना हो गया, हाँ बस दैट। इसके बाद क्या है, blood donation camp is being organised, blood donation camp is being organised, अब pick, school picnic is being organised, school picnic is being organised, है ना, ऐसे करके, है ना, है ना, इतना कर पा रहे हो। On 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 date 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 डाल दो, 26 फेब 2024 पूरी डेट डालना, 26 फेब जो भी डेट डालोगे ना आगे की, 26 फेब 2024, 26 24, और कौन सा date, Thursday, Friday, Saturday, whatever you like, है ना। ऐसे टाइम एट, एट यहाँ क्या आ जाएगा इससे पहले, एट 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 कौन सा, at 9 A M, at 10 A M, जो भी तुम लिखना चाहो, and location, and at, at कहाँ पे, कहाँ भी कौन सा ऑडिटोरियम है, कोई ऑडिटोरियम का नाम आ जाएगा, at school auditorium, that's it, है ना। दो तीन लाइन अपनी तरफ से, और दो तीन तो ज्यादा हो जाएँगी, एक दो लाइन एडिशनल डाल देंगे हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। इतना ना खरीदोगे स्मार्ट टीचर के स्मार्ट स्टूडेंट हो तुम लोग, अब तो इंग्लिश बना लेते हो, ठीक है। आ जाओ, और लास्ट लाइन क्या, interested students may submit their name, या interested student may contact the undersigned. Undersigned का मतलब जिसने नीचे साइन किया हुआ है भाई साहब वो। अब नीचे कौन आ जाएगा, नेम आ जाएगा। आप स्कूल के हेड बॉय वगैरह होते हो ना, अपना नाम मत लिख के आ जाना, अपना नाम कहीं पूरे आप अपनी कॉपी में एग्जाम में मत लिखना, ऐसा लगेगा कि तुमने नाम लिख के ना अपनी पहचान बता दी, ताकि तुम्हारी सेटिंग होगी जब कॉपी चेक होगी और तुम्हें ज्यादा नंबर मिल जाएँगे, ऐसा समझा जाएगा, इसलिए अपना नाम मत लिखना।
एक्स वाई जेड कुछ भी लिख देना, ठीक है। राजेश गुप्ता कुछ और ऐसा लिख देना, मतलब अपने नाम से बिल्कुल अलग। Designation class monitor, head boy, head girl, जो भी है। ये खत्म हो गया, notice याद हो गया तुम्हें, मुबारक हो, तालियाँ भाई, चार नंबर पक्के हो गए, चार नंबर। भाई देखो अस्सी में से चार नंबर तुम्हारे आ चुके हैं, इस बात पे खुश हो जाओ, ठोको ताली ठोको। चलो आगे बढ़ जाए। हाँ सर आगे बढ़ जाओ, जल्दी से आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ। ड्यूरेशन अगर उसमें मेंशन है लिख देना, कोई मैंडेटरी नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन टाइम जरूर लिख देना। ड्यूरेशन ना लिखना चाहो कोई बात नहीं, टाइम जरूर लिख देना। पचास वर्ड का बनाने के लिए इतना ज़्यादा गोलगप्पा ही हम कर रहे हैं ताकि पचास नंबर का बढ़ जाए, पचास वर्ड में हो जाए, ठीक है। आगे बढ़ो, हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। इसका एक आधा क्वेश्चन पकड़ लें। हाँ सर, सर क्वेश्चन करा दो, मजा आ जाएगा। आपके सामने ये क्वेश्चन आपके ही सपोर्ट मटेरियल या स्टडी मटेरियल जिसे मैं बार-बार बोलता हूं उससे ले लूं क्या? हाँ सर एक क्वेश्चन ले लो ना, एक क्वेश्चन ले लो। आ जाओ, क्वेश्चन है आपके सामने लिख देता हूं ताकि आपको भी नजर आ जाए। लो चलो जल्दी से क्वेश्चन लिखता हूं, आप भी देखो मेरे सामने देखो, इस क्वेश्चन को देखो और मेरे साथ अटेम्प्ट करना। ज्यादा ठंडी तो नहीं है? अरे मेरा स्पीकर बंद हो जाएगा। <laughs> चलो आ जाओ। यू आर साहिल सृष्टि, आपके ही सपोर्ट मटेरियल का क्वेश्चन है, इसी से आप भी तैयारी करना। और मेरे बच्चों चार नंबर तो हमारे पक्के हैं, हमसे कोई नहीं छीन सकता। क्या है मेरी राइटिंग थोड़ी मैं बुरी बुरी सी लिख रहा हूं, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ जाएगी। भाई आप क्या हो, सृष्टि हो, साहिल हो, हेड गर्ल हो, कहां के? Of S K V Lakshmi Nagar, Lakshmi Nagar, Lakshmi Nagar के आप क्या हो, हेड गर्ल हो, हेड बॉय हो, है ना, इतना ही तो था। And new auditorium has been constructed, new Audi auditorium. देखते जाओ, देखते जाओ, बस खुश होते जाओ। अरे है सर इतनी बुरी राइटिंग है आपकी, ओहो क्या करूं बच्चों, मैं टाइम बचा रहा हूं आपका। Has been constructed, has been constructed, has been constructed. Question समझ पाओ बच्चों, तोड़ तोड़ के पढ़ो और इसका मीनिंग समझो आपसे क्या करने को कह रहा है। मेरे सभी बच्चे इधर ध्यान दे, जल्दी से जल्दी से, एग्जाम में क्या पता यही क्वेश्चन उठ के आ जाए। इंस्ट्रक्टेड इन योर स्कूल, क्योंकि ऐसा ही कोई आसान सा सवाल अब आपको लगेगा। अब बच्चे कहेंगे सर इतना आसान क्वेश्चन आएगा क्या? बच्चों क्वेश्चन आसान नहीं है, बच्चों क्वेश्चन आसान नहीं है, ये अब आपने सीख लिया, मैंने आपको सिखा दिया, इसलिए आपको ये आसान लग रहा है। Which is going to be, which is going to be inaugurated, inaugurated, inaugurated by deputy CM. कौन डेप्यूटी सीएम? हाँ, ड्राफ्ट अ notice, ठीक है, बस ड्राफ्ट अ notice, पूरा नहीं लिख रहा मैं, क्वेश्चन इतना चल रहा। Draft a notice for your school notice board inviting students and their parents to the inauguration ceremony, ठीक है।
आ जाओ, अब इसको बनाते हैं। हमने क्या क्या सीखा है बच्चों, हमने क्या क्या सीखा है? हम तो बस फॉर्मेट पकड़ेंगे। सबसे ऊपर तो इंस्टीट्यूशन का नेम आ जाएगा। इंस्टीट्यूशन का नेम क्या है बस देखते जाओ। चलो देखो तुम्हें कॉपी करा देता हूं भाई। इंस्टीट्यूशन का नेम और एड्रेस डालना है और notice लिखना है। सबसे पहला काम, इंस्टीट्यूशन कौन है, किसके लिए notice लिखना है, किसके notice बोर्ड पे जाएगा, कौन से स्कूल है वो, सर्वोदय कन्या विद्यालय में ही तो notice बोर्ड चिपकेगा ना, वही तो दे रहा है ना notice, ठीक है। तो क्या आ जाएगा सबसे ऊपर तो एस के वी लक्ष्मी नगर, ऐसा हो जाएगा, एस के वी लक्ष्मी नगर। उसके बाद फिर क्या है, उसके बाद हमने पढ़ा था notice आएगा, notice है ना, और क्या होगा, और क्या इसके बाद, उसके बाद एक लाइन छोड़ के डेट मंथ ईयर, कौन सी तारीख है, कौन सी तारीख है, मान लो आज कौन सी फरवरी मान लेते हैं, अट्ठारह फरवरी मान लें, आ जाओ, हाँ फे फरवरी एटीन और कौन सा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, ये लिख दिया। मैं गंदी सी राइटिंग में लिख रहा हूं, बस हमें तो करके देखना है, बस एक बार करके देखना है। फिर हेडिंग आएगी ना, देखो देखो खुद देखो आप। उसके बाद टॉपिक हेडिंग, हेडिंग क्या है इसके अंदर, हेडिंग क्या है, हेडिंग क्या है, has been constructed in your school which is going to be inauguration, inauguration of new auditorium. क्या लिख दूं क्या, हाँ इनॉग्रेशन ऑफ न्यू ओडी, है ना। बच्चों मैं थोड़ा रफ में कर रहा हूं, मैं रफ में कर रहा हूं क्योंकि ये अभी सीख सीखे हुए हैं, बस हम प्रैक्टिस कर रहे हैं ना। हाँ चलो उसके बाद, उसके बाद क्या करना है, इसके बाद क्या करना था, उसके बाद क्या करना था, बस ये अपनी फेवरेट लाइन लिखनी है। ये तो कॉमन ही हो जाएगी, notice is hereby given that या ऑल द स्टूडेंट्स या जो भी। Notice is here by मुझे ज्यादा अच्छी लगती है, ये मैं लिखूंगा notice is hereby given that. और उसके बाद क्या है, क्वेश्चन में क्या था, क्या होने वाला है, किस चीज का notice है, अ न्यू, ये पूरी लाइन चेप दूं ना उठा के, a new auditorium has been constructed in our school which is going to be, uh, inaugurated, नहीं चलो which is going to be inaugurated, बस इतना ही तक रख पाएंगे क्योंकि डिप्टी सीएम वाली लाइन तो बाद में लिखेंगे ना हम। हाँ तो क्या करें, ये लिख देंगे कि क्या लिखना है, a new, a new Audi, a new Audi has been constructed. भाई पचास वर्ड भी हो रहे हैं, ये तो मेरे कमाल है भाई, कमाल है। और ऐसा लग रहा है पता नहीं मैंने क्या क्या लिख दिया, मैंने कभी जिंदगी में इतनी अच्छी इंग्लिश नहीं लिखी थी, लेकिन अब मैं लिख पा रहा हूं, लिख पा रही हूं। क्यों? क्योंकि तरीका बताया ना, क्वेश्चन में तो उठा लेंगे भाई क्या होने वाला है, है ना। हैज बीन कंस्ट्रक्टेड, हाँ क्या था, हैज बीन कंस्ट्रक्टेड, हाँ has been constructed and inauguration. Question वो क्या था line, a new Audi has been constructed which is going to be inaugurated, which is going to be, which is going to be inaugurated. ज्यादा कुछ अपनी तरफ से बनाना भी नहीं पड़ रहा, नहीं आती ग्रामर कोई बात नहीं, कब हो रहा है आप डालो, क्या क्या डालना था मैं याद है ना, डेट, डे, टाइम, वेन्यू, जो जो डिटेल मिल जाए, कौन, ऑन, और डाल दो भाई। इसमें डेट मेंशन नहीं थी कोई बात नहीं, हम अपनी तरफ से लिख देंगे ऑन, मान लो फेब ट्वेंटी फिफ्थ, जो भी हम लिखना चाहें, twenty fifth two thousand twenty four, है ना, ऑन कौन सा दिन था, मान लो फ्राइडे पड़ रहा है, फ्राइडे लिख लो, मुझे नहीं पता कौन सा दिन, मैं तो सिर्फ आपको करके दिखा रहा हूं, है ना। एट कहां, एट स्कूल ऑडिटोरियम, ठीक है, अब एक नई लाइन मुझे मिल गई। क्या मिल गई मुझे नई लाइन? कि जो चीफ कौन होंगे, एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या डालनी है कि ये डिप्टी सीएम जो है उसका वो क्या करेंगे, इनॉग्रेशन। इट विल बी, क्या इतनी लाइन नहीं लिख पाऊँगा मैं? हाँ, it will be inaugurated by CM, deputy CM, deputy CM लिख दूँगा, लिख दूँगा बस। और एक लास्ट लाइन, इसमें कोई इंटरेस्टेड स्टूडेंट थोड़ी हमें किसी को बुलाना है, इसमें कोई परफॉर्मेंस थोड़ी हो रही है, तो क्या लाइन, लास्ट लाइन क्या लिखी जा सकती है? एक दोबारा, दोबारा से सबको क्या करवा, करवा देंगे, इन्वाइट कर देंगे। All the students and parents, all the students and parents are invited to attend the event, are invited to attend. बस, अगर यहाँ कोई परफॉर्मेंस नहीं है, कुछ नहीं है, बस टू अटेंड द इवेंट। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे नेम आ जाएगा, नेम जो भी था, लक्ष्मी दे रखा था ना, नहीं क्या दे रखा था, साक्षी था, क्या नाम था, नेम में क्या आ जाएगा बच्चों, सृष्टि, साहिल, अरे साहिल बोलो ना, साहिल सृष्टि जो भी है, साहिल, सृष्टि और सिग्नेचर, दैट्स इट। बक्से में इसको बंद कर दिया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। क्या किसी को कोई दिक्कत आई मेरे बच्चों? क्या किसी को कोई दिक्कत आई? क्या मजा आया नहीं आया इसको करने में? हाँ बच्चों, हाँ, कोई भी डाउट आया किसी को? मेरे बाल नकली नहीं है, ये कोई नहीं बोलेगा, एकदम असली बाल है। कौन सा है वो वाला तेल, आ, कौन सा केश तेल आता है वो, आंवला, डाबर आंवला के बढ़िया से मालिश कर करके, नहीं फिर प्रमोशन हो जाएगा फ्री फ्री का डाबर आंवला का। हाँ, सरसों का तेल लगा लगा के एक बाल मैंने इतने काले किए, तुम लोग कैसे बोल देते हो मेरे बालों को नकली? हाँ जी बच्चों का डेजिग्नेशन, अरे हाँ डेजिग्नेशन लिखी तो नहीं लिखी क्या? हाँ मॉनिटर जो भी है लिख देना, डेजिग्नेशन साहिल साही हेड बॉय लिख देना बच्चों, कोई नहीं, हेड बॉय या हेड गर्ल। मैं, मेरा यहाँ पे कराने का पर्पस ये नहीं है कि मैं आपको ये पूरा लिपटाऊं को साफ साफ राइटिंग, नहीं, कॉन्फिडेंस लाना है। मैं कर पाओगे ऐसे, कर पाओगे, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? हाँ जी, अब तो आप मेरा नेचर समझ गए हो भाई, मैं चाहता हूँ यार टाइम ना खराब हो, टाइम नहीं खराब करना। आओ एक दो क्वेश्चन और देखें इसके, आओ एक दो क्वेश्चन और देखते हैं। चार नंबर ना ऐसे class 12 का हर बच्चा चार नंबर तो notice में पक्के करके जाएगा। मेरे बालों पे कोई कुछ नहीं कहेगा, इतने ओरिजिनल बाल तुम्हें कहीं नहीं मिलेंगे इस दुनिया में। ओरिजिनल क्या है भाई? शाहरुख खान की एक्टिंग और हमारे बाल, और, और कुछ ओरिजिनल नहीं है। चलो और क्वेश्चन, हाँ चलो अब क्वेश्चन लिखूं नहीं, ऐसे मुँह जबानी पढ़ के बता दूँ, थोड़ा थोड़ा दिमाग में लाओगे, वो तो लिख ही लोगे ना, फॉर्मेट तो लिख लोगे, notice लिखना है, टाइटल लिखना है, स्कूल का नाम लिखना है, डेट लिखनी है तो लिखना है, notice is hereby given that, ये तो लिखना है, ऑल द स्टूडेंट्स या जो भी है, all the members are hereby inform that, ये तो सबको ही पता है ना। आगे बढ़ जाओ, क्वेश्चन, असल क्वेश्चन किस तरह के हो सकते हैं, या आपका इस, कौन सा ये है, सपोर्ट मटेरियल है आपका जो एनसीईआरटी ने आपको दिया है, वो देख लेना, उसी के क्वेश्चन मैं आपके साथ करा रहा हूँ, हो सकता है इसमें से आ जाए।
भाई आप हो आर्ची अर्चित हो, प्रेसिडेंट हो स्टूडेंट काउंसिल, तो, तो डेजिग्नेशन क्या हो गया, प्रेसिडेंट हो गया। समझ में आया? कहाँ के? अंबेडकर एसओएसई नरेला, ये आ गई हमारी इंस्टीट्यूशन नेम, ये सारा कुछ इसमें से निकल रहा है। हमारे स्कूल होस्ट कर रहा है परफॉर्मिंग आर्ट कंपटीशन, बस बात खत्म, notice कर दो, जिसमें एंट्रीज वोकल म्यूजिक और डांस कंपटीशन की बुलानी है, यानी इंटरेस्टेड स्टूडेंट वाली लाइन आएगी कि इंटरेस्टेड स्टूडेंट में सबमिट देयर, मैं contact the undersigned, submit their name by latest, ऐसे करके हो जाएगा, लेटेस्ट बाय ऐसे करके खत्म है, कुछ नहीं है इसमें। एक और क्वेश्चन देखिए भाई, due to acute water shortage this summer you are concerned about advising the resident of your colony for saving water as the president, फला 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 ढिमका, है ना, <laughs> R W A block Vasant Kunj Delhi, यहाँ के आप हो, यानी एड्रेस दे दिया। और कौन है, प्रेसिडेंट है कहाँ के, आर डब्ल्यू ए के। Draft a notice in about 50 words, तो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन आर डब्ल्यू आ जाएगा, उसका एड्रेस आ जाएगा, notice आ जाएगा, और हेडिंग में क्या आ जाएगा, हेडिंग में किसका है, वाटर क्राइसिस के बारे में, तो वाटर क्राइसिस लिख देंगे। और वही all the residents are hereby inform that हो जाएगा, मेंबर नहीं होगा, स्टूडेंट थोड़ी होगा। क्या स्टूडेंट को इन्फॉर्म करोगे, notice hereby given that, वो all the students are hereby inform that, ऐसे थोड़ी होगा, है ना। तो notice is hereby given that इसलिए मैं लिख देता था क्योंकि इसमें मेंबर वेम्बर कोई भी आ जाए कोई टेंशन ही नहीं है। तो यहाँ पे अगर ऐसे लिखना चाहते हो कि all the students are hereby inform तो स्टूडेंट की जगह क्या आ जाएगा, रेजिडेंट्स आ जाएगा, all the residents inform that. और क्या हो जाएगा कि भाई अपना जो भी पानी है उसको वो मत करो, वेस्ट मत करो, बस खत्म। और एक्यूट शॉर्टेज ऑफ वाटर है, बस इस तरह क्वेश्चन में से चांस कम है। और क्लीनलीनेस ड्राइव आप अपनी सोसाइटी में चलाना चाहते हो, क्लीनलीनेस मतलब सब सफाई अभियान चलाना चाहते हो, उसके बारे में कर, कर बोल देना, स्वच्छ भारत अभियान वही वाला, कि वही सारी चीजें आएंगी, कॉमन आएंगी। और बाकी उसमें आ जाएगा जो भी इंटरेस्टेड पार्टिसिपेंट्स हैं या इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स में submit their name by undersigned, ऐसे कर देना। दिल्ली गवर्नमेंट लॉन्च किया है योगा टीचर सोसाइटी में, जहां पे 25 people want to learn yoga in the capacity president informing करना है। बस अब तो पता है क्वेश्चन में बस ये देखो करना क्या है ये बताओ, बस मुझे करना क्या है ये बताओ भाई। इन्फॉर्म करना किसके बारे में, उस चीज के बारे में इन्फॉर्म करना है, ठीक है कर डालेंगे, कर सकते हो। आ रहा है कॉन्फिडेंस, क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? ये क्वेश्चन आपको भी ये सपोर्ट मटेरियल मिला हुआ होगा, इसके क्वेश्चन देख लेना, कहीं भी फंसोगे मुझसे पूछ लेना, इंस्टाग्राम पे पूछ लेना, कमेंट में पूछ लेना। और लास्ट डे तो अभी हमारा रिवीजन का परसों है ही, कल पोएम का रिवीजन होगा, ठीक ठीक 5 बजे रिवीजन होगा कल पोएम का। सारे काम छोड़ छाड़ के आ जाना मेरे पास, आ जाओ, ठीक है आगे बढ़ जाए। चलो चलो सर इनविटेशन करा दो, क्या क्या आगे बढ़ जाए हम, क्या आगे बढ़ जाए मेरे बच्चा लोग, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। दोबारा से जिन बच्चों ने अभी अभी ज्वाइन किया, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं, आज हम कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का writing section, जिसके 18 मार्क्स एकदम पक्के करने वाले, जिसको इंग्लिश नहीं आती, बिल्कुल मेरी तरह बच्चा है जैसा मैं हुआ करता था, तो उसको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारा मैंने आपके लिए इंतजाम करके रखा हुआ है। बिल्कुल टेंशन मत लो, रिलैक्स माइंड रखो, बस अपना कॉमन सेंस इस्तेमाल। स्मार्ट हो ना आप लोग, स्मार्ट तो हो ना, स्मार्ट टीचर के स्मार्ट स्टूडेंट हैं हम, है ना? तो वही मैं आपको पहले एक बार और, एक बार और रिमाइंड कराता हूँ जितने बच्चे अभी ज्वाइन किए हुए हैं कि मैंने ऑलरेडी आपके लिए सारे वीडियोस बना रखे हैं जितनी भी आपकी writing section आ रही है। साथ ही साथ ही हमारे चैनल पे मैंने आपके लाइव सेशन भी ले रखे हैं, अगर लाइव सेशन नहीं देखे तो देख लेना। class 12th का फ्लेमिंगो ये रहा, वन शॉट रिवीजन मैंने करवाया हुआ है ऑलरेडी, आपकी विस्टास भी कंप्लीट करवाई हुई है ऑलरेडी इसी सेशन की, इसी साल एक दिन पहले मैंने आपको विस्टास कराई, दो दिन पहले आपको, चार दिन पहले मैंने आपको फ्लेमिंगो कराई थी। आज राइटिंग करा रहा हूं, कल पोयम कराऊंगा class 12th की सारी हर चीज बताऊंगा उसके अंदर, और फिर लास्ट डे को आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा जो exam में आने के पूरे पूरे चांस रहेंगे, ठीक है। तो ये सब मैंने ऑलरेडी करा रखा है, नहीं देखा तो देख लेना। एक इंपॉर्टेंट वीडियो आज writing section की, राइटिंग की मैंने आपके लिए exam, क्या कहते हैं, इंग्लिश का exam कैसे लिखे वो भी अभी आपको दिए, वो भी देख लेना। सारी मेहनत किसके लिए हो रही है? आपके लिए हो रही है, ठीक है। देखो कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब हमें चीजें पता होंगी। चलो क्या आगे बढ़ जाएं? हाँ आगे बढ़ जाएं सर, notice से आगे बढ़े बिल्कुल। मैं दो घूंट पानी पीता हूं और फिर उसके बाद शुरू करते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो कि है इनविटेशन एंड रिप्लाई, जो पहले पांच नंबर में आता था लेकिन अब उसके साथ ज्यादती हुई है, उसको चार का कर दिया गया है। हाँ, जिन भी बच्चों ने अभी ज्वाइन किया, अगर भाई लाइव सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर देना, अगर ना लग रहा हो तो भी कर देना, अच्छी बात है, बाकी लोगों तक भी लाइव सेशन पहुंच जाएगा। आप लोगों ने मुझसे इतनी शिकायत की कि सर अब आप ना लाइव के टाइम पे खाते हो, हमें भूख लगती है। देखो आज मेरे पास कुछ नहीं है खाने को इत्तेफाक से, आज मेरे भी याद नहीं रहा कुछ खाने को लाना, और आज मेरे को भूखा बढ़ाना पड़ेगा, भूखा प्यासा। अच्छे अच्छा नहीं है आप लोगों ने मेरे साथ। ऊपर से फिर बोलते हो कि बाल काले नहीं, नहीं ये ये बाल नकली है, फिर बालों को बोलते रहते हो बाल नकली है, बाल नकली है। अब कोई ना बोल दे बाल नकली है। सर मोटे हो गए। अबे कहाँ से मोटा लग रहा हूं मैं तुम्हें? नहीं मतलब कहाँ से मोटा लग रहा हूं क्या? मतलब मोटा मोटा ही नहीं देखा तुमने। अब मोटे को देखोगे तो तुम क्या बोलोगे तुम? भाई वो चैप्टर है ना तुम्हारा, वो विस्टास के जो चैप्टर है, मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, इस तरह के जो चैप्टर है वो तुम लोगों के लिए ही है। कितना डिस्क्रिमिनेशन है तुम्हारे को मोटों से, हैं? बेचारा कोई मोटा हो जाए मतलब उसका क्या जुर्म क्या है उसका? मैं तो मोटा नहीं हूं तब मुझे मोटा कह रहे हो, अगर मैं मोटा हो जाऊंगा तो मुझे क्या कहोगे? मैं ये सोच के परेशान हूं। हाँ है तो बोलेंगे मैं, मैं देखो कहाँ भाई कहाँ, अच्छा कोई भी मोटा, अच्छा मुझे कह रहे हो सर फिट हो, हाँ ऐसा बोलो सर फिट हो, आपके बाल असली हैं, बड़े सुंदर केश हैं आपके, मजा आता है देख के, ऐसा कुछ बोलो जो मुझे सुन के अच्छा लगे। है ये क्या मोटा मोटा हर वक्त का मोटा मोटा कर रखा है, मोटे हो गए मोटे हो गए मोटे हो गए। सर के बालों का सीक्रेट पता चल जाएगा। कैसे पता चल जाएगा भाई?
मुझे ये बता दो। चलो स्टार्ट करते हैं हमारा next topic invitation and reply बच्चों टाइम नहीं है टाइम नहीं है। हाँ अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है। You are so smart sir you are good looking देखो कितना फील आ रहा है ना फील आ रहा है। देखो सच सुनता हूँ, देखो मैं तो जानता हूँ तुम लोग सच कह रहे हो। आज मैं मानिए तुम लोग सच्चे हो, एक नंबर के सच्चे बच्चे हो, क्योंकि आप सब लोग ना सच्ची बात बोल रहे हो। यस हाँ भाई, बड़ा अच्छा लग रहा है सुन के। हाँ मुझे अब बिना खाए मोटिवेशन आ गया। वाह, कितनी अच्छी अच्छी बातें बोली हमने। लाइन कहाँ छोड़नी है बच्चा पूछ रहा है। सर लाइन कहाँ छोड़नी होती है बता। बाबू बताया तो मैंने, मेरा बउआ बताया मैंने आपको, मैंने आपको बताया लाइन सिर्फ यहाँ पे छोड़नी होती है। notice ये, ये यहाँ पे छोड़ने के बाद ये एक लाइन बस यहाँ छूटेगी, यहाँ यहाँ बीच में कोई लाइन नहीं छूटेगी। notice के नीचे एक लाइन छोड़ के ये आएगा और फिर बिल्कुल नेक्स्ट लाइन में ये आएगा और नेक्स्ट लाइन से ये शुरू हो जाएगा। हाँ पैराग्राफ चेंज करना चाहते हो लास्ट में जो इंटरेस्टिंग में वो पैराग्राफ चेंज कर सकते हो, उसमें लाइन छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। इतना क्लियर है? चलो जी आगे बढ़ रहे हैं हमारे हमारा हमारा भाई मैं एक बात बताऊं, देखो मैं ईमानदारी से, देखो class 12 में तुम कुछ दिन के मेहमान हो, उसके बाद ना मतलब दुनिया में तो तुम हो, फिर class 12 में नहीं रहोगे, ठीक है। तो class 12 वालों सच बताऊं दिल की बात, एकदम पक्की दिल की बात, सच्ची बिल्कुल सच्ची मुच्ची बता दूं, class 12 की जो तुम्हारी इंग्लिश की writing section है ना, जो writing section है, ये सच में बहुत आसान है, बिल्कुल बेवकूफ़ों वाला writing section है। मेरे समझ में नहीं आता इतना आसान इन लोगों ने रखा कैसे। writing section की बात कर रहा हूं, बहुत हलवा है। notice में, notice में मुझे ऐसा लगता है ऐसा कोई बच्चा नहीं है जो जीरो लाके दिखा दे। जीरो ही नहीं आ सकता तुम्हारा, कहां से आ जाएगा जीरो? notice तो हर कोई लिख ही देगा ना, ऐसे लिख के बड़ा बड़ा notice है ना, डेट तो डाल ही देगा, इंस्टीट्यूशन का नंबर नेम तो डाल ही देगा, इसमें भी उसको एक नंबर देना पड़ जाएगा, देना पड़ जाएगा, चार में से एक तो देगा ही देगा। और हाँ अगर बहुत ही मैं बुरा चाहूं कि मैं जीरो लाऊं, कुछ तो करूं मैं ऐसा, तब भी मैं ना notice तो ऐसा लिख ही दूंगा, क्वेश्चन में से कॉपी करके लिख दूंगा और उस पर नंबर मिल ही जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल आसान, एकदम बेवकूफ़ों वाले सवाल आते हैं आपके writing section जो ट्वेल्थ क्लास का। एक बार को टेंथ का अच्छा है, इलेवेंथ का अच्छा है, नाइन्थ का अच्छा है, ट्वेल्थ का तो बिल्कुल बेवकूफ़ों वाला। देखो ना ये, ये देखो पै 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 पै, मतलब देखो शादी, अरे सर पढ़ा रहे हो शादी में कहाँ गए? मेरी गलती नहीं है, मैंने कुछ नहीं किया, ये तो आपका class 12 का सिलेबस ऐसा है जिसमें शादी की बातें हो रही हैं। हाँ है, मा, नहीं मान, मत मानो, मत मानो, मेरा क्या अभी मानोगे, दो मिनट में मानोगे, ऐसे मानोगे। देखो दो जो आपका, जो आपका मेरे बच्चों, जो आपका नेक्स्ट चार नंबर का क्वेश्चन है ना, चार नंबर का notice आएगा आपका, और चार नंबर का क्या आएगा, इनविटेशन एंड रिप्लाई का क्वेश्चन आएगा। इनविटेशन कौन सा जो आपके घरों में आता है, शादी का कार्ड, जो शादी का कार्ड होता है ना, वही आपसे लिखवा रहा है, समझ गए? <laughs> और शादी का कार्ड क्या आपने देखा नहीं है? नहीं देखा, कभी नहीं पढ़ा, कभी नहीं पढ़ा, ऐसे ही पहुंच जाते हो बिना शादी के, हाँ जाके खा के आ जाते हो। नहीं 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 सर, ऐसा नहीं, ऐसा तो, ऐसा तो कोई भी नहीं करता, ठीक है। देखो शादी का जो कार्ड होता है ना, शादी का कार्ड, हम तो ऐसे बोलते हैं ना शादी का कार्ड है ना, जो शादी का कार्ड होता है वो क्या होता है उसमें लिखा हुआ, वो याद कर लो।
वो अगर आप लिख के आगे चार नंबर इसमें भी पक्के है, है इतना आसान। हाँ भाई इतना आसान है। अच्छा इसकी पूरी कंप्लीट वीडियो तो मैंने आपके लिए बना रखी है, मैं अभी कंप्लीट की बातें नहीं कर रहा, बहुत ज्यादा मैं ऐसे नहीं बातें कर रहा कि पूरी एक एक बात बताऊं, आपका टाइम खराब करूं। मैं तो अब शॉर्टकट में चीजें समझा रहा हूं। यहां पे ना इन्विटेशन रिप्लाई लिखना, इन्विटेशन एंड रिप्लाई का मैंने पूरा वीडियो बना रखा है। भाई लाखों बच्चे उसी को देख के जाते हैं हर साल, और सीबीएसई को नंबर देने पड़ते हैं। उन्हें मालूम है कि वरना डियर सर आ जाएंगे फिर करने के, मेरे बच्चों को नंबर क्यों नहीं दिया तुमने। ये रहा देखो, ये वीडियो मैंने पूरा ये बता रखा है, बना रखा है, समझा रखा है, डिटेल में देख लेना, 21 मिनट का वीडियो, वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अभी मैं आपको सिर्फ स्मार्टली बता रहा हूँ, स्मार्ट टीचर के स्मार्ट स्टूडेंट हो ना तुम लोग, तो इसमें हमें करना क्या है, कुछ भी नहीं करना। आपको ना शादी का कार्ड बनाने के लिए कहेगा क्वेश्चन में, या फिर बर्थडे है किसी का, बर्थडे का बर्थडे बर्थडे पार्टी होती है ना, कार्ड बटते हैं कि नहीं बटते हैं ना, कोई बर्थडे है, मुंडन है, और और क्या होता है, मुंडन होता है, और क्या होता है, और क्या होता है, पहला फेरा होता है, दूसरा फेरा होता है, मंडा होता है, मायू होता है, मेहंदी होती है, पता नहीं क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता है, ठीक है। सब में क्या जाता है, इन्विटेशन कार्ड जाता है ना, वो बनाना है। तो उसको बनाने में क्या आफत आ जा रही है, कुछ भी नहीं। ये मैंने शादी का कार्ड ही निकाल दिया, मैंने कहा छोड़ो ना क्या पढ़ना पढ़ाना, और सीधा कार्ड देखते हैं ना, क्या है कार्ड में क्या लिखा होता है, जरा ध्यान से देखना भाई। एक तो ऊपर लिखा होता है वेडिंग सेरेमनी, ये तो हो गया। We warmly request your presence to shower blessings on the beautiful union of the two souls, इस तरह से लिखा होता है कि हम आपका, हम आपको बताना चाहते हैं बहुत अच्छे से, क्या कहते हैं, बहुत खुशी से हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ ना एक शादी हो रही है, दो दो जो आत्माएं हैं उनका मिलन होने वाला है। ओ my God, क्या वर्ड्स है ना, आत्माओं का मिलन होने वाला है। और वो आत्मा कौन है? एक आत्मा है श्रेया की, एक आत्मा है राज्यवर्धन की, ये दोनों आत्माओं का यूनियन होने वाला है, ये कार्ड में बताया गया है, ठीक है। फिर मेहंदी है, तिलक है, हल्दी है, ये बता दिया कब होने वाला है मिलन, कब होने वाला है। कार्ड क्यों क्यों भेजा जाता है, क्या कार्ड क्यों छपवाए जाते हैं भाई? डेट बताने के लिए छपवाए जाते हैं ना, टाइम बताने के लिए छपवाए जाते हैं ना, वेन्यू बताने के लिए छपवाए जाते हैं। क्या ये तीन चीजें क्या कार्ड में नहीं लिखोगे? नहीं लिखोगे क्या? हाँ सर क्यों नहीं लिखेंगे, क्या क्या इंपॉर्टेंट हो गया, डे, डेट, टाइम। सर ये तो notice में भी लिखना था, हाँ तो इसमें भी लिखना था, तो क्या हो गया, ये भी हो गया। अच्छा और क्या लिखना होगा भाई, कि, भाई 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 किस क्या ओकेजन क्या है, शादी है ना इनका, यूनियन ऑफ टू ब्लेसिंग है, हाँ तो क्या ये वेडिंग है या बर्थडे पार्टी, ये बताओगे है ना। और क्या होगा, और कौन कर रहा है ये, कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है, यहां तो इन्होंने नाम नहीं लिखा, वरना नाम आ जाएगा कि किसकी कौन है, मिस्टर एंड मिसेज, ऐसा होता है ना, मिस्टर एंड मिसेज बजाज, ये वो वो करना चाहते हैं, उनके ग्रैंड डॉटर है, ग्रैंड सन है, ऐसे करके होता है। यही तो सब होता है इसमें, और क्या ही होता है। एक और कार्ड दिखा देता हूं, एक और कार्ड दिखाता हूं, शादी के कार्डों से सीखेंगे अंग्रेजी। हाँ जी, आज हम शादी के कार्ड से सीखेंगे अंग्रेजी।
आ जाओ मेरे बच्चों, आ जाओ, ये रहा एक और शादी का कार्ड, ये बिल्कुल बढ़िया वाला कार्ड है, ये पूरा फॉर्मेट उतार रखा है, यहीं से कॉपी किया होगा इन लोगों ने, एनसीईआरटी वालों ने तुम्हारे लिए भी। आ जाओ देखो, Mrs Rekha and mister Suraj Goyal, ये तो नाम आ गया किसका, नेम ऑफ द होस्ट। कौन वो कार्ड जो छप रहा है वो पार्टी देगा कौन, किसके नाम पे बिल फटेगा, तो कौन होगा, मिस्टर रेखा है, मिसेस सूरज गोयल है, जो भी वो जो बुलाना चाहते हैं, है ना, होस्ट का नाम आ गया। और क्या होता है इसके अंदर, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन होगा कि जो थोड़ा स्टाइल में बोला जाता है ना कि हम दिल से आपको इनवाइट करना चाहेंगे, हम आपकी मौजूदगी वहां पे दर्ज करवाना चाहेंगे, हमें बड़ी खुशी होगी अगर हमारा प्लेजर होगा, हमारा सौभाग्य होगा अगर आप वहां पे आ जाए, ऐसे बोला जाता है, उसे क्या कहते हैं, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन कहते हैं। दूसरे नंबर पर वो लिख देना। बिल्कुल ऐसे कार्ड बनाना है आपको। क्या क्या ये कलाकारी भी करनी है, ये, ये डिजाइन भी, अबे ना भाई डिजाइन ना बनाना ना मुन्ने, डिजाइन नहीं, सिर्फ ये जो लिखित में है ना अंग्रेजी में, अंग्रेजी का पेपर है, अंग्रेजी की चीजें लिखनी है, दैट्स इट. कर दिया। क्या होस्ट का नाम लिखा मैंने, क्वेश्चन देखा, मुझे कहा भाई शादी का एक कार्ड बना दो, एक कार्ड बना, इनविटेशन कार्ड बना दो, किसी शादी का बना दो, चलो तो शादी का इनविटेशन कार्ड के लिए मैंने नेम ऑफ द होस्ट लिखा, मिस्टर फलाना और मिसेस ढिमकाना, होस्ट का नाम लिख दिया। उसके बाद फिर स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन, थोड़ा सा प्यार में बहुत अच्छे से बुला लिया। क्या बुलाया, के लाइन याद करनी पड़ेगी, हाँ याद कर लेना, रिक्वेस्ट योर क्या है, ग्रेशियस प्रेजेंस। अब ग्रेशियस प्रेजेंस ये एक दो तीन वर्ड ही तो याद करने हैं, रिक्वेस्ट योर ग्रेशियस प्रेजेंस या सॉलिसिट योर ग्रेशियस प्रेजेंस, ऐसा ऐसा कर लिया। उसके बाद, उसके बाद क्या आएगा, पर्पस आ जाएगा, ऑन द वेडिंग सेरेमनी। किसके लिए, ऑन द वेडिंग सेरेमनी, तो वेडिंग सेरेमनी आ गया कि शादी के अवसर पर। अगर बर्थडे सेलिब्रेशन होता ऑन द बर्थडे सेलिब्रेशन, अगर नए घर की पार्टी होती on the inauguration of new home. वो तो क्वेश्चन बता देगा हमें क्या करना है, हमें क्या करना है। सुनो ना, देखो देखो देखो, बेवकूफ नहीं बनना हमें, पागलों की तरह ना हम इसको देख के हुआ ऐसे डरेंगे नहीं, कांपेंगे नहीं। ओ भाई कार्ड लिखना है शादी का, शादी का कार्ड लिखने में क्या होगा, नेम ऑफ द होस्ट डाला, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन डाला, है ना, और उसके बाद पर्पस डाले कि पर्पस क्या है, name of the host, standard expression, purpose, और उसके बाद और क्या आ गया उसके बाद, उसके बाद क्या आ गया, request the pleasure of the company, वो तो मैंने आपके लिए अलग से लिख दिया था, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा जिस जिसका नाम था, क्या आ जाएगा, नेम, जो भी थे उनके आपस में नेम, भाई किसकी शादी थी वो आ जाएगा, या जिसका बर्थडे सेलिब्रेशन था उसका नाम आ जाएगा। और क्या फिर डे डे टाइम, वो चीज़ आ गई, डे आ जाएगा, फलाना दिन ढिमकाना दिन, और लिखा हुआ ना सैटरडे सितंबर सिक्सटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ऐसा आ गया, टाइम आ गया, वेन्यू आ गया, इतना आ गया, डे टाइम वेन्यू ये सब कुछ आ गया, आर एस वी पी आ गया, और नीचे ईमेल या एड्रेस आ गया, तुम्हारा मोबाइल या एड्रेस आ गया, और इसको बक्से में बंद कर देना, बॉक्स में बंद कर देना, खत्म हो गया तुम्हारा ये इनविटेशन। लो जी खत्म कर, सर खत्म करा दिया आपने, हाँ बच्चों भाई मैंने खत्म करा दिया इनविटेशन, लो खत्म करा दिया, मोटा मोटा ये ये इसमें मोटा मोटा मेरे बच्चों यही है। एक बार एक बार सर थोड़ा साफ साफ लिखकर भी समझा दो, हमें डर लग रहा है, हमें डराया गया है, हमें बहुत डराया गया, सही में इंग्लिश से हमें बहुत डराया गया, जबकि इंग्लिश डरने की नहीं प्यार करने की लैंग्वेज है। तुम्हें इंग्लिश आसान है, पता है कैसे? मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूं, दिल से जवाब देना, ठीक है, ईमानदारी से जवाब देना। कितने बच्चों को काखागा आती है?
कितने बच्चों को आती है और कितनों को नहीं आती? जिनको आती है वो ऐसे थम्स अप भेज दें, जिनको नहीं आती है वो हार्ट्स भेज दें, हार्ट्स भेज दे कमेंट में जितने बच्चों को काखा गा आती है पूरी वर्णमाला अ से लेके ज्ञा ज्ञानी तक, जिसको पूरी याद है। देखो एक सेकंड में मैं कुछ बताना चाह रहा हूं, बहुत कॉन्सेप्ट बात बता रहा हूं, टाइम पास नहीं हो रहा, बहुत कॉन्सेप्चुअल थिंग है, आपको जाननी जरूरी है। कितने बच्चों को काखा गा आती है? ज्यादा मुझे हार्ट्स नजर आ रहे हैं, ज्यादा हार्ट्स नजर आ रहे हैं। कितने बच्चों को अल्फाबेट आती है ए टू जेड? कितने बच्चों को ए टू जेड आती है? अब थम्स अप नहीं, अब क्या दोगे? अब कौन सा सिंबल दोगे? वो जो हाथ वाला देते हो ना, वो वाला देना। या चलो अब, अब बताओ थम्स अप देके कि कितने बच्चों को ए टू जेड आती है। थम्स अप देना, कितने बच्चों को ए टू जेड आती है, A B C D F G से लेके जेड तक सबको आती है ना? सोचने वाली बात है। <laughs> देखो हिंदी हम लोग बोलते हैं, सुनते हैं, लिखते हैं, सब कुछ है, है ना, लेकिन हमें हिंदी के काका का याद नहीं है। लेकिन अल्फाबेट इंग्लिश से हम डरते रहते हैं, जबकि हमको, हमें उसके ए टू जेड याद है। अगर मैं इन शॉर्ट कहूं कि इंग्लिश तो बहुत छोटी सी लैंग्वेज है, छोटी सी मतलब आसान सी लैंग्वेज है, हिंदी बहुत बढ़िया लैंग्वेज है, बड़ी लैंग्वेज है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर अच्छी चीज़ें हैं, लॉजिकल भी है, थोड़ी सी सोफिस्टिकेटेड भी है हिंदी लैंग्वेज हमारी, कोई मजाक थोड़ी है। इंग्लिश क्या है? कुछ भी नहीं है यार, हलवा है, बेवकूफ़ बनाने का तरीका है, उसका हुआ हम डरते रहते हैं क्योंकि जबकि हमें एबीसीडी याद है, क्योंकि है ही कितने छब्बीस है और वो इतने आसान से याद हो जाते हैं, लेकिन हम इंग्लिश सीखना नहीं चाहते, हमें, हमें डरा ज़्यादा देते हैं इंग्लिश टफ होते टफ होते टफ होते, कोई टफ वफ ना होती, इंग्लिश आसान होती है। मानते हो इस बात को? जो मेरी इस बात से अग्री करता है जरा हार्ट देखे मुझे बता दो, अग्री करे तो थोड़ा सा डर दूर हुआ इंग्लिश का, कुछ नहीं है, बेवकूफ़ बनाते हैं। आओ चलो, अब मैं जब तुम लोगों को डरते हुए देखता हूँ ना, मेरे को सच में बुरा लगता है यार, यार इतनी आसान सी लैंग्वेज है। अब ये देखो ना, invitation writing, पता नहीं क्या होगा invitation writing के अंदर। क्या invitation writing में बोर्ड्स में पूछा जाएगा, हाथ पैर कांप रहे हैं, चार नंबर में अभी क्वेश्चन कराऊंगा, अभी आप इसे क्वेश्चन कराऊंगा। देखो देखो जितने बच्चे, मेरा हर बच्चा करके आएगा क्वेश्चन सही। देखो अभी चार नंबर पक्के कर लिए notice में, चार इसमें पक्के होंगे, लो आठ नंबर पक्के यहीं पे, यहीं पे पक्के। जो मैं बोलता हूं मैं करता हूं, और जो मैं नहीं बोलता हूं मैं डेफिनेटली करता हूं। ये तो कोई फिल्म का लैंग्वेज डायलॉग निकल गया मुंह से, लेकिन ये सच्चाई है, सच्चाई है। जो मैं कहता हूं वो सच में डिलीवर करके देता हूं मेरे बच्चों। आपकी पढ़ाई का ठेका लिया था ना इंग्लिश में फुल मार्क्स लाने का, देखो आएंगे इस बार का पेपर इंग्लिश का आपका बेस्ट पेपर होने वाला है। हाँ चलो आगे बढ़ जाए। अरे सिक्स थाउजेंड लाइक्स कर दिया आप लोगों ने तो बहुत बढ़िया। हाँ सब बच्चे अग्री कर रहे हैं। आ, अब मेरे बालों को नहीं बोलना कुछ। हैप्पी एनिवर्सरी, मैं पहला इंसान हूं जो बिना शादी के एनिवर्सरी की तारीफें सुन, वो बधाइयां ले रहा है। Thank you ji, thank you, thank you so much. चलो आगे बढ़ते हैं भाई। मेरा काम डराने का नहीं है, मैं बार बार बोलता हूं, मुझे ना ऐसे टीचर अच्छे लगते हैं डराते हैं। डराओ तो सोल्यूशन दे दो, फिर डराओ तो सोल्यूशन भी दे दो, लेकिन बेवजह क्यों डराना है, हमें नहीं डराना हमारे बच्चों को। आओ जी, डरने का नहीं, आ जाओ। सबसे ऊपर तो नेम ऑफ द होस्ट आ जाएगा, मिस्टर एंड मिसेज रेखा, है ना, ऐसे लिख दोगे। फिर स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन हो जाएगा ऑन द, uh, क्या कहते हैं, gracious, uh, presence, uh, would like to request your gracious presence, ऐसा आ जाएगा ना।
पर्पस आ जाएगा भाई ऑन द वेडिंग, वेडिंग या फिर जो भी सेरेमनी हो रही है, या मेहंदी सेरेमनी है, हल्दी सेरेमनी है, वो सेरेमनी आ जाएगी, है ना। और क्या था फिर उसके बाद नेम ऑफ द ऑनरी आ जाएगा, किसके उपलक्ष्य में ये हो रहा है, किसकी शादी हो रही है, या फिर किसका बर्थडे सेलिब्रेशन हो रहा है, या फिर किसकी मंडा है, किसी की मायू है, किसी की मेहंदी है, किसकी गोद भराई है, भैया उसका नाम लिख देंगे, कुछ भी नहीं है, ठीक है। क्या इसमें बहुत सारी इंग्लिश लिखनी पड़ेगी? नहीं। इसमें क्या बहुत सारे ग्रामर के रूल लगाने हैं? नहीं। फिर चार नंबर किस बात के? वैसे सीधा सीधा उतारने के। उसके बाद day, date, time, venue, RSVP, address, बस इसको बक्से में कर देना बंद और खत्म हो गया तुम्हारा invitation writing. हाँ, इसके अंदर दो तीन चीजें अभी बच्चे घबरा रहे होंगे, कह रहे होंगे सर इसका इनफॉर्मल टाइप होता है, लेटर का टाइप होता है, वो भी तो बता, अरे बता दूँगा। देखो सुनो, पता है शुरुआत इंपॉर्टेंट है, मोटा मोटा समझ में आ गया। हमारा रूल क्या है, हमारा पढ़ने का तरीका क्या है, पहले मोटा मोटा, उसके बाद छोटा छोटा, और लास्ट में बारीक बारीक, खत्म। उसके बाद आपसे ज्यादा कॉन्फिडेंस किसी को नहीं होगा। इतना क्लियर हो गया बच्चा लोग, सबको क्लियर हो गया, किसी को इसमें कोई डाउट तो नहीं ना? मुझे उम्मीद है किसी बच्चे को मेरे इसमें कोई डाउट नहीं होगा। अब मैं बताता हूं कि जो हमारे invitation writing होती है ना, invitation writing मेरे प्यारे बच्चों, invitation writing जो होती है ना, invitation writing जो होती है वो कितने तरह की होती है। देखो, जो हम invitation writing लिखते हैं ना, किसी को इनविटेशन भेजते हैं, जो भी हम कार्ड भेजते हैं ना, invitation writing ये दो तरह की होती है। जैसे लेटर होते हैं ना दो तरह के, फॉर्मल और इनफॉर्मल, ये भी इसी तरह की होती है, फॉर्मल और इनफॉर्मल। फॉर्मल इनफॉर्मल में फर्क क्या है? अरे फॉर्मल जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि फॉर्मेलिटी के लिए बड़े लोगों को दी जा रही है, बड़े अदब से तहजीब से पेश आएँगे। इनफॉर्मल जो दोस्तों को यारों को अपने भेजा जाता है, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को भेजा जाता है, वो वाला हो गया। फ्रेंड्स एंड रिलेटिव जो बहुत क्लोज है, बहुत ज़्यादा क्लोज है, बहुत छोटा सा प्रोग्राम है, उसके लिए हो गया। फॉर्मल में क्या हो गया? फॉर्मल में क्या हो गया, इसके दो टाइप होते हैं। एक होता है कार्ड टाइप, कार्ड टाइप, और दूसरा होता है इसका, और दूसरा होता है इसका लेटर टाइप। सर ये लेटर टाइप और कार्ड टाइप क्या है? भाई शादी का कार्ड आता है ना आपके घर पे, शादी का कार्ड आता है, वो कब भेजा जाता है? लार्जर ऑडियंस जब होती है, जब आप दो तीन सौ लोगों को, पचास लोगों को बुला रहे होते हो, तब हम कार्ड भेजते हैं कि नहीं, मानते हो ना? लेटर अगर किसी को लिख के भेजते हैं, वो किसको? एन इंडिविजुअल। किसको भेजते हैं? सिर्फ एक इंडिविजुअल को। कैसे इंडिविजुअल को भेजते हैं? एक बात बताओ ना, एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ, आ, मुझे ना अपने किसी नए शोरूम का इनॉग्रेशन करना है, मैंने एक नया शोरूम खोला बड़ा शानदार सा, या मैंने मॉल मॉल बना लिया, सारे छोड़ो मेरे पास करोड़ों रुपए आ गए, मैं रातों रात अमीर हो गया और मैंने अपना अपना खुद का एक मॉल खोला, डियर सर शॉपिंग मॉल मैंने खोल दिया, डियर सर शॉपिंग मॉल है। डियर सर शॉपिंग मॉल में मैं चाह रहा हूं उसका इनॉग्रेशन करने पुनीत सुपरस्टार को बुलाया जाए। किसको बुलाया जाए? पुनीत सुपरस्टार को। डियर सर का शॉपिंग मॉल है, डियर सर का शॉपिंग मॉल खुल रहा है जहां पे करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट है, बहुत शानदार मॉल होने वाला है, सारे बड़े बड़े ब्रांड वहां पे हैं। और मैं उसके इनॉग्रेशन के लिए किसको बुला रहा हूं? पुनीत सुपरस्टार को बुला रहा हूं, मेरे फेवरेट पुनीत सुपरस्टार जी को बुला रहा हूं, मैं पुनीत सुपरस्टार को बुला रहा हूं। तो क्या मैं उनको शादी का कार्ड भिजवाऊंगा ऐसे करके, ऐसे शादी का कार्ड ऐसे करके वो कार्ड जाएगा? नहीं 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 बच्चे, उनके लिए कार्ड थोड़ी भेजा जाएगा, उनके लिए तो एक लेटर जाएगा। उनके लिए क्या जाएगा? एक लेटर जाएगा जिसमें ऐसे एड्रेस होगा, ऐसे सब्जेक्ट होगा, और यहाँ पे बड़े प्यार के साथ कि पुनीत जी, पुनीत सुपरस्टार जी, आप हमारे हमारे मॉल का उद्घाटन करने आए, ये हमारे लिए बहुत प्लेजर की बात होगी, it would be our pleasure, है ना, ऐसे करके बात होगी ना। तो ये क्या होगा, यहाँ पे क्या लिखा जाएगा? लेटर टाइप होगा। क्या कार्ड बनाओगे? ना, इस तरह का कार्ड नहीं बनेगा। कार्ड कहां बनेगा? जहां पे कितनी कॉपी चाहिए हो, पचास साठ या पांच सौ छह सौ लोगों को बुलाया जा रहा है, पूरे बल्क में बुलाया जा रहा है, बहुत सारे लोगों को ऐसे ढिंडोरा पीट के जब बुलाया जाता है, जब ढिंडोरा पीटा जाता है तो कार्ड बनता है। जहां पर्सनली एक आदमी को इनवाइट करो, सचिन तेंदुलकर को इनवाइट करो, विराट कोहली को इनवाइट करो, चीफ मिनिस्टर को, डिप्टी चीफ मिनिस्टर को, किसी प्रिंसिपल को, किसी भी सेलिब्रिटी को इन शॉर्ट इनवाइट करते हैं, तो वहां पे कार्ड नहीं चलता। कौन सा फॉर्मेट चलता है? एक लेटर का फॉर्मेट होता है। कैसा होता है सर ये? अरे बिल्कुल लेटर जैसा होता है। लेटर नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा, अरे हमारे सिलेबस में पढ़ लेंगे, क्या बात है। पांच नंबर का Letter Writing भी तो आपका ही है, तो उसे तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, वो अपने आप ही हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, भाई पढ़ना तो है ही। तो यहां भी वो लेटर का टाइप ऐसा ही है, मजाक सा। असली इंपॉर्टेंट क्या है? ये कार्ड बनाना। ये कार्ड बनाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, क्योंकि यही मेनली है। लेटर वाला तो मैं पहले से ही आता है, इसमें क्या ही पूछेगा, लेकिन मैं तो आपको सब कुछ ही कराऊंगा, मैंने कराया हुआ भी है, जो हमने वीडियो बना रखी है ना इन्विटेशन रिप्लाई की। हाँ। जब हमने वीडियो बना रखी है ना इन्विटेशन रिप्लाई की, उसमें सारे फॉर्मेट, सारे तरह की सारी चीजें मैंने डिस्कस की हुई हैं। अभी तो मैं मोटा मोटा समझा रहा हूं। क्या मेरी बात सबको समझ में आई कि कार्ड वाला कब बनेगा? जब फॉर्मेट फॉर्मल फॉर्मल टाइप होगा हमारा इन्विटेशन का, लेकिन जब ज्यादा बड़े लोगों को पहचाना होगा, ऑडियंस ज्यादा होगी, बहुत बड़े लेवल पे काम हो रहा होगा, तब हम कार्ड टाइप रखें, वरना लेटर टाइप रखते हैं। इतना क्लियर है? कार्ड टाइप कैसे बनता है सर? अभी कराया तो मेरे बच्चे, कार्ड टाइप कैसे बनता है सर? ये वाला कार्ड, कार्ड ऐसे बन जाता है। और लेटर कैसे बनता है? लेटर भी दिखा देता हूं। सांस ले लूं? हाँ, सांस ले लेता हूं। इतने आपको कोई सवाल हो वो पूछो, मैं सांस लूं। हाँ, अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, आप तो बड़े प्यारे बच्चों। सेवन थाउजेंड लाइक्स हो सकते हैं क्या हमारे? बहुत अच्छी बात है। हाँ, सभी बच्चे जुड़े हुए हैं बच्चों, कल होगा हमारा class 12 का पोएम का रिवीजन शाम 5 बजे। सब कुछ छोड़ छाड़ के आ जाना, क्योंकि पोएम का ऐसा रिवीजन आपका पहले कभी नहीं हुआ होगा, मजे आ जाएँगे आपके, ठीक है। तो बिल्कुल भी देरी ना करना मेरे बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल भी देरी ना करना। चलो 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 मेरे बच्चों, चलो। हाँ भाई 7000 लाइक्स होने वाले भाई, जिन बच्चों ने अभी अभी ज्वाइन किया है और उनको लाइव सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करके मेरा हौसला बढ़ा सकते हो, और अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो पढ़ाई कर सकते हो, मेरे साथ पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं, लाइक नहीं भी करना तो कोई बात नहीं।
बच्चों को आरएसवीपी का मीनिंग बता दो।
आरएसवीपी ये रशियन टर्म होता है, ये इसका मतलब वैसे कुछ नहीं है, क्या कहते हैं, कि इसकी इंग्लिश की फुल फॉर्म नहीं है दरअसल, ये, ये एक रशियन स्लैंग है, ये बस लिखा जाता है एक फॉर्मेलिटी के तौर पे। और क्या पूछ रहे? इनफैक्ट रशियन नहीं, फ्रेंच, फ्रेंच। कहाँ चला गया बच्चे लोगों का? और कोई डाउट? Job application अभी कराऊँगा ना लेटर भाई, 18 नंबर पूरे कंफर्म होंगे ना, चिंता क्यों करते हो? और पूछ रहे सर, जो भी क्वेश्चन है पूछ लो। हाँ आरएसवीपी बच्चे फ्रेंच टर्म है, हाँ इसका मतलब है कि भाई रिप्लाई करना अगर आपको अच्छा लगे इस तरह का। खैर इसको जानने की इतनी कोई खास जरूरत भी नहीं, हमें तो बस लिखने से मतलब है। अभी फॉर्मेट है, ज़्यादा दिमाग में नॉलेज भरोगे ना उसे डाइजेस्ट करने में भी टाइम लगता है, पता चला कहीं का कुछ का कुछ लिख दोगे। इसके अंदर तो लाइन एक एक लीव करते चले जाना, क्योंकि कार्ड की तरह बनेगा ना। हाँ तो कार्ड की फॉर्मेटिंग की तरह बना देना। ऐसा कोई ऐसा सच फॉर्मेट नहीं है कि एक लाइन यहाँ छूटेगी, दो लाइन यहाँ छूटेंगी। जैसे कार्ड होता है, जैसे कि आपके सामने कार्ड है ना, बिल्कुल अब इसमें कितनी लाइन छूटी है उस हिसाब से देख लेंगे हम। कहाँ गया कार्ड? अरे शादी तक का कार्ड कहाँ गया? बिल्कुल यही बनेगा, इसी तरह का बनेगा। तो अब इसमें जैसे यहाँ पे छोड़ा, फिर हल्की सी एक लाइन यहाँ छोड़ी, फिर यहाँ करा एक लाइन छोड़ के, फिर इनका नाम एक लाइन छोड़ के यहाँ, तो इसमें कोई ऐसा सच फॉर्मेटिंग का रूल नहीं है। बट ये कि बिच्चा बिच्चा पूरा करने से अच्छा है एक एक लाइन बीच में छोड़ते चले जाना। फाउंड एंड लॉस्ट का notice, उसमें भी वो ये चला जाएगा कि this thing has been found, ये चीज़ पाई गई है या ये चीज़ लॉस्ट हो गई है, और फिर आगे की कहानी है कि जो इसको लेगा, whoever, uh, get that particular thing can contact या मे कॉन्टैक्ट या सबमिट टू फलाना ढिमकाना, जो भी अंडरस्टैंड होता है, मे सबमिट टू दी अंडरस्टैंड, ऐसे करके लिख देना।
मैं दस, दस क्वेश्चन notice का यहाँ खड़े होकर कराऊं और दो घंटे खराब करूं, उससे बेटर ये कि मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पकड़ रहा हूं, है ना। आई होप कि आपको किसी को कोई डाउट नहीं आ रहा होगा। चलो शुरू करते हैं बच्चा। Why fear when dear sir, क्या कह रहे हैं, आरएसवीपी लिखने के बाद नेम कैसे लिखेंगे, कौन सा नेम लिखना है? डायरी एंट्री की वीडियो देख लेना, डायरी एंट्री ट्वेल्थ के सिलेबस में नहीं है। अच्छा ट्वेल्थ में उसमें है, क्या कहते हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में पूछा जाएगा, उसका मैंने तरीका बता ही दिया है, एक वीडियो बना रखी है। बच्चे ने पूछा कि सर डायरी एंट्री का तरीका बता दो, तो बच्चों मैं आपको बता देना चाहूंगा कि अगर आपको नहीं मालूम, मैंने कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की ना आपके लिए एक वीडियो बना रखी है। कहाँ गए जी, यहाँ पे हम आए कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की, कहाँ गए, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की एक वीडियो बना रखी है, उसके अंदर मैंने डायरी एंट्री वाले क्वेश्चन किस तरह से करोगे आप, आ, वो भी बता रखे हैं, तो ये देख लेना। ये रही, ये वीडियो है इंग्लिश में कॉम्पिटेंसी बेस्ड वाले क्वेश्चन कैसे करें, इसमें डायरी एंट्री और स्पीच का भी फॉर्मेट बता दिया। बॉक्स पेन से ही बना देना, कोई दिक्कत नहीं। हम्म। अच्छा ज़्यादा टाइम नहीं, नहीं लगा रहा बच्चे, नहीं लगा रहा ज़्यादा टाइम। मैं तो आप ही लोगों के क्वेश्चन ढूंढ रहा था, देखो मैं टाइम पास थोड़ी कर रहा, आप ही लोगों के डाउट्स पूछ देख रहा था। नहीं देखूं डाउट, नहीं देखूं, ठीक है, नहीं देखता। पास तो तुम हो गए, किसने कहा तुम पास नहीं हुए, पास तो तुम हो गए। मेरा फ्लेमिंगो का वन शॉट रिवीजन देखा आपने, विस्टास का वन शॉट रिवीजन देखा, राइटिंग का आज ये रिवीजन देख रहे हो, और राइटिंग की अलग से जो वीडियो है ये सब देख ली ना, हो गए पास भाई, पास हो गए। हाँ, notice के जितने क्वेश्चन मुझे लगता था आपसे डिस्कस करने की जरूरत थी मैं कर चुका हूं, टेंशन मत लो। आ जाओ आगे बढ़ जाते हैं। पानी नहीं है क्या? और पानी ला दे यार, गला सूख रहा है। चलो मैं आगे बढ़ता हूं, आगे बढ़ो मेरे प्यारे बच्चों, आओ जल्दी से हम देखते हैं क्वेश्चन हमारे पहले कार्ड वाले का। कहाँ गया भैया इनविटेशन हमारा, ये रहा हमारा कार्ड वाला क्वेश्चन, इसमें नहीं है क्या? चलो पहले मैं क्वेश्चन लिख के एक बार कार्ड वाला करा देता हूँ। इसमें यहाँ पे नहीं है कोई सॉल्व क्वेश्चन जो मैंने करा रखा हो, कोई बात नहीं, सॉल्व नहीं है तो कोई बात नहीं, हम लिख के करा देंगे। बच्चों आओ चलो, इन, uh, invitation writing का अब हम क्या करने जा रहे हैं, एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो कार्ड वाला होगा। invitation writing पहचानोगे कैसे कि कार्ड वाला है वो या फिर लेटर वाला फॉर्मेट है? या पहले लेटर वाला फॉर्मेट समझा दूं, लेटर वाला फॉर्मेट बाद में समझाऊंगा, पहले कार्ड वाला पक्का कर लेते हैं। जब हमें एक, एक इंडिविजुअल को लिखना होगा, एक को लिखना होगा, तो लेटर का फॉर्मेट होगा जो अभी बता दूंगा, अभी दो मिनट में बता दूंगा। ये रहा लेटर फॉर्मेट, ये रहा, ये लेटर का फॉर्मेट है, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा।
ये रहा लेटर का फॉर्मेट, अभी करा दूंगा, अभी करा दूंगा, दो सेकंड लगेंगे इसको कराने में, इसमें कुछ नहीं है। और जब एक इंडिविजुअल को नहीं ज़्यादा लोगों को इन्वाइट करना होगा तो किसका फॉर्मेट रहेगा हमारा, कार्ड वाला। तो कार्ड वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मैं कार्ड वाला समझा देता हूँ। कार्ड वाले क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ, थोड़ा सा पानी वानी पी लूँ। हाँ ठीक है बच्चों, आ जाओ शुरू करते हैं जल्दी से इसको। हाँ बच्चे पूछ रहे हैं यार इतनी तेज़ी से इस कमेंट्स ऊपर जा रहे हैं ना, मुझे दिखाई नहीं दे रहे कि कैसे पढ़ूँ, कैसे नहीं समझ आ रहा मुझे, इतनी तेज़ी से ऊपर जा रहे हैं ना। हम्म। सर पहले चार्ट बना दो राइटिंग स्किल का, पोइट्री की वीडियो कल कल आएगी बच्चों, रिप्लाई भी कराऊंगा ना। अरे अभी तो शुरू किया है यार invitation writing, चिंता ना करो। देखो कब क्या होगा सर, ये होगा जब एंड होने लगे ना इस सेशन का, तब मुझसे पूछना सर ये नहीं कराया ये नहीं कराया, वो तब पूछना। अभी फिर फिलहाल इसकी बात करो, जितना करा दिया उसकी मैं सब करा के भेजूंगा, चिंता क्यों कर रहे हो? तुम्हें चिंता क्यों करनी है? तुम्हारे पेरेंट्स और मैं हूं ना तुम्हारे लिए चिंता करने के लिए, तुम चिंता क्यों करने लगे भाई? इंग्लिश की चिंता करने की मेरे अलावा किसी और को जरूरत नहीं है, ना किसी टीचर को चिंता करने की जरूरत है, ना किसी बच्चे को चिंता करने की जरूरत है। जब मैं आपके लिए यहाँ बैठा हूं, चीजें करा रहा हूं ना, इंग्लिश की टेंशन मत लो भाई। डियर सर है ना तुम्हारे साथ इंग्लिश के लिए, बस भूल जाओ चीजें, अब टेंशन भूल जाओ, बस अब सुनते जाओ, बस मेरी बातों को मान लिया करो। अच्छा बेकार की चीजें मत सोचो कि सेंडर का एड्रेस क्यों आता है या ये सब क्यों लिखा है, ये टाइम ये नहीं है भाई, ये टाइम है क्वेश्चन करने का, नंबर लेने का, बात खत्म। आरएसपी के नीचे कोई एड्रेस उसका आएगा जिसका आ, क्या कहते हैं, जिसके घर में शादी है, क्वेश्चन में दिया है तो ठीक है, वरना अपनी तरफ से लिख देना। फोन नंबर और ईमेल एड्रेस चला जाएगा। ईमेल एड्रेस है, एड्रेस थोड़ी, एड्रेस बोला था वो तो वेन्यू में आएगा ना, एड्रेस तो वेन्यू में आएगा एड्रेस। भाई एक बच्चे ने कहा है सर इनविटेशन बहुत कंफ्यूज है, पता नहीं क्या क्या है, एक्सेप्ट रिफ्यूजल लेटर भी है, कार्ड भी, और पहचानना कैसे है, फॉर्मल है या इनफॉर्मल, और कार्ड पूछता है या लेटर। अभी जितना समझा रहा हूं समझ लो, जैस जब जिस पल मैं, जिस मोमेंट पे मैं इनविटेशन खत्म करूंगा तब अगर ये डाउट रह जाए तो कहना। अभी बस सुनते जाओ, मेरी हिम्मत बढ़ाते जाओ। आ जाओ आ जाओ, मुझे बस दो मिनट दो, दो मिनट दो, मैं आपको एक क्वेश्चन कराता हूं। पहले कार्ड वाला समझ लो, कार्ड समझ में आया ना? हम्म चलो शुरू करते हैं मेरे बच्चों, एक क्वेश्चन देखते हैं, आप मेरे साथ मिलकर करना।
चलो इसका क्वेश्चन करा देता हूं मैं आपको। भाई मेरे साथ एक क्वेश्चन करो, पहले ये कार्ड वाला, कार्ड वाला करा रहा हूं ना, तो कार्ड वाला पहले इस पे फोकस करो। क्वेश्चन है, अरे भाई, you are a student of Sardar Patel Vidyalaya, ये लिख दूं क्या क्वेश्चन? क्वेश्चन लिख दूं भाई, you are क्या हो आप, स्टूडेंट हो, you are a student of Sardar Patel, Sardar Patel जो भी है, फलाना ढिमकाना जो भी है, सरदार पटेल, सरदार पटेल विद्यालय, सरदार पटेल जो भी है, सरदार पटेल विद्यालय जो भी नाम, हमें उससे क्या मतलब है, क्या नाम है, हमें नाम से मतलब नहीं है, है ना। लोधी रोड, नाम थोड़ी आएगा यहाँ पे, लोधी रोड, ठीक है, लोधी रोड। होस्ट, होस्ट कौन है, हमें बस होस्ट देखना है, कौन है होस्ट यहाँ पे, अभी देख लेंगे। The school is holding, uh, its annual food fest. The school is holding its annual food fest. Food fest at 11 a.m. on 10 July. At 11 a.m. on 10th July. The Chief Minister has consented. Chief Minister आ रहे हैं। चीफ मिनिस्टर क्या है इसके? चीफ गेस्ट कौन है यहाँ के? सीएम है, मान लो, या शॉर्ट में लिख दिया, ठीक है। चलो अब आपको क्या लिखना है, पेरेंट्स को और अदर इन्विटीज को। क्वेश्चन का देखो क्या लिखा है, design an invitation card to be sent to the parents and other invitees. अब यहाँ पे एक को थोड़ी बुलाया जा रहा है, एक इंडिविजुअल को बुला रहे हैं क्या, किसी एक को नहीं, किसको बुला रहे हैं, पेरेंट्स को बुला रहे हैं और बाकी सबको बुला रहे हैं। पेरेंट्स किसी एक के को बुला रहे हैं नहीं, तो यहाँ पे ज्यादा लोग हैं ना, ज्यादा लोग हैं तो ये कार्ड फॉर्मेट में बनेगा, कार्ड फॉर्मेट में बनेगा। कार्ड फॉर्मेट का तरीका क्या है बच्चों, बताना मुझे। कार्ड फॉर्मेट में जब हम लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, क्या लिखते हैं कार्ड फॉर्मेट में, कहां गया भाई मेरा कार्ड फॉर्मेट? कार्ड फॉर्मेट सबसे पहले नेम ऑफ द होस्ट आएगा, नेम ऑफ द होस्ट आएगा, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन मैंने क्या बताया आपको, ये रहे दो तरह के एक्सप्रेशन थे, इसको अच्छे से लिख भी देता हूं। एक तो ये रहा था request the pleasure of your company, सबसे आसान तो यही है, request the pleasure of your company, या फिर request your gracious presence, request your gracious presence या request the pleasure of your company. लिख दूं क्या इसे? हाँ लिख दो सर, इसे लिख दो, इसे लिख दो ताकि हमें आसान रह जाए, आसानी रह जाए। इसको ना एक जगह सर पहले लिख दो, ये जो, अ, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है, स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन आपके लिए लिख भी देता हूं। क्या है, request the pleasure of your company, request the pleasure of your company, ये आ जाएगा। या फिर अगर लिखना चाहो request the gracious presence on और फला फला डिमका डिमका, यही था, यही था रिक्वेस्ट द ग्रेशियस प्रेजेंस। अब, अब क्या था, फिर उसके बाद क्या था, उसके बाद क्या था, उसके बाद पर्पस आ जाएगा। पर्पस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पर्पस क्या है भाई, क्वेश्चन बताओ हमारा क्वेश्चन क्या था। यहाँ पे पर्पस है हमारा, पर्पस था हमारा, पर्पस था क्या था हमारा, हम्म, कहाँ चले गए हम, कहाँ चले गए, ये रहे। हम्म, पर्पस क्या था हमारा, इसकी एनुअल फूड फेस्ट हो रहा है, एनुअल फूड फेस्ट होने वाला है। क्या होने वाला है, एनुअल फूड फेस्ट होने वाला है। तो हमारा पर्पस क्या है, हम किस चीज का इन्विटेशन दे रहे हैं, एनुअल फूड फेस्ट का, अ, इन्विटेशन दे रहे हैं। तो यहाँ पे हमें पर्पस भी पता चल गया, एनुअल फूड फेस्ट है, है ना। कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई दिक्कत? अच्छा, नेम ऑफ द ऑनरी, यहाँ पे नेम ऑफ द ऑनरी की जरूरत ही नहीं है, है ना, नेम ऑफ द ऑनरी की जरूरत ही नहीं है। फिर डेट टाइम वेन्यू आ जाएगा, और एक लाइन कौन सी आ जाएगी यहाँ पे बीच में, डेट टाइम वेन्यू से पहले, डेट टाइम वेन्यू से पहले एक लाइन एक्स्ट्रा इसमें क्या है, चीफ गेस्ट को बुलाया है, तो यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा चीफ गेस्ट। क्या कौन चीफ गेस्ट होगा, चीफ गेस्ट विल बी फलाना ढिमकाना जो भी थे हमारे, सीएम विल बी डड्डा, इतना हो जाएगा। क्या इतना नहीं कर सकते, क्या इसमें कहीं भी दिक्कत आ रही है? हाँ, क्या इतना करने में दिक्कत आ रही है? अब मैं करने को तो मैं करने को तो बच्चों मैं पूरा लिख के बताऊं, बस टाइम वेस्ट होगा और कोई बात नहीं, सारी चीजों के जवाब है ना, बस बस ऐसे ही करना है। देखो बीच में ये मत बोलो बाल नकली हैं, बाल एकदम असली, एकदम असली, ये एकदम असली बाल। डायरी एंट्री वाले क्वेश्चन बता तो रहा बच्चे, डायरी एंट्री वाले मैंने वीडियो बना रखी है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन कैसे करें। सर इन्विटेशन फॉर्मेटेशन में डिफरेंस क्या है अभी बता दूंगा। वो भाई कोई नकली नहीं है तो सच मान लेंगे भाई, एकदम असली, एकदम बिल्कुल प्योर। क्वालिटी डाउन का है यार, क्वालिटी तो सही है ना, परफेक्ट है। बच्चे आपका नेट हल्का हो रहा है। चलो चलो और क्वेश्चन देखूं मैं, कहोगे तो इसका पूरा लिखवा भी दूंगा अगर आप कहोगे तो। पूरा लिखवा दूं कहो तो, कहो तो इस वाला क्वेश्चन का पूरा करवा दूं, ये वाला जो था, जो फूड फेस्ट होने वाला है चीफ मिनिस्टर को बुला रहे हैं, इतना तो सबको क्लियर है ना। एक बार मुझे थम्स अप देके बताओ मेरे बच्चों, ध्यान से सभी लोग इधर देखो, जिसको आता है वो भी बताए जवाब, जिसको नहीं आता वो भी बताए, जिसको समझ आ गया वो भी, सब सब मुझे एक बात का जवाब दो। जब इस तरह का क्वेश्चन आया कि आपके स्कूल में एक फूड फेस्ट होने वाला है, है ना, और आपको एक इन्विटेशन कार्ड बनाया है सभी को बुलाने के लिए, तो इसमें कौन सा फॉर्मेट दिमाग में आ रहा है? कार्ड वाला फॉर्मेट बनेगा, ये समझ में आ रहा है सबको? समझ में आ रहा है इतना पढ़ के थोड़ा भी?
कार्ड वाला बनेगा, इतना तो क्लियर है ना। जल्दी से थम्स अप देके सब बताओ मुझे कि कार्ड वाला बनेगा, ये क्लियर हो रहा है? कहीं कोई जरा सा भी शक है क्या इस बात में? किसी को जरा सा भी शक है क्या? नहीं सर, किसी एक इंडिविजुअल को थोड़ी बुलाना है भाई, बहुत सारों को बुलाना है ना, सभी पेरेंट्स को बुलाना है ना सभी को। तो भाई नहीं, कार्ड वाला कार्ड वाला ही बनेगा, हर हर कीमत पे कार्ड वाला बनेगा। और उसका तरीका क्या है, उसका तरीका क्या है, उसका तरीका क्या है? सबसे पहले होस्ट का नाम है, इसमें होस्ट कौन है? प्रिंसिपल होंगे ना, प्रिंसिपल बुलाएँगे, द प्रिंसिपल, या फिर जो भी स्कूल का नाम है वो भी आ सकता है, स्कूल का नाम भी आ सकता है, प्रिंसिपल बुलाएँ या फिर स्कूल का नाम लिख सकते हो। मैं तो लिख रहा हूँ बस प्रिंसिपल, द प्रिंसिपल ऑफ, और जो भी स्कूल का नाम है, कौन से स्कूल का नाम है? सरदार पटेल विद्यालय, सरदार पटेल विद्यालय, सरदार पटेल विद्यालय। और कहाँ पे है ये? लोधी रोड, लोधी रोड है ना। और उसके बाद क्या होना है, होस्ट है ना ये, भाई मैं मान के चलो प्रिंसिपल ही तो होस्ट कर रहे होंगे ना, या फिर स्कूल होस्ट कर रहा होगा तो स्कूल का नाम भी सही है, कोई गलत नहीं कर सकता, कोई गलत कर ही नहीं सकता। क्यों भाई गलत कैसे कर दोगे तुम? स्कूल, स्कूल ही तो ऑर्गेनाइज कर रहा है, स्कूल को रिप्रेजेंट कौन करता है? प्रिंसिपल साहब सबसे बड़ी अथॉरिटी करते हैं, हैं? तो इसमें कोई गलत हो ही नहीं सकता। तो आप प्रिंसिपल का भी नाम लिख सकते हो या फिर, अ, स्कूल का नाम लिख सकते हो। हाँ, लोधी रोड। अब उसके बाद क्या है ना, standard expression, request the pleasure of your company, request the pleasure, request the pleasure of your company, of your company. अब पर्पस आ जाएगा ऑन, ऑन क्या था, फूड फेस्ट था, ऑन द ओकेजन ऑफ या ऑन द ओकेजन या इवेंट एनुअल फूड फेस्ट। इसको थोड़ा सा हाईलाइट करके लिख देना, फूड फेस्ट को, फूड फेस्ट को, एनुअल फूड फेस्ट को। और कब होने वाला है, हैपनिंग ऑन या फिर eleventh on tenth July 2023 at 11 A M और एट स्कूल प्रीमाइसेस। इतना कर दो, इतना कर दिया। और लास्ट में एक लाइन ये भी लिख देना, chief guest will be the CM, the CM will be the chief guest. ठीक है, वही आ गया, आर एस वी पी हो गया और कॉन्टैक्ट नंबर आ गया, एड्रेस आ गया, और इसको ऐसे बक्से में हमने बंद कर दिया। लो, तुम्हारे कहने पे मैंने पूरा लिखवा भी दिया, ये तुम्हारे कहने पे मैंने लिखवा भी दिया। ये बना के कार्ड लिख दो, 50 वर्ड्स में ये हो गया। कितने में हो गया? 50 वर्ड में आराम से हो गया। लो, और आपको 4 नंबर पक्के हो गए। इतने में किसी को कोई डाउट मुझे नहीं लगता, इसमें इससे ज्यादा वक्त देने की जरूरत है। क्लियर है इतना? इतना क्लियर है? मैं आपके डाउट्स देख लेता हूं, मैं आपके डाउट्स देख लेता हूं, मैं आपके डाउट्स देख लेता हूं। हाँ जी, यहां तक किसी को कोई दिक्कत मेरे बच्चे को?
आरएसवीपी की फुल फॉर्म भाई फ्रेंच, मुझे पहले लग रहा था कि रशियन है, फ्रेंच है, इसकी फुल फॉर्म मुझे भी नहीं पता, फ्रेंच लैंग्वेज में कुछ होती है भाई, और जिस काम की हमें जरूरत नहीं उसको खामखा में रटने की क्या जरूरत है, क्या करोगे जान के आरएसवीपी की क्या है, जिसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए बस वो याद रखो ना बच्चे। अभी अभी एग्जाम टाइम है, अभी नॉलेज हासिल करने का टाइम नहीं है। इन्विटेशन में अभी हमने क्या क्या पढ़ा, अभी हमने पढ़ा कि इन्विटेशन के कितने टाइप होते हैं, फिर हमने पढ़ा कि इन्विटेशन के दो टाइप होते हैं, एक फॉर्मल एक इनफॉर्मल। फॉर्मल अभी हम फॉर्मल पढ़ रहे हैं, अभी कंप्लीट नहीं किया हमने, अभी हम फॉर्मल पढ़ रहे हैं। फॉर्मल में हमने क्या देखा मेरे बच्चों, मेरे बच्चों को कॉन्फिडेंस नहीं आता इन्विटेशन के अंदर, वो परेशान थे, तो मैंने इसमें थोड़ा टाइम लगाया, मैंने इसको एग्जाम्पल से भी समझाया, कार्ड से भी समझाया, लिखकर भी समझाया, बोलकर भी समझाया, हंसकर भी समझाया, और, और बस हंस के ही समझाया, रोना तो हमें आता ही नहीं है। पुनीत सुपरस्टार को भी बुलाया हमने इसके अंदर इसी वजह से कि मेरे बच्चों को समझ में आ जाए, ठीक है। तो हमने अभी इसका क्या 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 पढ़ा है, अब उस पर नजर डालते और क्या क्या रह गया। अभी हमने इन्विटेशन का क्या पढ़ा, फॉर्मल पढ़ा। फॉर्मल में भी कौन सा पढ़ा, कार्ड टाइप पढ़ा, जो कि किसको दिया जाता है जब ऑडियंस एक से ज्यादा हो, लार्जर ऑडियंस को। अब क्या पढ़ेंगे, लेटर टाइप पढ़ेंगे। जो मैं क्या कह रहा हूं, इजी है। इजी क्यों है? क्योंकि इसका टाइप ही लेटर है। कैसे, आओ चलो अब इसको देखते हैं भाई। अगर हमें इन्विटेशन कैसे देना हो, किसी एक को बुलाना हो, तो फॉर्मल इन्विटेशन का तरीका सुनो। फॉर्मल इन्विटेशन का तरीका मेरे सभी प्यारे प्यारे, मेरे प्यारे प्यारे क्लास ट्वेल्थ के बच्चों, मेरे क्लास ट्वेल्थ के बच्चों, घबराने का नहीं है। आई ई का हुआ, घबराने का नहीं जरा सा भी, जरा सा भी। और अब देखो, अब देखो इसका लेटर टाइप, लेटर का टाइप कैसा होता है, कहाँ को आएगा ये, इधर को जाएगा क्या, नहीं, हाँ हो गया। हाँ लेटर का टाइप में क्या होता होगा, फॉर्मल इन्विटेशन का लेटर टाइप सबसे पहले आएगा सेंडर का एड्रेस, जो सेंड कर रहा है आगे, यानी स्कूल कर रहा, मान लो उसी को जो अभी हमने हमने अभी एग्जाम्पल करा है, ट्राई अटेम्प्ट किया मैंने और आपने मिलकर, उसको हमें लेटर की फॉर्म में लिखना होता, हमें सभी पेरेंट्स को ना बुलाना होता, हमें सभी पेरेंट्स को ना बुलाना होता, मान लो सिर्फ हमें बुलाना होता, आ, किसको बुला दूं, मान लो हमें शाहरुख खान को बुलाना होता, सिर्फ किसको, शाहरुख खान को बुलाना होता। मुझे बालों से याद आ गया ना, जुल्फे, हाँ तुम लोग चाहे कुछ भी बोलो, मेरे बाल शाहरुख खान जैसे ही हैं। हाँ मुझे मेरे दोस्तों ने बताई थी ये बात, तो मुझे मेरे दोस्तों की बात पे भरोसा है, ठीक है। तो मान लो हमें शाहरुख खान को बुलाना होता तो क्या करते, तो फिर वो एक को भेजा जाता, तो वो कौन सा टाइप हो जाता, लेटर वाला हो जाता। अच्छा कई बार क्या होता है, क्वेश्चन में ना लिखा होता है, क्या कह रहा हूं मैं, इधर देखो, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो ध्यान से, फोकस फोकस, इधर इधर इधर, हाँ सिर्फ इधर इधर इधर।
कभी कभी ना एग्जाम में क्वेश्चन में लिखा होता है कि आपको लेटर टाइप इनविटेशन लिखना है, तो वहाँ समझ ही जाओगे, वहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है। या लिखा होता है कि आपको कार्ड बनाना है, डिजाइन एंड इनविटेशन कार्ड। जब कार्ड है फिर तो बात ही खत्म हो गई, सोचना ही नहीं पड़ा, ठीक है। अब क्लियर हो रहा है, आसान हो रहा है। अगर नहीं मेंशन है क्वेश्चन में कि लेटर टाइप है कि कार्ड टाइप है, तो क्वेश्चन खुद ब खुद चीख चीख के कहेगा कि एक को बुलाना है, इनवाइट समवन, ऐसे करके, समवन मतलब नाम होगा, invite Sachin Tendulkar, invite the chief minister, invite फलाने, जो भी, जो भी इनका भी नाम हो उनका नाम लिखा होगा। वरना invite the parents, invite the society members, invite the students, ऐसे पूरा पूरा इनविटेशन हो रहा होगा, तो वहाँ समझ जाना कि पूरा कार्ड बनवा रहा है। अब ये लेटर टाइप है तो मान, मान लेते हैं अगर जो हमने अभी क्वेश्चन किया था, अभी हमने रिवीजन की थी, लिख के देखा था, उसे अगर हमें लेटर में लिखना होता तो कैसे लिखते? सेंडर एंड एड्रेस आ जाता, जो होस्ट था उसका एड्रेस, यानी वो जो एस के वी विद्यालय, और क्या था वो, कौन सी जगह पे था, पटेल नगर था, कहाँ था, वो लिख देंगे। उसके बाद डेट आ जाएगी, एक लाइन छोड़ के, एक लाइन छूटेगा, रिसीवर्स का एड्रेस जिसको भेज रहे हो उसका एड्रेस आ जाएगा। सब्जेक्ट में क्या आ जाएगा, to invite as a chief guest. अब इनवाइट ही कर रहे होगे, है ना, और चीफ गेस्ट के तौर पे ही ज्यादा इनवाइट करते हैं, अगर किसी एक को बुला रहे होते तो चीफ गेस्ट की तरह बुला रहे होते हैं। ये आ जाएगा, इसमें यहाँ तक किसी को डाउट हो रहा है, कुछ भी नहीं, ऐसा तो सर लेटर लिखते थे ना हम, सर ये तो लेटर लिखने का फॉर्मेट था, सेंडर्स का एड्रेस, डेट, रिसीवर्स एड्रेस, ये सब तो हाँ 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 यही होता है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद मेरे बच्चों, उसके बाद कुछ नहीं होगा, बहुत आसान है। रिस्पेक्टेड सर या मैडम आ जाएगा, क्या आएगा, रिस्पेक्टेड सर या मैडम, रिस्पेक्टेड सर या फिर अगर मैडम है तो मैडम आ जाएगा। इतना समझ में आया बच्चों को, सब साफ नजर आ रहा है, देखने में किसी तरह की कोई, कोई परेशानी? हाँ, इसके बाद रिस्पेक्टेड सर मैडम जैसे लेटर में होता है, कॉमन लाइन सुनो, it is with immense pride that, it is immense, it is with immense pride का मतलब, इमेंस मतलब होता है बहुत ज्यादा, प्राइड मतलब गर्व की बात, प्राइड प्राउड से बनाना, प्राइड है ना, तो it is with immense pride, ये बहुत ज्यादा प्राइड के साथ, इमेंस मतलब very big, it is with very big pride, मैं बहुत ज्यादा प्राइड के साथ, और उसके बाद वो ओकेजन बता दो क्या वो ओकेजन होने वाला है, या तो किसी चीज का इनॉग्रेशन हो रहा होगा तभी तो किसी को बुलाओगे, ऐसे थोड़े बुलाओगे, या तो किसी चीज का इनॉग्रेशन हो रहा होगा, किसी चीज की ओपनिंग हो रही होगी, है ना, या किसी की शादी हो रही होगी, है ना, इस तरह की कोई ना कोई बात ही हो रही होगी ना, तो वहाँ पे क्या करोगे, फिर वो सब्जेक्ट आ जाएगा। और फिर कॉमन लाइन और क्या हो सकती है, we would be greatly obliged if you could spare time from your busy schedule, it would, it would be greatly obliged, we would be greatly obliged, हम आपके एहसानमंद होंगे We will be grateful to you, या ये लाइन भी यूज कर सकते हो, we would be grateful to you या we will be grateful to you if you could spare some time. Spare मतलब खर्च करना, अगर आप कुछ टाइम खर्च कर सके, निकाल सके, जाया कर सके फ्रॉम योर बिजी शेड्यूल, अपने बिजी शेड्यूल में से। और फिर आगे की कहानी लिख देना कि कहाँ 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 क्या आना है, कौन सा वो इवेंट है कि to come and to attend our event which को which is going to be organise या which is going to be happened, और ऐसे ऐसे आ जाएगा on date time, date time venue इसमें भी आएगा ही आएगा। Kindly confirm your availability at the earliest, और आप अपनी अवेलेबिलिटी जो भी है जल्दी से जल्दी बता दें। ये पूरा टोटल क्वेश्चन है। इसमें क्या बहुत मुश्किल कोई चीज थी? इसमें क्या, इसमें क्या बहुत मुश्किल कोई चीज थी बच्चा? नहीं सर, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था कि बहुत मुश्किल था, नहीं था ना। चलो इसका एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। इन ये जो आ, क्या कहते हैं लेटर टाइप है, इसका क्वेश्चन भी करा देता हूं। अभी पहले इसको आराम से एक बार नजर मार लो, दोबारा से इसको बताऊं क्या बताने की जरूरत है, वैसे तो क्लियर हुई है, कॉमन लाइंस मैंने आपको दे दी, इनको लर्न कर लेना, बन जाएगा। एक क्वेश्चन करा देता हूं इसका ताकि और कॉन्फिडेंस आ जाए, कॉन्फिडेंस की कमी ना रहे, भरपूर कॉन्फिडेंस हो मेरे बच्चों को। मैडम की जगह पता नहीं क्या लिखा है, हम्म, चीफ गेस्ट को कार्ड की तरह आप बुला ही नहीं सकते हो क्योंकि उसको लेटर के फॉर्म में बुलाओगे। नहीं, लेटर में बॉक्स बनाने की जरूरत नहीं है। नहीं, लेटर में क्या बॉक्स बनाओगे, लेटर तो ऐसे ही होता है ना। हाँ जी, एक क्वेश्चन करा देता हूं। हाँ, एक क्वेश्चन करेंगे लेटर टाइप का एक बार, ताकि ये और अच्छे से क्लियर हो जाए, ताकि हमें इनविटेशन हर तरह का आ जाए। देखें, अब क्वेश्चन है बहुत बड़ा सा, अब मैं बहुत बड़ा सा क्वेश्चन में तो टाइम नहीं लगाऊँगा, मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट में समझाऊँगा। अच्छा, एग्जाम में अगर कार्ड वाला आए और लेटर वाला आए, इनमें से कौन से को ज्यादा आसान से करोगे? कार्ड वाला कर लेना, इसमें लिखना कम पड़ता है, टाइम बचेगा। क्वेश्चन देख लो लेटर टाइप का। हम्म, यू आर, भाई आप इस क्वेश्चन में क्या होगा, यू आर सुमित या सुनीता, आप सुमित या सुनीता हो, उसके बाद आपका एड्रेस होगा, हेड बॉय हो कहाँ के, S G S P school के, दिल्ली के, है ना, ऐसा ये होगा, ठीक है। उसके बाद your school is holding an inter school T twenty cricket championship. School क्या कर रही है, स्कूल होल्ड कर रही है, स्कूल होल्डिंग क्या, एक championship, holding championship T twenty cricket की चैंपियनशिप ऑफ, ये सिर्फ एग्जाम में ये थोड़ी आएगा, हम तो बस क्वेश्चन करने की कोशिश कर रहे हैं, फॉर्मेट पकड़ रहे हैं ना, है ना, सारी डिटेल, इतने ज़्यादा डिटेल में हम क्यों जाए, इस क्वेश्चन को करने में टाइम वेस्ट क्यों करेंगे इतना ज़्यादा, ठीक है। मेन मेन बातें देख रहे हैं ताकि टाइम बचे हमारा और जल्दी से ज़्यादा सी प्रैक्टिस हो जाए। अब क्या कह रहा है ये, write a formal invitation, write a formal invitation to, write a formal invitation. एक हमें formal invitation लिखना है, किसको लिखना है, to, to, uh, Ajit Agarkar, mister Ajit Agarkar को लिखवा रहे हैं ये। अजीत अगरकर, अजीत अगरकर को जानते हो? अजीत अगरकर, हाँ वही अजीत अगरकर, हाँ कंची कंची आँखों वाले अजीत अगरकर हमारे। उनका मैं बचपन में ना एक्शन कॉपी करता था, यूँ ऐसे करके ऐसे आते थे ना और बॉल डालते थे, पता नहीं ऐसे क्यों करते थे वो, लेकिन बॉलिंग बहुत अच्छी करते थे भाई, बड़ी अच्छी स्विंग बॉलिंग होती थी। अजीत अगरकर, हम्म, क्या है Ajit Agarkar, to inaugurate the championship, to inaugurate the championship, to inaugurate the championship. हाँ जी, कुछ भी नहीं करना। मैं लेटर को मना क्यों कर रहा हूँ, लेटर के टाइप को, क्योंकि इसका फॉर्मेट तो आसान है लेकिन लिखना ज़्यादा पड़ता है। कार्ड वाले का फॉर्मेट एक बार को याद करने में थोड़ा, अब वैसे अब तो नहीं मुश्किल लग रहा होगा, वो आसान ज़्यादा है और जल्दी हो जाता है। अब इसमें वही करना है, क्या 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 करना है सर, फॉर्मेट तो याद ही है मुझे। सबसे पहले क्या भाई, सबसे पहले क्या, सेंडर का एड्रेस आ जाएगा, उसके बाद डेट आ जाएगी, रिसीवर का एड्रेस आ जाएगा। सेंडर का एड्रेस जल्दी से डाल दो, S B school, S B, अरे सर इतना भी बुरा मत लिखो कि समझ ही ना आए। हाँ, एस बी स्कूल, सेंडर का एड्रेस डाल दिया। फिर क्या हुआ, लाइन छोड़ी, फिर डेट डाली। डेट क्या है, आज डेट है मान लो फैब ट्वेंटी फोर्थ और क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, फिर छोड़ी। रिसीवर का एड्रेस मान लो कुछ भी डाल दिया, eighty nine, eight by nine B और जो भी है, अ, दिल्ली जो भी है डाल दिया है ना, जो भी एड्रेस था मुझे नहीं मालूम उनका एड्रेस क्या है। उसके बाद सब्जेक्ट आ जाएगा, सब्जेक्ट क्या आ जाएगा, to invite as a chief guest, to invite As a chief guest, to invite as a chief guest, ऐसे कर दिया है ना। अब इतना हो गया, इतना हो गया क्या मेरे बच्चों? अब कॉमन लाइन जो डाल सकते हो इस तरह के क्वेश्चन में, जरूरी हर क्वेश्चन में घुसा दो, हर क्वेश्चन में घुसा दो, अगर नहीं फिट बैठे तो मत डालना। It is with immense pride that, भाई ये बहुत प्राइड की बात है कि ऐसा होने वाला है। मान लो कोई प्राइड की बात ना हो, कोई प्राइड की बात ना हो तो मत डाल देना, कहीं कोई ऐसे ही बुला रहा हो। It is with immense pride that, ये लाइन तो कॉमन हो जाएगी ना, कॉमन आ जाएगी, लिख दूँगा, लिख दूँ क्या? हाँ sir, it is dear sir, अच्छा डियर सर या डियर जो भी उनका पूरा नाम है, नाम भी लिख सकते हो। डियर सर इसलिए कह रहा हूँ, सर किसी को कैसे भी बुला दो, कोई दिक्कत नहीं होती। हाँ डियर सर, डियर सर बोल दो ना, अच्छा फिर अरे डियर सर, हम यार तुम मेरी याद आ जाएगी ना डियर सर लिख के। <laughs> Dear sir, dear sir, it is with immense pride that, immense, immense pride that, और अब क्या है प्राइड की बात क्या है कि our school is going to, uh, is going to host या is going to organise a T twenty championship, यही तो है ना। हाँ तो क्या ये कॉमन लाइन आ जाएगी? हाँ हाँ लिखूँगा ना क्वेश्चन में से उठा के। क्या करने वाले हम कि आवर स्कूल, आवर स्कूल, बच्चों अभी मेरी, मेरी राइटिंग पे मत जाना, कोई एक आधा अगर कोई वर्ड इधर उधर होता है, मैं जल्दी जल्दी बस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे लिखना, कैसे बनाना है। आवर स्कूल है ना, क्वेश्चन में से तो उठाओगे, is going to organise, organise a T twenty cricket. देखो देखो करो ना, आपको भी समझ में आ रहा है, क्रिकेट चैंपियनशिप है ना, चैंपियनशिप को वो क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। क्या इसको रटोगे क्या, ये जो मैं करा रहा हूँ इसे रटोगे क्या? नहीं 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 सर, नहीं, मेरे बच्चों का लेवल इतना बुरा नहीं है, मेरे बच्चों को अब सब समझ में आ रहा है कि सर सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि कैसे करना है। यही क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में, बस इस जैसा आएगा, इस जैसा आएगा जिसमें कोई डिटेल दी गई होगी कि ये इवेंट हुआ है, ये बात हो रही है, इसके लिए एक इन्विटेशन डाल दो, है ना। अब भाई डाल दिया चैंपियनशिप एंड, uh, you, और बाकी की लाइन कौन सी थी वो, वो कॉमन लाइन कौन सी थी sir? We would be greatly obliged if you could spare some time from your busy schedule on, और डेट डाल देना। लो जी हो गए, कितने वर्ड्स में लिखना, पचास वर्ड्स में तो लिखना है, बस हो गया, बस बाकी बचा ही क्या, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं बचा। क्या लिख के टाइम वेस्ट करूँ? नहीं ना, इसके अल-, ये, ये क्लियर है सबको। कुछ और क्वेश्चन देख लूँ लेटर टाइप के, लेटर टाइप के कुछ क्वेश्चन देख लूँ, लेटर टाइप के ही कुछ क्वेश्चन देख लो क्या मेरे बच्चों। हम्म, एक क्वेश्चन है बच्चों आपके सपोर्ट मटेरियल में, वैसे तो ये सॉल्व्ड क्वेश्चन है, तो इसको अगर आपके पास ये वाला सपोर्ट मटेरियल हो ना, अगर आपके पास ये वाला सपोर्ट मटेरियल हो तो आप भी इसमें से देख सकते हो ये वाला सपोर्ट मटेरियल, इससे आपको एक अंदाजा हो जाएगा कैसे लिखना है। क्वेश्चन है यू आर नेहा नकुल, नेहा हो या नकुल हो, भाई वो तो बताएगा ही हमसे। अब हम, हम देखना चाह रहे हैं, एक मिनट, अभी हमें नहीं पता कि हमें, हमें इन्विटेशन कार्ड बनाना है या फिर हमें लेटर वाला लिखना है, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता, क्वेश्चन खुद बताएगा। देखो देखो, हाँ, you are Neha Nakul, the literary secretary of government model school. You have to organize an inter state school debate competition on twenty first January twenty twenty four. You wish to invite mister Shailesh Gupta, an eminent speaker, to preside over the function. ठीक है, शैलेश गुप्ता एक कवि है ना, कवि वो जो मुझे वाले तारक मेहता का उल्टा चश्मा है ना। <laughs> हाँ, अरे यार मैं खामा खा इन सबको ना ऐसे नाम लेता रहता हूँ, आप लोग भी सोचते हो मैं पता नहीं क्यों प्रमोट कर रहा हूँ। अरे नहीं, ये आप और मेरी, आपकी और मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है ना ये चीज़ें, चाहे डाबर आंवला हो, चाहे तारक मेहता का उल्टा चश्मा हो, ठीक है, तो सारी चीज़ें। हम्म, आंवला बोल दिया फिर तुम बालों पे बोलोगे नहीं, बोलोगे नहीं, असली बाल है। बल्कि तारीफ क्या करो अब तो, कहा करो सर आपके बाल इतने मस्त लग रहे हैं। जब तुम मेरी तारीफ करोगे मेरे को एनर्जी आएगी, मुझे अच्छा फील होगा, आई विल फील गुड। अभी मैं तुम्हारी तारीफ करूं, अरे यार क्या आंखें हैं तुम्हारी, अरे क्या बाल है तुम्हारे, तुम्हें अच्छा लगेगा कि नहीं? हाँ लगता है ना सबको। तुम बोल लो किसी को मोटा है, तुम बोल लो किसी को कि आपके बाल नकली हैं, बताओ यार उसका कॉन्फिडेंस है, वो कहेगा जा रहा हूँ मैं, मैं मोटा लग रहा हूँ ना, लग रहा हूँ ना मोटा, जा रहा हूँ। अच्छा हाँ, अगर कोई तुम्हारे अंदर कमी निकालो उस इंसान के साथ मत रहा करो। कोई तुम्हारा दोस्त तुम्हें कहता रहे अरे सुकड़ा है तू, सुकड़ा है तू, सुकड़ा, कहना सुकड़ा हो ना, इतना बुरा हो ना, जा चल काम कर अपना, ठीक है। हाँ, कभी ना अपने बारे में बुरा मत सुनो, अपने बारे में मजाक में भी किसी को बुरा मत कहने दिया करो। यार अंदर से कॉन्फिडेंस हिलता है भाई, कॉन्फिडेंस हिलता है। हाँ, झूठी तारीफ करवाओ, हाँ कर भाई तारीफ कर मेरी, हाँ हाँ कर तारीफ कर, ठीक है। <laughs> चलो काम की बात पे आते हैं भाई। नेहा नकुल हो, इस स्कूल में रहते हो, लिटरेरी सेक्रेटरी हो गवर्नमेंट मॉडल स्कूल के, और आपका जो स्कूल है एक inter school debate competition organise कर रहा है, शैलेश गुप्ता को चीफ गेस्ट बुलाना चाहते हो। आप मुझे ईमानदारी से बता दो किसको बुलाना चाहते हो? शैलेश गुप्ता को, एक आदमी को, सिर्फ एक व्यक्ति को। और जब सिर्फ एक को बुलाना हो, कार्ड छपवाते हो क्या? नहीं ना। कौन सा फॉर्मेट होगा? लेटर फॉर्मेट होगा। क्या इसमें कह रखा है कि लेटर फॉर्मेट में बनाना है? नहीं, मुझे तो नजर नहीं आ रहा। लेटर फॉर्मेट तो नहीं है, नहीं ना, नहीं है ना, ठीक है। तो क्या आपको साफ-साफ समझ में आ गया कि यहाँ पे कार्ड बनेगा कि लेटर? क्या सब बच्चों को समझ में आ गया? थम्स अप देके बताओ कि हाँ लेटर फॉर्मेट बनेगा। जल्दी से थम्स अप भेज के बताओ मुझे कि लेटर फॉर्मेट आएगा। सबको क्लियर हो गया कि लेटर फॉर्मेट आएगा? Is it clear और नॉट? थम्स अप देके जल्दी से, जितनी जल्दी हो सकता है उतने थम्स अप भेजो। सबको क्लियर हो रहा है मेरे शेरों, दिल खुश कर रहे हो भाई, मेरे शेरों, मेरे शेरनियों, बिल्कुल सही पकड़ रहे हो। लेटर फॉर्मेट आएगा। हमें समझाया सर ने कि इनविटेशन का क्वेश्चन आए, अगर एक से ज्यादा को इनवाइट करना हो तो कार्ड फॉर्मेट, और सिर्फ एक को करना हो तो, तो लेटर फॉर्मेट। अब इसमें क्या होगा? एड्रेस जाएगा, वही सेंडर का एड्रेस, डेट आएगी, रिसीवर का एड्रेस आ जाएगा, सब्जेक्ट आ जाएगा। क्या सब्जेक्ट था? टू प्रिसाइड, क्या था आगे था वो? Invitation to preside over the international school competition and it would be our immensely pride dear sir, the literary society of school is organising English organising An English debate competition topic टिंग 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 टिंग, और आपकी प्रेजेंस ऐसी होगी, ये होगी। ज़्यादा लंबा लिखने की ज़रूरत है भी नहीं, पचास वर्ड में ही रखना है, ठीक है। ज़्यादा लंबा लिखोगे बेकार हो जाएगा, बल्कि नंबर कटेंगे, इतना लंबा क्यों लिख रखा हूँ। हो गया इतना, आगे बढ़ जाऊं क्या एक्सेप्टेंस की तरफ पहुंच जाऊं? हाँ, एक्सेप्टेंस से पहले सर एक और आपने बताया था, एक और आपने बताया था सर, आपने बताया था एक इनफॉर्मल इनविटेशन, हम कैसे भूल जाए सर, रिप्लाई तो बाद में कराना, पहले हमें ये बताओ कि आपने, सॉरी, आपने ये भी करा दिया, आपने ये भी करा दिया, गुच्चड़ मुच्चड़ भी करा दिया, अब बचा इनफॉर्मल, इनफॉर्मल इनविटेशन कैसे देंगे सर? ये बहुत खास लोगों को जब हम दे देते हैं ना, जिसमें फॉर्मेलिटी नहीं होती, आ ले मुंह पे मार के आज यो शादी में, आज यो पार्टी में, छोटी सी पार्टी है, आज यो, ये वो वाला है ना, वो कैसे बनाएंगे सर वो बता दो। वो बहुत कम आता है ये वाला बच्चों, इंपॉर्टेंट कम है, फिर भी पता होना चाहिए। इनफॉर्मल इनविटेशन का तरीका लेटर जैसा ही होता है, sender's address, date, dear, direct answer ही कैसे लिखा कैसे जाएगा, डियर, और जो भी दोस्त का नाम है जिसको बुलाना चाहते हो, dear Anushka, you will be please to know that, फिर सब्जेक्ट आ जाएगा, उसके बाद डे, डेट, टाइम, वो सब कुछ आ जाएगा। I am sure you will have a great time, do bring uncle aunt yours affectionately X Y Z. जब आप सिर्फ किसी एक फ्रेंड को इनवाइट कर रहे हो तो ये बिल्कुल ऐसे मान लो ना कि जहां पर भी सिंगल को इनवाइट करना है तो लेटर फॉर्मेट है, एक तरह से ऐसे समझ लो। क्या कह रहा हूं मैं आपसे बच्चों, जहां पे भी, जहां पे भी एक इंडिविजुअल है, एक इंडिविजुअल है, जहां पे भी सिर्फ एक पर्सन, इंडिविजुअल भी छोड़ो, इंडिविजुअल भी क्या, एक पर्सन को इनवाइट करोगे तो कैसा फॉर्मेट होगा, कार्ड नहीं छपेगा, कार्ड नहीं छपेगा, कार्ड नहीं छपेगा। एक बात बताओ, जब कोई कोर्ट मैरिज करता है, चुपके से शादी करता है, तो क्या कार्ड छपता है? नहीं छपता है। कार्ड तब छपता है जब ढिंडोरा पीटते हैं हम। यहां पे अगर हम कभी भी किसी एक को बुलाएं, चाहे वो इसका हो एक या फिर या फॉर्मल का एक हो, चाहे दोनों में ही कौन सा फॉर्मेट रहता है, लेटर फॉर्मेट। कार्ड सिर्फ एक फॉर्म में छपेगा जब ढिंडोरा पीटे, एक से ज्यादा लोगों को बुलाना हो। इज इट क्लियर और नॉट? अब फॉर्मल इनविटेशन के लेटर टाइप वाले में और इनफॉर्मल वाले में फर्क कैसे करें, फर्क कैसे करें भाई? किसी को चीफ गेस्ट के लिए ऐसे करके बुलाना हो ना, ऐसे करके आ जाइयो मेरे माई बाप, तो तो भाई फॉर्मल वाला जो फॉर्मेट था वो आ जाएगा, जैसे चीफ गेस्ट बुला रहे थे, ज्यादातर में चीफ गेस्ट ही बुलाओगे। जब किसी को चीफ गेस्ट बुलाओगे तो ये वाला लेटर टाइप आएगा जो मैंने दिखाया था फॉर्मल का। और जब किसी दोस्त को बुला रहे हो अकेले को, आ जियो, आ चुपचाप से आ जियो, डियर मेरे प्यारे ये आ जियो, कोई दिक्कत नहीं, वहां पे क्या होगा, ये वाला होगा, ठीक है। जहां दोस्त वोस्त को किसी को बुला रहे होगे एक को, एक को, तो ये वाला होगा। नाउ क्लियर, सबको क्लियर, एकदम चीर फाड़ दिया, पोस्टमार्टम कर दिया। आगे बढ़ जाऊं, हम्म सर खत्म करा दो सर, अब, अब तो सर कॉन्फिडेंस आ रहा है। अंकल आंटी को मेरा प्रणाम किया ना, ये वाला फॉर्मेट है, दो चार बार नजर मार लेना, हो जाएगा। अब आते हैं रिप्लाई पे, भाई रिप्लाई देना है। अब क्या होता है, एक तो इनविटेशन दिया, इनवाइट है, आ जाना शादी में जरूर आना, पिक्चर का नाम है ना, शादी में जरूर आना, वही वाली ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, है ना। हाँ, शादी में जरूर आना, ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी। फॉर्मल इनविटेशन, अब इसका फॉर्मल इनविटेशन में अगर आपको रिप्लाई करना हो दोनों ही सूरतों में, कार्ड वाला बिना कार्ड वाला, इससे फर्क नहीं पड़ता। तो इसका फॉर्मेट क्या है, Mister X and Mrs X thank for their kind invitation. अब इसमें पहले तो थैंक यू बोलोगे जो जो भी बुला रहा है। यहाँ पर मिस्टर एक्स है, मिसेस एक्स है, अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन ने बुलाया तो ऑर्गेनाइजेशन का होस्ट का नाम आएगा। मेनली यहाँ पे किसका नाम आ जाएगा बच्चा, बच्चा लोग किसका नाम आ जाएगा यहाँ पे, होस्ट का नाम। ये कौन है, host, H O S T, host का नाम आ जाएगा। पहले तो हम उसको क्या कहेंगे, थैंक यू कहेंगे। क्या कहेंगे, सबसे पहले जरूरी क्या है यहाँ पे, जरूरी क्या है, थैंक्स कहना कि उन्होंने बुलाया आपको, आपका एहसान है। ऐसे रिप्लाई नहीं किया जाएगा कि हाँ मैं नहीं आ रहा, नहीं आता, बोलो क्या करोगे। तो क्या जिसने बुलाया, thank you for their kind invitation to, जो भी इनविटेशन था यहाँ पे आ जाएंगे, उनकी मैरिज थी, वेडिंग थी, जो भी है ना। And has great pleasure in accepting it and confirm the presence at the venue. और हम बहुत खुशनसीब हैं, हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं आपके प्रेजेंस को, और हम ऐसे वेन्यू पे पहुंच जाएंगे, हम पहुंच जाएंगे, कंफर्म करते हैं। ये तो है जब आप एक्सेप्ट करते हो, ये वाला कब है, जब आप एक्सेप्ट करते हो, हाँ भाई मैं आ जाऊंगा। अगर रिजेक्ट करोगे कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, फिर क्या करोगे, कंफर्म नहीं करोगे। एक्सेप्ट इट के बाद क्या लगा दोगे, but regret their inability due to some health. यहां पे यूज होगा थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन का इस्तेमाल होगा, आई और वी करके बात नहीं होगी। तो Mister X Mrs X thank for their invitation. अच्छा सॉरी, ये मैंने होस्ट लिख दिया, ओके ओके ओके, एक सेकंड एक सेकंड, थोड़ा एक चीज का चेंज होगा, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड मेरे बच्चों, एक थैंक तो है यहाँ, अच्छा होस्ट मैंने गलत लिखा ना यहाँ पे, हम्म, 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 एक सेकंड, हाँ जैसे थर्ड पर्सन के तौर पे ही हमने इनविटेशन का वो किया था ना, इनवाइट किया था किसी को कि भाई फल Mister X and Mrs X आपको इनवाइट करते हैं अपने बच्चे की सेरेमनी पे। ऐसे ही जब आप एक्सेप्ट करते हो ना, तो क्या करते हैं, तो जो एक्सेप्ट करने वाला होता है ना, एक्सेप्ट करने वाला होता है वो भी थर्ड पर्सन की तरह इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे जो रिसीवर होता है ना, जो रिसीवर होता है या जिसे हम कह सकते हैं जो गेस्ट होते हैं, वो अपना नाम लिखते हैं कि Mister X and Mrs X, या फिर अगर सचिन तेंदुलकर है तो सचिन तेंदुलकर लिखेंगे कि सचिन तेंदुलकर थैंक यू कहते हैं कि जो इन्होंने इन्विटेशन दिया है, for their kind invitation to, और जो भी इन्विटेशन होगा, and has great pleasure in accepting it and confirm the, confirm हो तो कंफर्म हो जाएगा, अगर कंफर्म नहीं होगा तो लिख देंगे कि बट नहीं आ सकते, जो भी वहां पे रीजन दिया गया हो। एग्जाम में अगर हेल्थ का रीजन दिया गया है कि भाई हेल्थ खराब थी तो हेल्थ आ जाएगा, but due to their deteriorating health या due to their spoiled health या due to unwell, due to, due to the reason of being unwell, ऐसे करके आ जाएगा। अगर कोई और रीजन दिया होगा due to some other urgency, वो यहाँ पे आ जाएगा, या मेडिकल इमरजेंसी तो यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, इतना क्लियर है। ये थर्ड पर्सन है, जैसे Mister X and Mrs X यहाँ पे कौन है भाई, जिसको, जिसको इन्विटेशन मिला है, वो कह रहे हैं कि ये और ये थैंक करते हैं। पर्सनल फर्स्ट पर्सन की तरफ बात नहीं होगी कि मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, आपने मुझे बुलाया, ऐसा नहीं।
मैं नहीं आएगा, क्या आएगा? जैसे डियर सर आपका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आपने उन्हें बुलाया इस मौके पर और वो आपके आने को कंफर्म करते हैं, ऐसे जाता है। इज इट क्लियर? किसी को कोई डाउट? मुझे नहीं लगता किसी को यहाँ पे एक्सेप्टेंस में कोई डाउट रहा होगा। कोई डाउट? जल्दी से मुझे थम्स अप देके बता दो, सबको समझ में आ गया? बस जल्दी से आगे बढ़ रहे हैं बच्चों, थोड़ा सा और सेशन रह गया, खत्म करते हैं फिर इसको। हम्म, चलो, अगर किसी को अब भी इसमें थोड़ा बहुत कहीं कोई डाउट वाउट रह गया ना, तो इसका एक छोटा सा, छोटा सा काम यह है कि मैंने इसकी एक सेपरेट वीडियो बना रखी है। मुझे लग रहा है इस पर बहुत ज़्यादा हमने टाइम दे दिया तो हम आगे बढ़ जाते हैं, तो वो वीडियो देख लेना, जो मैंने वीडियो बना रखी है वो देख लेना। वैसे तो इसमें और कुछ खास बचा नहीं, एक्सेप्टेंस और रिफ्यूजल का बता दिया, और इनफॉर्मल का इन्विटेशन का भी ऑलमोस्ट सेम ही होता है, वो भी देख लेना। इनफॉर्मल इन्विटेशन ये का क्या फॉर्मेट रहेगा, एक्सेप्टेंस का और रिफ्यूजल का, वो भी आप देख ही लोगे। मेन मेन जो चीज़ें थी मैंने अपनी तरफ से करवा दी, जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रही थी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो करा दी। क्या हम आगे बढ़ जाएं? क्या हम आगे बढ़ जाएं मेरे बच्चों? क्या हम आगे बढ़ जाएं? हाँ सर आगे बढ़ जाओ ना सर, सर आगे बढ़ जाओ, हमें आगे का करा दो, हमें आगे बताओ। तो इस तरह से हमारे आठ नंबर तो पक्के हो गए भाई, आठ नंबर पक्के हो गए। सर आगे बढ़ के अब हमें कुछ और कराओ, क्या कराओ सर हमें, सर क्या कराओगे अब आप हमें, क्या कराओगे? अब मैं कराना चाहूंगा आपको रिपोर्ट, report writing. अभी अभी तक हमने क्या कर लिया, अब तक हमने क्या करा, अभी हमने इससे पहले क्या की किया, हमने notice चार नंबर का किया, उसके क्वेश्चन देखे बहुत अच्छे से, है ना। अब हमने इनविटेशन एंड रिप्लाई किया, उसके नंबर अच्छे से देख लिए। Invitation and reply, invitation and reply, और उसके हमने चार नंबर पक्के कर लिए। अब हमारा क्या क्या बचा, एक तो हमारा Article बचा पांच नंबर में जो आएगा, एक हमारा रिपोर्ट बचा पांच नंबर में जो आएगा, और एक हमारा लेटर बचा पांच नंबर में जो आएगा। ये हमारे बचे हैं, ये हम करने वाले हैं। पाँच पाँच चॉइस में होंगे, ऑफ कोर्स चॉइस में होंगे, ये चॉइस में होंगे, लेकिन लेटर मेरे ख्याल चॉइस में कहाँ है ये, हाँ तो ये हमारे बचे जो कि हमें अभी कंप्लीट करने हैं, और इस हिसाब से हमारे अठारह नंबर हो जाएंगे। तो पहले रिपोर्ट कराऊं या फिर लेटर करा दूं? लेटर करा देता हूं, लेटर ज़्यादा अच्छा है। तो बच्चों लेटर करते हैं, लेटर करते हैं सबसे पहले। लेटर करा दो सर, करा दो, करा दो, Letter Writing करा दो। ये रही Letter Writing. तो शुरू करते हैं बड़ी तेजी से। Letter Writing में इतना कुछ अब है नहीं, मैंने कई साल से आपको लेटर कराए रहा हूं, आपको फॉर्मेट पता ही है और अभी भी कराया था, तो उसको पहले देखते हैं। जल्दी बताओ, सबको समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है? लेटर शुरू करा दूं? जल्दी बताओ, पांच नंबर में आएगा, फाइव मार्क्स का Letter Writing आपका आने वाला है। Job Application और लेटर टू एडिटर, दो में से एक आएगा, बिल्कुल फ्री के नंबर है। जल्दी बताओ, शुरू करूं?
एक बार फिर से आप लोगों से कहना चाहूँगा, जो बच्चे अभी अभी जुड़े हैं भाई लाइव सेशन को लाइक नहीं किया तो जल्दी से इस लाइव सेशन को अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, अगर आप उनका भी भला चाहते हो। कर भला सो हो भला। भाई टेन थाउजेंड लाइक्स होने वाले हैं, आपके प्यार मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ भाई टेन थाउजेंड लाइक्स होने वाले हैं। हाँ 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 थैंक यू सो मच। अब मैं शुरू करने जा रहा हूँ Letter Writing, तो भाई शेयर कर दो ये सबको ताकि सारे बच्चे एक साथ Letter Writing सीख लें और पाँच नंबर एकदम पक्के कर लें। मैं नहीं चाहता कि कोई छूट जाए। सबको भेज दो ये लाइव सेशन, भेज दो, भेज दो, जल्दी भेज दो। हाँ, और हम शुरू कर रहे हैं Letter Writing. अब Job Application, हाँ Job Application ही बाबू, Job Application ही करा रहा हूँ, रिपोर्ट भी कराऊँगा, आर्टिकल भी कराऊँगा, कराऊँगा तो सब कुछ छोड़ूँगा थोड़ी कुछ भी। और भाई देखो, देखते ही देखते आप लोगों का प्यार टेन थाउजेंड लाइक्स अभी भी होएगा हमारे, बहुत अच्छा, थैंक यू सो मच इतना प्यार करने के लिए। यानी आप लोगों को मज़ा तो आ रहा है, मज़ा तो आ रहा है। आज मेरे पास खाने को कुछ नहीं बचा हुआ है और भूखे भूखे पेट ही मुझे आपको कराना पड़ रहा है, भूखे पेट ही मुझे आपको कराना पड़ रहा है। करा रहा हूँ भैया, करा रहा हूँ, करा रहा हूँ, करा रहा हूँ। फिर नकली बाल करना शुरू कर दिया तुमने। बाल का कोई चक्कर नहीं है, ये लोग बोलते रहते हैं कि मेरे बाल नकली हैं, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरे एकदम असली बाल हैं। सरसों का तेल लगा लगा के मैंने इनको चमकाया है। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ बच्चा लोग, आ जाओ। लेटर आपके एग्जाम में क्या आने वाले हैं वो सुन लो पहले तो। एग्जाम में क्या आएगा भाई, मैं आपको दिखाई देता हूं ना। Precious gold doesn't fear the flame. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
सैंपल पेपर के क्वेश्चन में से अब आपको हलवा लगेंगे, देख लेना, नजर मार लेना, बिल्कुल मजाक सा है, क्वेश्चन के नाम पर मजाक लगेगा आपको, कुछ भी ना इनमें। देखो ये रहा क्वेश्चन, एक है write a letter to Mili Johar art love नंग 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 नंग, यानी job application के लिए ये, और दूसरा लेटर है आपका लेटर टू एडिटर के लिए, ये रहा write a letter to the editor. इन दोनों में चॉइस है। तो आपके जो लेटर जो आने वाले हैं वो दो तरह के मेनली आ रहे हैं, कौन से कौन से, एक तो आ रहा है आपका लेटर टू एडिटर आपके exam में, लेटर टू एडिटर जो कि मैं बहुत पहले आपको करा भी चुका हूं, और दूसरा आपका job application, कौन सा आने वाला है, job application. भाई job application दोनों ही मैं करा देता हूं, पहले लेटर टू एडिटर देखते हैं फिर job application. कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, आंख बंद करके पहले तो मुझे बताओ, कोई भी formal letter लिखना होता है, ये दोनों ही कौन से लेटर है, formal letter है। formal letter मतलब किसी अथॉरिटी को जो लिखे जाते हैं, किसको लिखे जाते हैं, इधर देखो सब लोग, इधर कमान जल्दी अपनी अपनी मौजूदगी दर्ज कराओ, मुझे एकदम थम्सअप भेजना। सारे लोग इधर देख रहे हैं क्या, थम्सअप जल्दी कमेंट में थम्सअप भेज के मुझे दिखाओ। इधर देखो, इधर देखो, पांच नंबर, पांच नंबर पक्के करने भाई, पांच नंबर चाहिए मेरे को, जल्दी से थम्सअप देके दिखाओ। सब इधर ही देख रहे हो कि नहीं? फ्लेमिंगो करा रखी है, विस्टास करा रखी है, ग्रामर करा करा दो, ये ग्रामर तो है ही नहीं आपकी, पोएम कल करा दूंगा, सब मैं करा दूंगा, वो सब भूल जाओ, अभी सब भूलो, सब कुछ भूल जाओ, भूल गए सब कुछ, बाकी सब्जेक्ट भूल जाओ, सब भूल जाओ, जो दिमाग में चल रहा है ना सब भूल जाओ, क्या होगा कैसे होगा, सब अच्छा होगा अगर मुझे अभी इस वक्त देखोगे। मुझे देखो इधर, इधर देखो, सिर्फ मुझे देखो इस वक्त, दिमाग में कोई और थॉट नहीं आना चाहिए, सिर्फ इधर देखो, थम्स अप भेजो, बस इधर देखो, मेरी बात सुनो, सिर्फ मेरी बात, तुम्हारे दिमाग में कुछ और नहीं चलना चाहिए, सिर्फ मेरे को देखो। देख रहे हो, देख रहे हो ना इधर ही, हाँ बस बस इधर देखो अब, हाँ पेन when pencil सब एक तरफ रख दो, सब एक तरफ रख दो, हाँ बस इधर देखो, मुझे सुनो बड़े रिलैक्स माइंड से, सब अच्छा होगा, विश्वास करो, सब अच्छा होगा, घबराओ नहीं। इधर आओ। formal letter है आपके exam में, कौन से formal letter कौन से होते हैं, किसको लिखे जाते हैं formal letter? Formal letter किसी अथॉरिटी को लिखे जाते हैं, किसको लिखे जाते हैं? अथॉरिटी का मतलब जिसके हाथ में पावर होती है, जिसके हाथ में पावर होती है, यानी किसी किसी स्कूल को लिखा जाएगा, किसको, किसी स्कूल को लिखा जाएगा, एमसीडी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, या दिल्ली की है, बॉम्बे की, किसी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को लिखा जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को लिखा दिया जाएगा, कहीं पे कहीं बिजली विभाग की प्रॉब्लम है तो बिजली का प्रॉब्लम है, या पानी का प्रॉब्लम है, वाटर का शॉर्टेज ऑफ वाटर का प्रॉब्लम है तो बिजली का बोर्ड को लिखा जाएगा, पानी के बोर्ड को लिखा जाएगा, स्कूल की कोई प्रॉब्लम है तो प्रिंसिपल को लिखा जाएगा, किसको, प्रिंसिपल को लिखा जाएगा, है ना, प्रिंसिपल को लिखा जाएगा। और कोई प्रॉब्लम है, और कोई प्रॉब्लम है, लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम है, किसका, लॉ एंड ऑर्डर, यानी क्राइम बहुत है, क्राइम बहुत है, किसको लिखा जाएगा, कमिश्नर को लिखा जाएगा। तो ये कौन है, ये सब आपके चाचा हैं क्या? अरे कोई चाचा मामा थोड़ी है तुम्हारे ये लोग, ये कौन है तुम्हारे, इनसे तुम्हारा कोई रिश्ता है क्या? नहीं सर, इनसे हमारा कोई रिश्ता नहीं है, मेरे दोस्त नहीं है, रिश्तेदार नहीं है। तो ये कौन लोग हैं, ये ये अथॉरिटी हैं जो पावर में है, और ये सब कौन से उसमें आएंगे, किस टाइप में आएँगे लेटर के? फॉर्मल है या, या फॉर्मेलिटी होगी, ये इनफॉर्मल नहीं है। समझ गए इतना? अच्छा, किसी और को नहीं लिखेगा तो किसको लिखा जाएगा लेटर? एक एडिटर को लिखा जाएगा, जो कि आपके एग्जाम में आता ही आता है। एडिटर कौन होता है? किसी न्यूज़पेपर का या मैगजीन का एडिटर होता है। किसका? न्यूज़पेपर का या मैगजीन का एडिटर होता है, उसको लिखा जाएगा। ठीक है, ये लेटर टाइप हमें पढ़ना है, ये लेटर टाइप हमें पढ़ना है, और इसको पढ़ने के लिए हमें कुछ ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। क्यों ज्यादा करने की जरूरत नहीं है? क्योंकि इसका फॉर्मेट हमने अभी इनविटेशन और रिप्लाई सीख रहे थे ना, उसमें भी देखा है, टेंथ क्लास में भी किया था, इलेवेंथ में भी किया था, नाइन्थ में भी किया था, बचपन से पढ़ते हुए भी आ रहे हो, जो सेम ही फॉर्मेट है। क्या सेम फॉर्मेट है? क्या सेम फॉर्मेट है सर? क्या सेम फॉर्मेट है? जल्दी से बता दो ना, एक बार, एक बार बता दो ना। कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं होता इसके अंदर। सबसे पहले तो सेंडर्स का एड्रेस आ ही जाता है, सबसे लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं। सेंडर जो, जो, जो सेंड कर रहा है ना, उसका एड्रेस आ जाएगा, जो लिख रहा है। उसके बाद डेट आ जाएगी। डेट, डेट किस फॉर्मेट में आएगी? इस तरह से ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ऐसे स्लैश डाल के डेट कहीं पर भी नहीं लिखना, ठीक है। उसके बाद एक लाइन छोड़ के रिसीवर का एड्रेस, जो कि लेटर रिसीव करेगा। एडिटर को लिखोगे तो एडिटर के जो भी न्यूज़पेपर का ऑफिस होगा ना, उसका आ जाएगा। टाइम्स ऑफ इंडिया, भड़कन लेन, जो भी है, जो भी क्वेश्चन दे रखा है अपनी तरफ से बना के लिख सकते हो। उसके बाद एक लाइन छोड़ के सब्जेक्ट आएगा और प्रॉब्लम जो भी होगी वो लिख देंगे, और यहां सैल्यूटेशन आएगा। सैल्यूटेशन का मतलब डियर सर, डियर सर मेरी बात नहीं होगी, जिसको भी लिख रहे हो डियर सर या डियर मैडम। अब कुछ लोग कहते हैं डियर मत लगाओ, भाई लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। डियर सर कोई इनफॉर्मल नहीं है, डियर सर एक तरीके से आजकल काफी चलता है, ईमेल में बहुत आता है डियर सर मैडम, ठीक है, ये लिखा जाएगा। ये सारी चीजें क्या होंगी? कॉमन होंगी। ये सारी चीजें क्या है? कॉमन है। एक और इंपॉर्टेंट बात, एक और इंपॉर्टेंट बात जिसमें आपके नंबर कटेंगे अगर नहीं फॉलो करोगे मेरे बच्चों, नंबर कटेंगे क्या? यहां ये जो लाइन छोड़नी है जरूर छोड़ना, ये लाइन छूटेंगी, ये लाइन छूटेंगी, ठीक है, ठीक है। और दूसरी चीज, ये जो रखोगे ना, ये लेफ्ट से स्टार्ट करना और ये सब एक एक लाइन में होने चाहिए, ये, ये सब एक लाइन में होनी चाहिए। ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि सेंडर एड्रेस यहां से स्टार्ट करा, डेट यहां लिख दी, रिसीवर यहां का चला गया, सब्जेक्ट यहां, ये सब ऐसे ऐसे फॉर्मेटिंग एकदम प्रॉपर होनी चाहिए, ठीक है। इंडेंट अपना देख लेना, बिल्कुल प्रॉपर यही रहेगा। इतना ये फॉर्मेट किसी भी फॉर्मल लेटर का यही फॉर्मेट होता है, चाहे एडिटर को लिखने के लिए आ जाए, चाहे एग्जाम में लिखा है write a letter to editor, तो शुरुआत कैसे करोगे? बिल्कुल ऐसे करोगे। चाहे write a letter to principal of your school, ऐसे होगा। Write a letter to commissioner of police, ऐसे होगा। Write a letter to the manager of newspaper, ऐसे होगा। Write a letter to electricity board, ऐसे ही होगा। इसमें कोई चेंज नहीं होगा। इतना क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। क्लियर हो गया।
क्या यही सेम फॉर्मेट, क्या यही सेम फॉर्मेट invitation writing में नहीं था जहां हम लेटर की फॉर्म लिख रहे थे? हाँ हाँ, वहां भी यही था, क्योंकि ये एक फॉर्मल तरीका होता है किसी भी लेटर को लिखने का, जिसमें सबसे ज्यादा नंबर आप पता कैसे लोग हैं, पांच में से एक नंबर तो आपको इसी बात का मिल जाएगा अगर आपने लेफ्ट साइड से स्टार्ट करा और इसी फॉर्म में बिल्कुल इसके नीचे नीचे ऐसे करके लिखा, यही यही एक दो नंबर तो यूं ही आपको मिल जाएंगे फ्री फ्री के। आगे बढ़े और डियर सर मैडम जो भी आपने लिखा उसके बाद, उसके बाद की कहानी जो कि आपका लेटर टू एडिटर आएगा, मेनली क्या आएगा, लेटर टू एडिटर आएगा, लेटर टू एडिटर आएगा। उसकी शुरुआत कैसे करोगे, उसकी शुरुआत कैसे करोगे? Through the column of your esteemed newspaper I would like to draw your kind attention towards. Letter to editor आता है, उसमें कहता है कि एक लेटर लिखो एडिटर का, ऐसे ऐसे प्रॉब्लम हो रही है आपके एरिया में या इस जगह पे, या आप इस चीज पर पूरी दुनिया का ध्यान आकर्षित करना चाहते हो, तो इसके लिए एक लेटर लिखो अट्रैक्ट करने के लिए जनरल पब्लिक को या उस अथॉरिटी को। अथॉरिटी समझते हो ना, जो लोग पावर में है, बिजली वाला यानी बिजली विभाग, क्राइम है तो पुलिस, या फिर सफाई है तो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, है ना, है ना, है ना, है ना। तो एक लेटर लिखो या जनरल पब्लिक का अगर आप ध्यान अट्रैक्ट करना चाहते हो, एक लेटर लिखो एडिटर को, ताकि वो अपने न्यूज़पेपर में उसे छापे उस चीज को, ठीक है। तो क्या करना है हमें, ये कॉमन लाइन है हर लेटर टू एडिटर में ये चेप देना। थ्रू दी कॉलम, आपके कॉलम जो कि आपका छपने वाला कॉलम है, जो आपका बहुत अच्छा स्टीम्ड न्यूज़पेपर है, उसके माध्यम से, उसके जरिए से आई वुड लाइक टू, मैं अपनी ख्वाहिश जाहिर कर रहा हूं, I would like to do that, I would like to draw, draw क्या करना चाहता हूं, ड्रॉ करना चाहता हूं काइंड अटेंशन, किसका, टुवर्ड्स, किस तरफ, किस तरफ अटेंशन ड्रॉ करना चाहता हूं, वो जो प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम होगी वो आ जाएगा। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही है यहां तक? नहीं आ रही। अगर ये एडिटर का क्वेश्चन ना हो, ये अगर एडिटर का क्वेश्चन हो, अगर डायरेक्ट आप उस अथॉरिटी को लिख रहे हो या प्रिंसिपल को लिख रहे हो, कोई फॉर्मल लेटर आ जाए, फिर क्या करोगे? फिर क्या थ्रू से स्टार्ट करोगे? नहीं, फिर डायरेक्ट हो जाएगा आई ऑन बिहाफ ऑफ जो भी है, आप डायरेक्ट अपनी बात स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन आपका लेटर टू एडिटर ज्यादा आता है, इसलिए मैं ये करा रहा हूं, ठीक है। आ जाओ, आगे बढ़ जाओ। हाँ सर आगे बढ़ो। उसके बाद क्या करोगे? अभी लेटर टू एडिटर देख रहे हैं हम, लेटर टू एडिटर देख रहे हैं, क्योंकि जॉब एप्लीकेशन और लेटर, जो फॉर्मल लेटर, दोनों में चॉइस होगा, दोनों में क्या है, चॉइस होगा। आ जाओ आगे क्या करते हैं, फिर पूरी कहानी लिख देना, दो तीन लाइंस अपनी तरफ से लिख देना कि भाई ये ये प्रॉब्लम है, जो भी था, जो भी वो क्वेश्चन में मेंशन होगा। उसके बाद एंडिंग कैसे करोगे? आई रिक्वेस्ट या I am hopeful, Uh, I am hopeful. I request you to publish my views in your newspaper so the concerned authorities may wake up and take appropriate options. मैं उम्मीद करता हूं, मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरी ये बात अपने न्यूज़पेपर में पब्लिश करेंगे और जो कंसर्न, जो इससे जुड़ी हुई कंसर्न मतलब संबंधित, जो इससे कनेक्टेड जितनी भी पावरफुल जो अथॉरिटीज हैं, जिनके पास पावर है, वो जागेंगे और स्टेप्स लेंगे, कदम उठाएंगे। योर्स ट्रूली, योर्स ट्रूली यहां पे आ जाएगा, योर्स ऑबिडेंटली नहीं आएगा, योर्स ट्रूली आएगा बिल्कुल नीचे ऐसी लाइन में, यहां नेम आ जाएगा और बस खत्म। 120 से 150 वर्ड्स में आएगा। इतना कर दिया, आपके 5 नंबर पक्के। हाँ जी पक्के, इसमें बहुत ज्यादा करने को नहीं है। अगर, अगर लेटर टू एडिटर आ रहा है ना मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चों सुनो, सुनो लड़कियों तुम भी सुनो, सुनो, अगर यहां पे आप स्टार्ट ऐसे कर रहे हो ना, through the column of your, भाई जो कॉपी चेकर होगा ना, कॉपी चेकर होगा वो इसी बात पे, इसी बात पे सोचेगा इसको 5 में से 5 दे देता हूं मैं, इसको दे देता हूं यार, क्या बढ़िया लाइन लिखी है लड़के ने, लड़की ने यार, क्या बढ़िया स्टूडेंट है ये। Through the column of your esteemed newspaper I would like to draw. भाई ये बहुत अंदर की बात है, इस चीज से फर्क पड़ता है, इस चीज से फर्क पड़ता है। एक वीडियो बना के दूंगा, कल परसों बना के मिल जाएगी आपको, कल परसों एक ऐसी वीडियो दूंगा जिसमें बताऊंगा कि पेपर शुरू कैसे करना है और एंड कहां से करना है, कौन सा क्वेश्चन पहले करना है, ये भी बताऊंगा, ठीक है। तैयार रहना, उसके लिए भी एक वीडियो दे दूंगा, पोस्ट कर देंगे, लाइव, लाइव में नहीं, वीडियो दे दूंगा पूरी। इतना कर लिया, लेटर टू एडिटर खत्म है, क्या कराने की जरूरत है, क्या कराने की जरूरत है? मैं चाह रहा हूं कि आपका टाइम बचा दो और job application की तरफ बढ़ जाऊं। क्या स-, बिल्कुल सम-, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गया ना, लेटर टू एडिटर कैसे होता है, क्या पूछा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ जाता हूं मैं, हाँ सर आगे बढ़ जाओ। अब job application करा दो सर, सर job application करा दो, मजा आ जाएगा। job application करा दो सर, मजा आ जाएगा। ये पीडीएफ सारी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगी। job application भी देख लो जल्दी से, आओ job application देखते हैं मेरे बच्चों। job application भी एक तरह का लेटर होता है। क्या होता है? एक तरह का लेटर। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके exam में। क्यों इंपॉर्टेंट है job application? मैं बार-बार क्यों कह रहा हूं कि job application बहुत आसान भी है और इंपॉर्टेंट भी है? क्योंकि job application में ना वैरायटी नहीं है। वैरायटी का मतलब इसमें ना घुमा फिरा के सवाल नहीं पूछ सकता। एक एडवर्टाइजमेंट दिखाएगा और कहेगा ये एडवर्टाइजमेंट आपने देखा किसी चीज की जॉब का था, एडवर्टाइजमेंट किसी चीज की जॉब का था, है वो, वो एडवर्टाइजमेंट देख के आपको लगा कि आपको जॉब के लिए अप्लाई करना चाहिए, आपको जॉब के लिए अप्लाई करना चाहिए, तो आप ये एक लेटर लिखो इसके ऊपर job application का। जैसे कि यहां था भाई मिली जौहर आर्ट्स को असिस्टेंट डायरेक्टर की जरूरत है, वांटेड, जो कि क्या क्या होना चाहिए, फ्रेशर होना चाहिए, एक्सपीरियंस बोथ वेलकम, दोनों वेलकम है, रिक्वायर्ड डिग्री डिप्लोमा फिल्म मेकिंग में डिग्री होनी चाहिए, स्किल्स कैमरा हैंडलिंग, ये सारी चीजें उसको पता होनी चाहिए, और ये उनका एड्रेस है, लिखनी है इसके ऊपर जॉब।
job application पे लेटर लिखना है कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, बल्कि डिटेल इतनी सारी दे दी कि भाई क्या क्या होना चाहिए, ये वाली क्वालिफिकेशन होना चाहिए और ऐसे ऐसे इस प्रोफाइल में जॉब है, तो बल्कि करना हमारे लिए और आसान हो गया। कैसे करोगे job application का? समझ में आ गया ना job application क्या होती है? हाँ सर, job application का मतलब हुआ, job application का मतलब हुआ क्या हुआ job application? Job application जिसके नाम से बच्चे बहुत घबराते हैं, जो कि बहुत आसान होती है, बिल्कुल मजाक होता है job application, मजाक कुछ भी नहीं है यार। Job application में पता है क्या है, एक तरह का ये क्या है, लेटर ही तो है। किस चीज का लेटर है, किस चीज का लेटर है? क्या अपने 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 आपको क्या चाहिए हमें, हमें जॉब चाहिए। जॉब के लिए अपनी क्या बताओगे, क्वालिफिकेशन बताओगे। क्वालिफिकेशन बता दोगे ना कि आप कितने प्यारे हो, कितने अच्छे हो। क्या इसमें कुछ कॉमन लाइंस होंगी? बहुत सारी कॉमन लाइंस हैं जो आप हर job application के क्वेश्चन में डाल डाल सकते हो। अच्छा, आपके एग्जाम में थोड़ा ना टेढ़ा करके सवाल पता कैसे देगा, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया ना सैंपल पेपर का क्वेश्चन, उसमें क्या करेगा, उसमें क्या करेगा, आपको एडवर्टाइजमेंट दे देगा पूरा का पूरा। क्या दे देगा, क्या दे देगा, पूरा का पूरा एक, यहां यहां बनाता हूं, पूरा का पूरा एक एडवर्टाइजमेंट दे देगा। क्या दे देगा, एडवर्टाइजमेंट। और यहां पे लिखा हुआ होगा वांटेड, बड़ा बड़ा। आप इसको देख के डर जाओगे, ये क्या फोटो आ गया, ये क्या। अरे कोई डरने की जरूरत नहीं है, वो बल्कि एक आपको ना लिख कर नहीं दी गई जो इंफॉर्मेशन जो होनी चाहिए कि किस किस चीज के लिए जॉब के लिए वो है वैकेंसी, बल्कि उसमें पता क्या है, उसमें बस ये दे दिया, वैसे लिख के देता कि फला फला एबीसी इंटरप्राइज को इसकी जरूरत है। ये देखो ना इधर, ये देखो ना, हाँ इसमें पूरी लैंग्वेज नहीं दी ना, पूरी लैंग्वेज में ज्यादा कुछ नहीं लिख के दिया ना, थोड़ा थोड़ा दिया है ना, इसमें पूरा दे दिया, इसमें के डिटेल दे दी कि कौन कौन से प्रोफाइल में जरूरत है, असिस्टेंट डायरेक्टर की जरूरत है, ऐसे पूरा नहीं लिखा, बस पूरे पूरा एडवर्टाइजमेंट उठा के दे दिया। फायदा है हमारा, तो घबराना थोड़ी है इससे हमें, हम क्यों घबराएंगे। अब इसका पहले फॉर्मेट दिखाता हूँ, कॉन्फिडेंस आएगा आपको। दिखा दूं फॉर्मेट? हाँ सर, हाँ सर, इसका फॉर्मेट बता दो ना हमें, सर इसका फॉर्मेट बता दो हमें, आ जाओ सर, सर सर इसका फॉर्मेट अलग होता है। नहीं भाई, ये भी formal लेटर है, इसमें भी पहले क्या आ रहा है देखना जरा, सेंडर्स एड्रेस आ रहा है, उसके बाद लाइन छोटी डेट है, उसके बाद रिसीवर्स एड्रेस, उसके बाद सब्जेक्ट आगे सैल्यूटेशन। क्या ये सब कॉमन नहीं है दोनों ही लेटर में? हाँ है। Job application में, लेटर टू एडिटर में या किसी भी formal लेटर में ये सारी चीजें कॉमन है। कॉमन क्यों है भाई, कॉमन क्यों है? क्योंकि सभी तो फॉर्मल है, यही तो तरीका होता है सभी formal लेटर का। तो ये क्या अलग से सीखने की जरूरत है? नहीं बताओ, दिल पे हाथ रख के बताओ ना, दिल पे हाथ रख के बताओ मेरे बच्चों, क्या ये करना बड़ा मुश्किल काम है job application के लेटर में? नहीं। क्या ये लिखने से एक नंबर मिल जाएगा? हाँ एक नंबर तो वही पक्का कर लिया तुमने, इंप्रेशन अच्छा डाल दिया एग्जामिनर पे जो कॉपी चेकर है आपका, मजे आए कि नहीं? हाँ मजे आए, और मजे दिलाता हूं देखो। और क्या करना है, और कॉमन लाइन सुनो, कॉमन लाइन, क्योंकि इसमें वैरायटी नहीं है। Job application नाम ही job application है कि आपसे कहेगा कि job application लिखो एक, कि मुझे नौकरी चाहिए, मुझे इस कंपनी में नौकरी चाहिए, मैंने एडवर्टाइजमेंट देखा था,
यही तो लिखना है हमें, और क्या करना है। चलो
आ जाओ।
<laughs> आ जाओ। In response to your advertisement in, भाई पहले तो बताओगे भाई ये जो नौकरी के लिए लिख रहे हो कहाँ देखा था तुमने कि हमारी कंपनी में नौकरी है, तो हम लिख देंगे इन रिस्पॉन्स टू, रिस्पॉन्स में, जवाब में, किसके, आपके एडवर्टाइजमेंट के जवाब में, जो कि टाइम्स ऑफ इंडिया जिस भी अखबार में आपका छपा था। क्वेश्चन में लिखा होगा कि इस अखबार में आपने देखा था तो तो लिख देंगे, नहीं लिखा क्वेश्चन में कि किस अखबार में तो अपनी तरफ से लिख देंगे, ये बात तो बताने की जरूरत नहीं है ना। डालना डाल दी। हाँ, फॉर द पोस्ट ऑफ, कौन सी पोस्ट, अभी वहाँ असिस्टेंट डायरेक्टर था ना, असिस्टेंट डायरेक्टर था ना मेरे बच्चे, असिस्टेंट डायरेक्टर था ना, अरे कहाँ गया मेरा असिस्टेंट डायरेक्टर? असिस्टेंट डायरेक्टर का वांटेड है ना, किस चीज की यहाँ पे नौकरी थी? असिस्टेंट डायरेक्टर की, तो वहाँ पे क्या आ जाएगा जब job application होगा, असिस्टेंट डायरेक्टर आ जाएगा। कहीं टीचर की होगी, कहीं सॉफ्टवेयर इंजीनियर की होगी, डॉक्टर की होगी, रिसेप्शनिस्ट की होगी, कोई डाउट नहीं, नहीं नहीं सर, कोई डाउट नहीं, कोई डाउट नहीं, आ जाओ, है ना। इन योर स्कूल, स्कूल है तो स्कूल है, फर्म है तो फर्म है, कंपनी है तो कंपनी है। फिर कॉमन लाइन क्या है? I wish to offer my candidature, candidature for the same, भाई मैं अपना ऑफर करना चाहता हूँ फॉर द सेम पोस्ट, ठीक है। I am hard working, honest and punctual. अब ये सारी चीज लिखेगा, मैं हार्ड वर्किंग हूँ, ऑनेस्ट हूँ, पंक्चुअल हूँ। एक दो लाइन आप अपनी तरफ से और बढ़ा दोगे कि मैंने इतनी जगह काम किया, या मैं फ्रेश हूँ, मैं एक्सपीरियंस हूँ, या मैंने यहाँ से डिग्री ले रखी है, डिप्लोमा ले रखा है, ये वाली है। I am graduated from this university ऐसे लिख दो, या आई हैव वर्कड। अगर एक्सपीरियंसड हो, एक्सपीरियंसड हो तो लिख दो कि भाई एक्सपीरियंसड हूँ। अगर क्वेश्चन में लिखा है कि आप एक्सपीरियंसड हो तो एक्सपीरियंस लिख देंगे कि भाई हाँ, I have worked in so and so company for two years और थ्री इयर्स, ऐसे लिख दोगे। या I am fresh, I am a fresher recently passed out from X Y Z university, ऐसे लिख दोगे। इसमें इतना इंग्लिश बनाने में कोई दिक्कत है? नहीं सर, इतनी इंग्लिश आपने हॉर्नबिल पढ़ा के बता दी, विस्तार समझा के बता दी कि इतना तो अब हम कर लेते हैं, इसमें कोई दिक्कत हमें नहीं आती मेरे प्यारे बच्चों। आगे बढ़ जाएँ, आगे बढ़ जाते हैं। आई एम हार्ड वर्किंग, अपनी तारीफ करोगे कि नहीं यार? job application है ये तो लिखना ही होगा ना भाई। आई एम हार्ड वर्किंग, मैं बहुत मेहनती हूँ, पंक्चुअल हूँ, समय पे आता हूँ, बड़ा समय, समय का पाबंद हूँ। और दो तीन लाइन लिखने के बाद फिर एंड कैसे करोगे? Please find enclosed my biodata for the said purpose. भाई मैं जब मैंने ना बायोडेटा लगा रखा है, वो बायोडेटा भी देख लेना। If given a chance to serve you, I assure you that I shall work with utmost sincerity and dedication. भाई अगर मुझे मौका मिलता है काम करने का, सो मैं क्या करूँगा? I will serve you if I want, if I am given a chance to serve you. अगर मुझे मौका दिया जाता है आपको सर्व करने का, आपकी खिदमत करने का, आपकी सेवा करने का, आई एश्योर यू, मैं आपको अश्योर करता हूँ, क्या अश्योर करता हूँ कि मैं वर्क करूँगा अटमोस्ट सिंसियरिटी के साथ, अटमोस्ट सिंसियरिटी के साथ, अटमोस्ट सिंसियरिटी के साथ मैं, मैं, मैं काम करूँगा एंड डेडिकेशन, और बड़े डेडिकेशन के साथ काम करूँगा, hoping for a favourable response. उम्मीद करता हूँ फेवरेबल रिस्पॉन्स आएगा। ये एंड करते हुए आप लिखोगे, लिखोगे ना, लेटर का एंड करते हुए ये सारी बातें लिख दी।
Yours truly X Y Z. अब इसमें बायोडेटा जो आपका एनसीईआरटी या सीबीएसई है वो भी कहता है कि बायोडेटा बनाना है और उसमें 10-11 चीजें तो होनी ही होनी चाहिए। बायोडेटा में क्या-क्या लिखोगे? अपना name, father's name, date of birth, age, address, hobbies, language, nationality, qualification, experience, contact number. ये तो आँख बंद करके लिख ही डालना। और आपको ना क्वेश्चन में दिए गई होगा डिटेल दी गई होती है, मैक्सिमम डिटेल नहीं दी गई होती, जो एक दो नहीं दी होती वो, वो अपने पास से लिख देना। इसमें जो क्वालिफिकेशन है ना, qualification date, date, place, signature, ये तो आ ही जाएगा। जो क्वालिफिकेशन है ना, क्वालिफिकेशन के लिए टेबल बनाना। क्वालिफिकेशन के लिए मैं क्या कह रहा हूं, क्वालिफिकेशन के लिए आपकी एनसीईआरटी, आपके जो डीओई वाले हैं वो बोलते हैं कि आप क्वालिफिकेशन के लिए एक टेबल बनाओ, जो कि बहुत जरूरी है। क्वालिफिकेशन के लिए क्या बनानी है, एक टेबल। कैसी टेबल बनाओगे, कैसी टेबल बनाओगे, कैसी टेबल बनाओगे? क्वालिफिकेशन के लिए टेबल, क्लास, ईयर, मार्क्स, इंस्टीट्यूट, जो भी होता है। जैसे आप देखते हो ना रिज्यूम होते हैं, बायोडेटा में होते हैं ना, जिसमें जो नौकरी के लिए दिए जाते हैं, वही वही वाले बिल्कुल सेम बनाने कि भाई ईयर कौन सा था, क्लास टेंथ कब पास करी 2010 में, मार्क्स कितने आए थे 85%, इंस्टीट्यूट का नाम क्या था सीबीएसई, या बोर्ड कौन सा था सीबीएसई था। क्लास ट्वेल्थ कहाँ से पास करी थी 2012 में करी थी, 90% लाया था, कहाँ से सीबीएसई से। भाई ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन या बी कॉम किया मान लो, या बीए किया, बीए कब किया 2015 में किया। ऐसे ना एक टेबल बनाना एंड में जरूर है, ठीक है। और इनमें क्या क्या चीजें लिखनी है, आपका जो स्टडी मटेरियल कहता है ना, मैंने वो भी देखा था। आप लोग, आपको क्या लगता है मैं आपके लिए सिर्फ इधर उधर एक ही जगह देखता रहता हूँ या कुछ, मैं सारा पढ़ता हूँ भाई। मैं अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं छोड़ता, मैं सब कुछ पढ़ लेता हूँ। आपके बदलेगा भी कि आपके जो एनसीईआरटी वाले हैं वो क्या आपको कह रहे हैं, सीबीएसई वाले हैं वो क्या कह रहे हैं।
लैग हो रहा ज़्यादा।
अभी भी लैग हो रहा है, रुक जाते एक दो मिनट, कोई दिक्कत नहीं। अब सही हो गया मेरे ख्याल, है ना,
हो रहा है।
हो रहा है, सही हुआ कुछ, ठीक हो गया।
चलो ठीक हो गया, हाँ खत्म हो गया सब। पानी पानी वानी भी, पानी है किधर? हाँ सो बच्चों थोड़ा सा लैग हुआ था इसलिए मैं रुक गया था। मैं कहना चाह रहा था आपसे कि टेबल ज़रूर बनानी है, और जो आपके सीबीएसई वाले हैं, जो आपके डीओई वाले हैं, वो उन्होंने साफ साफ कहा है, उन्होंने साफ साफ कहा है। हम्म कि जो आपका job application होगा ना, उसमें ये सारी चीज़ें जो मैंने आपके लिए लिखी है ना, वो मैंने अपने पास से नहीं लिखी है। ये जो मैंने लिखी है ना कि ये सारी चीज़ें लिखनी है, कहाँ गई मैं बता ही देता हूँ। मेरे बच्चों में ये कहना चाह रहा था, मैं ये कहना चाह रहा था, can I, can I say something? Yeah. मैं आपसे ये अर्ज करना चाह रहा था मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कहाँ गए ये जो मैंने चीज़ें लिखी है ना, ये वाली बायोडेटा में ये चीज़ आएँगी, ये ज़रूर लिखना, इनके नंबर मिलेंगे। और इन्हें ना ऐसे बॉक्स में बंद भी कर देना, पूरे के पूरे को बॉक्स में बंद कर देना ये सारी चीज़ें, और लिखना, और जिसमें क्वालिफिकेशन और ये वाली जो टेबल है ना कि कौन से साल में क्या क्या पास किया था, वो अलग से लिख देना। क्या इसमें कोई डाउट बचा? क्या इसमें कोई डाउट बचा? एक बच्चों का डाउट आ सकता है जो मैं दूर कर दूं पहले ही, मैं कोशिश करता हूँ अपने पास से ही कोई डाउट अगर नहीं भी आ रहा बच्चों को, जो आ भी सकता है वो बता दूँ। नो, job application में तो कोई डाउट आपका बचेगा नहीं, job application में आपका कोई डाउट नहीं बचेगा। एक डाउट बच्चे का सिर्फ इसमें आ सकता है कि सर ये जो लेटर टू एडिटर है, लेटर टू एडिटर में जो हम कंटेंट लिखें, क्या क्या लिखें, क्या क्या लिखें सर ये बता दो। ये एंडिंग और शुरुआत तो आपने बता दी, बीच के कंटेंट में बॉडी को लिखने में प्रॉब्लम होती है वो बता दो। वो बताता हूँ, दो घुट पानी पी लूँ। Thank you so much. हाँ हम्म। हाँ। लैग हो रहा क्या? अभी भी लैग है क्या? जब सही हो जाए बता देना। हाँ जी, सही हो गया ना? चलो मेरे बच्चों, मैं आपसे ये कह-, ये कहना चाह रहा था कि बच्चे को ये डाउट आ सकता है कि सर जो लेटर टू एडिटर होता है इसकी आपने स्टार्टिंग तो बता दी, इसकी एंडिंग भी बता दी, इसकी बॉडी लिखने में प्रॉब्लम आती है, तो बॉडी को कैसे लिखें, इसमें बीच में जो कंटेंट होगा वो क्या लिखें वो बता दो। और मैं वो भी मेरे बच्चों को बता देता हूँ, वो भी मैं अपने बच्चों को बता देता हूँ। देखो मेरे प्यारे बच्चों, देखो देखो सुनो मेरी बात, ये जो बॉडी बीच में लिखनी होगी ना, यहाँ लिख दूँ क्या? हाँ सर यहाँ लिख दो। जो लेटर टू एडिटर आपके सिलेबस में है जो आएगा, जो आपके सिलेबस में है जो आपका आएगा, जो आपका आएगा उसमें ना कोई प्रॉब्लम होगी, कोई प्रॉब्लम होगी तो प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करना है पहले तो, जो कि आपको क्वेश्चन में दिया भी गया होगा कि ये प्रॉब्लम है, उसकी वजह से ये दिक्कत होती है। तो सबसे पहले तो प्रॉब्लम के बारे में, तो प्रॉब्लम क्या है तो पहले वो डिस्कस करना है, एक दो लाइन उसके बारे में लिखना कि problem, what is the problem, what is that problem है क्या, प्रॉब्लम है क्या, उसके बारे में लिख देना पहले तो, है ना। नंबर वन तो ये लिख देना। फिर प्रॉब्लम के क्या है, कॉज एंड इफेक्ट्स क्या है, उसकी वजह से दिक्कत क्या हो रही है, प्रॉब्लम क्या है, उसकी वजह से दिक्कत क्या हो रही है। फॉर एग्जांपल के सर जो आवारा, जो स्ट्रेइंग एनिमल्स है ना, उसकी वजह से, straying animals is the problem, stray animals का प्रॉब्लम है। स्ट्रे एनिमल्स की वजह से क्या दिक्कत हो सकती है, it is a menace. Menace क्या है, एक डेंजर है, किसके लिए, फॉर दी चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के लिए, एंड एल्डरली पीपल, एल्डरली जो बूढ़े लोग हैं उनके लिए एक प्रॉब्लम हो सकती है। It can be the menace because several incidents came, like came into existence, या several incident did happen, happen हुए या हैपेंड, ऐसे भी करके कर सकते हो, मैं तरीके बता रहा हूं बस। सेवरल इंसिडेंट्स हैपेंड या several accidents happened due to that, उसकी वजह से कुछ एक्सीडेंट हुए, जैसे कि कुत्ते ने काट लिया, a dog, dog has bitten two children in, in, in two weeks, दो वीक, दो हफ्ते के अंदर, विद इन टू वीक्स, दो हफ्तों के अंदर चार बच्चों को काट लिया, चार बच्चों को काट लिया, ऐसे लिख दोगे, है ना। अभी स्ट्रे एनिमल्स के बारे में बात कर रहा हूँ, है ना, तो इस तरह की बातें आप लिख सकते हो। ट्रैफिक जैम हो जाता है ड्यू टू स्ट्रे एनिमल्स, क्या एक दो लाइनें नहीं बना पा रहे हो? हाँ, due to that we have to face the problem of traffic jam, या the residents have to face the problem of traffic jam. अब कर पा रहे हो इतना कर पा रहे हो, उसके बाद क्या करोगे, उसका क्या बताओगे, सॉल्यूशन बताओगे। क्या बताओगे, सॉल्यूशन, कि क्या मेजर्स हो सकते हैं, क्या प्रॉब्लम को टैकल करने के तरीके हो सकते हैं। ये तीन चीजें आपको अपने पास रखनी है।
जब भी लेटर टू एडिटर की बॉडी लिख रहे हो। स्टार्टिंग तो आ गई, through the column of your esteemed newspaper I would like to, I would like to draw the attention towards और द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम जो आ गई, प्रॉब्लम लिख दी, ठीक है, उसका तो प्रॉब्लम ही नहीं है, वो दिक्कत है। व्हाट इज द प्रॉब्लम, वो कर दिया, प्रॉब्लम के कॉज एंड इफेक्ट्स वो कर दिया, उसका कंक्लूजन दे दिया। क्या सही है? दिक्कत तो नहीं कोई? इसको आगे ले जाओ ना,
ब्लैक हो रहा है अभी भी।
अभी भी हो रहा है, हल्का फुल्का हो रहा होगा,
हो रहा है ब्लैक।
बहुत हल्का फुल्का सही है ना। आवाज़ आ रही, आवाज़ में भी दिक्कत है, आवाज़ में तो दिक्कत नहीं है ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं।
आवाज़ आ रही है।
हाँ, तो वो कर दिया। और एंड करने का तो तरीका सर आपने बता ही रखा है, एंड कैसे करना है, एंड तो हमें पता ही है, तो अब इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। I request to publish my views या my views in your newspaper so the concern authority may wake up and take appropriate actions, है ना। ये हो गया, इतना क्लियर है। तो अब लेटर टू एडिटर में कहीं कोई डाउट बचा नहीं सर, अब कोई डाउट नहीं बचा। अब हम job application की बात करें तो job application क्लियर हो गया बच्चों को। हाँ सर, job application का भी सेम तरीका है, फॉर्मेट आपने समझाए दिया है, एक आध क्वेश्चन करा देते मजा आ जाता। क्वेश्चन कैसे कैसे होंगे, देखो क्वेश्चन देखो, इस तरफ, इस तरफ देखो मेरे बच्चे, सब लोग इधर देखो, सारे काम छोड़ दो, पाँच नंबर job application में कंफर्म करते हैं। आओ इधर देखो, सिर्फ मुझे देखो, हटाओ सारी चीजें, कमेंट्स में थम्स अप भेजो कि हाँ मुझे देख रहे हो, जल्दी से सारे लोग थम्स अप भेजो और इधर मुझे देखो, सिर्फ मुझे देखो। job application, हाँ job application, सिर्फ मुझे देखो, इधर थम्स अप भेजो सबके सब, जितने भी हो थम्स अप भेजो, अभी मुझे देखो सिर्फ, घबराओ नहीं, घबराओ नहीं, सब अच्छे है, सबका पेपर बहुत अच्छा जाएगा, बेस्ट exam होगा आपका इंग्लिश का, आपकी लाइफ का बेस्ट exam होने वाला है ये जो आपका इंग्लिश का exam है।
इसमें क्लियर आ रहा है।
अगर ना हो मुझसे आके पूछ लेना, मुझसे कह देना, ऐसे ही नहीं बोल रहा मैं। अभी बहुत कुछ मैंने आपके लिए कीवर्ड्स निकाल के रखे हुए हैं, रुक जाओ, अभी पूरे राइट, writing section के कीवर्ड्स मैंने निकाले हुए हैं आप लोगों के लिए। क्या डर रहे हो? डरना नहीं है, डरने नहीं दूँगा किसी को भी। वो सॉन्ग है ना, वो कौन सा है, कुछ होने नहीं दूँगा कि मैं जब तक जिंदा तुझे कुछ होने नहीं दूँगा। आ जाओ जी, आ जाओ, इधर देखो, सब लोग इधर देखो, सिर्फ इधर देखो मेरी तरफ। job application का क्वेश्चन कैसा है? You came across an advertisement regarding vacancy for the post of lab assistant है, एक एप्लीकेशन लिखनी है इसी बारे में, इस तरह का क्वेश्चन आ गया है। और कैसा क्वेश्चन हो सकता है? सनशाइन पब्लिक स्कूल है, दो स्पोर्ट कोच की जरूरत है, आपने उनका एडवर्टाइजमेंट देखा, यू हैव दीज क्वालिफिकेशन, आपके अंदर क्वालिफिकेशन है, राइट एन एप्लीकेशन, एक सौ बीस एक सौ पचास वर्ड में, एक इस तरह क्वेश्चन हो गया। बाल विद्या पब्लिक स्कूल है भिलाई के अंदर, वहाँ पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की जरूरत है, आप संजय संजना हो फला फला के यहाँ के एक लेटर लिखना है, सीवी भी डालना है, अप्लाइंग फॉर द एडवर्टाइजमेंट, एक इस तरह क्वेश्चन आ गया, टीचर की जरूरत है, है ना। ऐसे ये है। <clears throat> रिसेप्शनिस्ट की जॉब है। आपने नेशनल न्यूज़पेपर जेकेएल पब्लिशर का देखा कि भाई उसमें एक को एडवर्टाइजमेंट था जेकेएल पब्लिशर का, वहाँ पे एक रिसेप्शनिस्ट की जरूरत है। आप करुणा हो, एनडी यूनिवर्सिटी से आप पढ़े हुए हो, ग्रेजुएशन है, आपने सेक्रेटरी प्रैक्टिस कोर्स किया हुआ है वाईडब्ल्यूसीए मुंबई से, आपको एक job application लिखना है। अब इस तरह के हमने डिफरेंट देखे, कहीं पर रिसेप्शनिस्ट की जॉब है, कहीं पर, आ, कहीं पर टीचर की जॉब है, कहीं पर लैब असिस्टेंट की जॉब है। हमें उससे फर्क पड़ता है कोई खास नहीं। हमारा फॉर्मेट क्लियर है कि नहीं? क्या हमारा फॉर्मेट क्लियर है कि नहीं? हाँ बिल्कुल क्लियर है हमारा फॉर्मेट। हम सबसे पहले क्या करेंगे, डेट एड्रेस वगैरह सब डाल देंगे। हाँ सर उसमें तो कुछ भी नहीं है, डेट एड्रेस डाला हमने, हाँ सर डेट एड्रेस डाल दिया, ये रहा, एकदम छूटते ही मजे में आते ही sender address, date, receiver address, subject, qualific क्या कहते हैं, सैल्यूटेशन हो गया, इतना क्लियर हो गया। सैल्यूटेशन का मतलब क्या होता है? सैल्यूटेशन मत लिख देना, सैल्यूटेशन को सैल्यूटेशन ही मत लिख देना, डियर सर या मैडम जो भी होता है, ये सिर्फ सर मैडम लिखना चाहो लिख देना, कोई नहीं चलता है। और ये कॉमन लाइन आएंगी in response to your advertisement in, और जो भी अखबार का नाम था अगर दे रखा है तो अच्छी बात नहीं, ये सारी चीजें कर दोगे, इतना क्लियर कर दोगे। हाँ अब अब यहां पे जो जॉब के बारे में जिक्र करे और उसमें कहा था भाई यहां से पढ़े हो तो बता देना कि I have done my graduation from this university, I also have the certificate या diploma course from this university या this coaching institute, I am very hard working, punctual. क्या सब में आ सकता है? लैब असिस्टेंट की पोस्ट के लिए ऑनेस्ट आ सकता है, पंक्चुअल आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। टीचर के लिए ऑनेस्ट पंक्चुअल आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। क्या इंग्लिश स्पीकिंग एक स्किल हो सकती है रिसेप्शनिस्ट के लिए? हाँ, I have a good command over English language या I can speak English very well, क्या ये लिख सकते हो? हाँ लिख सकते हो। इस तरह से क्या इसकी बॉडी बना नहीं सकते हो? बना सकते हो ना। और लास्ट में, लास्ट में चाहे क्वेश्चन में कहे या ना कहे, बायोडेटा लिखना जरूरी है। बार बार कह रहा हूं, क्वेश्चन में लिखा हो कि सीवी डालना है या नहीं डालना, आपको फर्क नहीं पड़ता, आप job application में बायोडेटा जरूर डालना और ये सारी चीजें आराम से लिख देना, मनगढ़ंत लिख देना, क्वेश्चन में दे रखी हो लिख देना, अपने बारे में पर्सनल कुछ मत लिखना। यहां खत्म होता है हमारा job application और लेटर। पांच नंबर, मेरे बच्चा, मेरा बच्चा, मेरा प्यारा प्यारा बच्चा, मेरे शेरों, मेरी शेरनियों, मेरे शेरों, मेरी शेरनियों, अब हम कहां तक पहुंच गए? हमने notice किया, notice कर लिया, उसका फॉर्मेट देखा, क्वेश्चन करे, चार नंबर करे। हमने इनविटेशन एंड रिप्लाई किया, उसके हमने चार नंबर पक्के करे। हमने अब लेटर किया, उसके हमने पांच नंबर पक्के करे। अब तक तेरह नंबर तो सबके तुम्हारे आ चुके हैं। नहीं सर ऐसे ही कह रहे हो, नहीं भाई आ गए, सही में आए हुए। पता है क्यों, क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? मैं इसलिए कह रहा हूं कि जितना भी अभी मैंने आपको कराया ना, उसमें आपको अपने पास से लिखने की ज्यादा जरूरत है ही नहीं। क्वेश्चन में से टीपना है बस, टीपना। और टीपना मैं आपको अभी सिखा चुका हूं, ईमानदारी वाला टीपना, वो नहीं जैसे झांक झांक के देख रहे हो, ठीक है। तेरह नंबर पक्के हो गए, इसी बात पे तालियां हो जाएं, दिल भेज दो इसी बात पे, सब लोग कमेंट करके दिल भेज दो सर तेरह नंबर आपने पक्के करा दिए। अब लास्ट बचा हमारा, लास्ट कौन सा बचा? रिपोर्ट, या फिर चॉइस में आएगा आपका Article, है ना, चॉइस में ही तो है, रिपोर्ट और Article Writing. पांच नंबर ये है आपका, पांच नंबर ये बच्चा, ये कराता हूं। सबसे पहले रिपोर्ट देख लो, जल्दी से रिपोर्ट देख लो।
क्या टाइम हो गया? 8:34 हो गया। अरे मजाक मजाक में काफी टाइम हो गया। report writing देख लो जल्दी से, जल्दी से report writing देख लो। 5 नंबर की रिपोर्ट होगी, आ जाओ देख लो। आओ तैयार हो रिपोर्ट देखने के लिए? भाई जो भी हमसे अभी जुड़ा हो दोबारा से एक बार याद दिलाना चाहूंगा बच्चों, हम लोग writing section 18 नंबर हमारे पक्के कर लें, कर रहे हैं बहुत अच्छी प्रैक्टिस के साथ। 5 नंबर पक्के कर रहे हैं हम। चलो हाँ, इसमें ये थोड़ा सा चेंज है वो कर देता हूं मैं लगे हाथों। report writing देखते हैं बच्चों, जल्दी से आओ। report writing पढ़ रहे हैं अब हम, जो कि हमारा लास्ट टॉपिक होगा रिपोर्ट और Article, है ना। हाँ जी यही तो है। हम्म। भाई अब पहले दो मार्क तुम्हें एक्सप्रेशन के तो थोड़ा सा बदल दिया। report writing, रिपोर्ट करना क्या होता है पहले बाद में बात करेंगे, पहले ये समझ लेते हैं report writing कितने नंबर की है। भाई इसके फॉर्मेट का एक नंबर है, अगर फॉर्मेट सही लिख दिया तो। ऑर्गेनाइजेशन किस तरह से आपने चीजों को रखा है, एक नंबर उसका है। एक्यूरेसी, ग्रामर वगैरह की मिस्टेक तो नहीं, उसका सिर्फ एक नंबर है और कॉन्टेंट के दो नंबर हैं। तो प्रॉपर फॉर्मेट में रखना है, पैराग्राफ में लिखना होता है report writing को, वोकैबुलरी यूज होगी, पैसिव वॉइस यूज होगी, पास्ट टेंस होगा। होती क्या है ये बता दो पहले, पहले होती क्या है ये बता दो। भाई report writing के लिए आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है एक चीज, वो चीज क्या है कि आप ना ये जो पैसिव वॉइस है ना, ये पैसिव वॉइस ये जरूर आनी चाहिए, पैसिव वॉइस, क्योंकि पूरी रिपोर्ट किसमें लिखी जाती है, पैसिव वॉइस में लिखी जाती है। सर पैसिव वॉइस तो आती नहीं, कहां से करें, कुछ नहीं किया ना पैसिव वॉइस के लिए, report writing के लिए कुछ मत करना, एक काम कर लेना, मैंने ना पैसिव वॉइस की वीडियो बना रखी है, वो जरूर देख लेना, एक बहुत बढ़िया सी वीडियो आपके लिए बनी हुई है पैसिव वॉइस की, वो जाके जरूर देख लेना। ये रही पैसिव वॉइस कहां गई, मॉडल्स और पैसिव वॉइस, पैसिव वॉइस ये रही, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ये वाली, ये वीडियो जरूर देख लेना। एक घंटा सत्ताईस मिनट की, थोड़ी जल्दी चला के देख लेना, थोड़ी रिवीजन हो जाएगी, क्योंकि रिपोर्ट के लिए इंपॉर्टेंट है पैसिव वॉइस, वरना नहीं कर पाओगे ठीक से मेरे बच्चों। तो ये जरूर देख लेना, बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे पैसिव वॉइस की वीडियो देख लोगे तो, ठीक है। और क्या होता है रिपोर्ट में, रिपोर्ट होती क्या आप जरा वो जान लेते हैं। report writing का मतलब होता है जैसे कि रिपोर्ट करना, रिपोर्टर, रिपोर्टर क्या कहते हैं, लोग अंदरून मुल्क इधर से इधर जा रहे हैं, है ना, वो रिपोर्ट ही तो कर रहे होते हैं। आज मैं आज संवाददाता आपसे ये कहना चाह रहा हूं, तो क्या कर रहे होते हैं, रिपोर्टर यानी रिपोर्ट करने वाला। कोई ना ऑर्गेनाइजेशन होती है और कुछ, सॉरी ऑर्गेनाइजेशन कह रहा हूं, कुछ ना और कोई इवेंट हुआ होता है, कोई आ, कोई घटना घटित हुई होती है, कोई इवेंट या कोई बुरी घटना या अच्छी घटना किसी भी तरह की होती है, है ना। कहीं कहीं कोई पार्टी हुई होती है, कहीं पर कोई सेलिब्रेशन हुआ होता है, कुछ भी हुआ होता है, कोई ऐसा इवेंट हुआ होता है जिसके बारे में रिपोर्ट किया जाता है। रिपोर्ट का मतलब उसके बारे में बताया जाता है क्या क्या हुआ। सब लोग इधर देखो बच्चों, थोड़ी सी हिम्मत, आखिरी हिम्मत है, क्योंकि रिपोर्ट और आर्टिकल बराबर से ही है, इसमें बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, मिलते जुलते से हैं, समझा दूंगा। एक आखिरी आखिरी बार इधर कॉन्सेंट्रेट करो, सब छोड़ दो, इधर देखो मेरी तरफ, मेरी तरफ देखो सब लोग, इधर सिर्फ सिर्फ मुझे देखो। report writing में पांच नंबर पक्के करने हमें। इधर देखो मेरी तरफ, फॉर्मेट समझो, इधर देखो, सिर्फ इधर देखो मुझे, सारे काम छोड़ दो, मुझे देखो, देख रहे हो, देख रहे हो, कैन यू सी मी? हाँ, भरोसा करो, अच्छा जाएगा पेपर, भरोसा करो, मुझ पे विश्वास करो, हमारे प्यार पे विश्वास करो। आपका और मेरा रिश्ता है, प्यार का रिश्ता है। इधर देखो, report writing का मतलब क्या होता है? कोई भी घटना हुई, अच्छी के बुरी, और उस घटना और उस घटना में, हाँ, और उस घटना उस घटना को हमें किसी को बताना है। घटना हो चुकी, पास्ट में हो चुकी, वो घटना घट चुकी, वो घटना घट चुकी, वो घटना हो चुकी, अब नहीं, अब होने वाली है क्या? होने वाली है, उसके लिए तो notice था, होने वाली है तो notice था, notice में बताया था ये होने जा रहा है, है ना, होना था, होने जा रहा था। इनविटेशन में बताया जा रहा था कि ये होने वाला है, वो किसमें बताया जा रहा था? इनविटेशन और रिप्लाई में बताया जा रहा था, है ना, कि ऐसा होने वाला है, है ना। अभी तक ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, हाँ हाँ। अब लेकिन अब क्या हो चुका? हो चुका, कोई घटना घट चुकी, हो चुकी, किसमें? पास्ट में, वो काम हो चुका, वो काम हो चुका, अब उसको रिपोर्ट किया जा रहा है, हो चुका। अखबार पढ़ते हैं हम, अखबार पढ़ते हैं, उसमें सारी घटनाएं होती हैं, वो रिपोर्ट ही होती हैं, वो सारी क्या होती हैं? रिपोर्ट होती हैं। स्कूल की मैगजीन होती हैं, उनके अंदर भी बताया गया होता है। और वैसे भी मैगजीन आती है ना, संडे मैगजीन होती है ना, हाँ, कि यहाँ पे क्या हुआ था, पार्टी हुई थी, अमीषा पटेल आया था, ऋतिक रोशन आया था, खूब मस्ती करी, एकता कपूर के बर्थडे की बैच थी, वहां पे सबने डांस किया, खाया पिया, केक काटा, मजे किए। ये क्या था? ये क्या था? ये भी report writing थी, ये भी रिपोर्ट थी कि ऐसा हुआ था, कल हुआ था और आज बताया, वो क्या कहलाया? Report writing. तो जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है, यह टेंस कौन सा यूज होगा बताओ? प्रेजेंट टेंस में बात होगी? नहीं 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 नहीं, सब पुरानी बातें। कौन सा टेंस यूज होगा? पास्ट टेंस यूज होगा। एक और मजे की बात, इसको ऐसे कहा जाएगा कि कल एकता कपूर की बर्थडे पार्टी मनाई गई, वहाँ पर संजय दत्त और मनीषा कोइराला भी आए, उन लोगों ने भी ये बात कही, सबको केक खिलाया गया, वहाँ पर बहुत सारे लोगों ने डांस किया, चीफ गेस्ट को भी बुलाया गया, शाहरुख खान ने भी वहाँ पे आके अपनी मौजूदगी दर्ज कराई, बहुत सारे अभिनेता वहाँ पर इनवाइटेड थे, उनको इनवाइटेड किया गया था, उनमें से कुछ नहीं आ सके। इस तरह की सारी बातें होंगी, सोच के देखो ऐसा हो रहा होगा। तो इसमें जो कहने का जो लहजा होगा, लहजा होगा बुलाया गया, खिलाया गया, किया गया, सहा गया, है ना, मिटाया गया। तो यूज कौन से लहजा हो रहा है? पैसिव वॉइस की। तो सेंटेंस कौन से बनते हैं इसमें बच्चों? पैसिव वॉइस वाले, और पैसिव वॉइस हम सीख चुके हैं, ठीक है, ठीक है। तो इसमें क्या बताया जाता है रिपोर्ट में? क्या बताया जाता है कि कोई चीज क्या चीज हुई, किस चीज के सवाल के जवाब मिलते हैं, क्या चीज हुई, कब हुई, कहां हुई, किसने की, कैसे की। दिमाग में यही लाना है जब भी report writing करेंगे, क्या हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, कहां हुआ, किस, किसने किया, ये पता चल गया। हाँ जी, बस इसके जवाब लिखने। और टेंस कौन सा होगा? पास्ट टेंस होगा। सर कोई फॉर्मेट बता दो, कुछ कॉमन लाइंस बता दो, डर लग रहा है मुझे, कुछ कॉमन लाइंस बता दो सर, सर कुछ कॉमन लाइंस बता दो ताकि हमें और कॉन्फिडेंस आ जाए। क्या है कॉमन लाइंस, आओ देखते हैं। रिपोर्ट्स की क्या है कॉमन लाइंस। एक तो न्यूज़पेपर में रिपोर्ट लिखी जाती है और एक मैगजीन में, वो तो मैं आपको बता चुका। न्यूज़पेपर में कौन सी वाली होती है? ज्यादातर एक्सीडेंट हो गया या फिर कोई मर्डर हो गया, कहीं कहीं पे आग लग गई, इस तरह की ज्यादा होती है, है ना। और जो मैगजीन वाली होती है, मैगजीन में क्या होता है, कोई इवेंट वगैरह अच्छे वाले इवेंट हो रहे होते हैं, स्कूल की कोई पार्टी हुई थी, एनुअल फंक्शन हुआ था, ब्लड डोनेशन कैंप लगा था, या कोई साइंस फेयर लगा था, उसके बारे में। आओ तो सबसे पहले देखते हैं, दोनों में डिफरेंस है। जो स्कूल मैगजीन वाली जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले वो वाली देखते हैं क्या है उनका फॉर्मेट। सबसे पहले तो हेडिंग लिख देनी है। हेडिंग मतलब किस चीज के ऊपर रिपोर्ट है और किसने लिखी है, बाय जो भी हेड बॉय हेड गर्ल है वो, उसका डेजिग्नेशन आ जाएगा, नाम और डेजिग्नेशन आ गया। इतना क्लियर है? क्लियर है। अब कॉमन लाइन सुनो, जो भी इवेंट हुआ था सबसे पहले वो लिखो। वॉज ऑर्गेनाइज्ड बाय, किसने ऑर्गेनाइज किया था उसका नाम आ जाएगा, है ना। School donation camp was organised by, ऐसे करके हो जाएगा, है ना। A science fair was organised by, ऐसे होकर के आ जाएगा। ये स्कूल मैगजीन में लिख रहे हैं ना हम लोग, हाँ, उसका नाम आ जाएगा। कहां हुआ था? एट इन स्कूल हुआ था या एट स्कूल, जहां पे भी हुआ था, इन स्कूल ऑडिटोरियम जहां पे भी हुआ था वो था। कब हुआ था? ऑन डे। यहां पे क्या आ जाएगी? डेट आ जाएगी मेरे बच्चों। हाँ सर डेट आ जाएगी। यहां पे क्या आ जाएगी? डेट आ जाएगी। डेट आ गई, हाँ लोकेशन आ गई, हाँ लोकेशन आ गई थी। अब यहां क्या आ गई? डेट आ गई। और क्या हुआ था वहां पे? और क्या हुआ था? एवरीवन पार्टिसिपेटेड एंथुसियास्टिकली। सबने कैसे पार्टिसिपेट किया? एंथुसियास्टिकली। अब ये वाली लाइन कहां कहां चिपक, चिपका सकते हो तुम? भाई ब्लड डोनेशन कैंप था, वहां भी सबने बड़े जोश से, एंथुसियाज्म, आपके अंदर एंथुसियाज्म है क्या? भाई मैं बड़ा एंथुसियास्टिकली पढ़ा रहा हूं आपको, क्या आपके अंदर एग्जाम को लेकर एंथुसियाज्म है?
यानी जोश, एक्साइटमेंट। हाँ, तो ऐसे सबने कैसे पार्टिसिपेट किया, बहुत ही जोश के साथ पार्टिसिपेट किया, ये सब में कॉमन हो सकता है। हाँ, इन द इवेंट, और अब क्या क्या हुआ उस इवेंट के बारे में लिख देंगे। A variety of items like this, this, this were stage, भाई ये सारे आइटम्स हुए थे, डांस हुआ था, स्पीच हुई थी, जो जो हुआ था वो सारी चीजें हम लिख सकते हैं। ये वर्ड लाइन, लाइन हम यहाँ भी चिपका सकते हैं। अब चीफ गेस्ट को बुला दो, किसी भी चीफ गेस्ट को बुला दो। किसको बुलाओगे? चीफ गेस्ट को बुला दो। भाई कौन चीफ गेस्ट आया था? कोई भी प्रोग्राम हो रहा होगा स्कूल वगैरह में, तो कोई प्रोग्राम में कोई आएगा ना एनुअल डे फंक्शन में, भाई किसी को बुला दो। Bhagwant Mann was invited as the chief guest of the event, CM of the state was invited as the chief guest of the event, है ना। द प्रोग्राम कंक्लूड, ये नीचे की लाइन से, लास्ट की लाइन से, बीच में तीन चार लाइन अपनी तरफ से लिख देंगे प्रोग्राम के बारे में, डांस हुआ था, म्यूजिक हुई थी, जो भी प्रोग्राम हुआ होगा उससे रिलेटेड बातें क्वेश्चन में डिटेल दी गई होती है, वहां से बना बनू कि हम लिखेंगे। The program concluded, the program, हाँ, the program concluded with the words of appreciation by, वो जो चीफ गेस्ट था उनके, he she also expressed his hope to see such events again in future. खत्म भाई, इतना ही था, खत्म खत्म खत्म। हाँ इतना ही था। इसमें क्या ज्यादा मुश्किल है ना सर? कोई भी मुश्किल नहीं है। कुछ क्वेश्चन दिखाऊंगा, उससे पहले न्यूज़पेपर वाली देख लेते हैं। सर न्यूज़पेपर वाले में क्या होगा, इसमें भी हेडिंग जाएगा, टाइटल जाएगा और आपका नाम जाएगा और जो आपकी डेजिग्नेशन है भाई वहां पे भाई न्यूज़पेपर का जो नेम होगा वो आ जाएगा, बाय, और जो भी आपका नाम है अमन और टाइम्स ऑफ इंडिया। आप देखते हो अखबार, अखबार उठा के देख लो, ये लिखा हुआ होगा बिल्कुल न्यूज़पेपर में ये सेम फॉर्मेट यूज हो रहा होता है, सेम होता है, कुछ चेंज नहीं होता। इसमें भी यही होगा, प्लेस और डेट आएगा सबसे पहले ऑफ द रिपोर्ट, जो भी प्लेस डेट तब भी जब भी हुई थी वो रिपोर्ट जब आप दे रहे हो, लिख रहे हो, जब भी आप लिख रहे हो आज की date. First paragraph general overview होता है इसके अंदर। क्या शुरुआत ही कहां से कर सकते हो भाई? Four people were killed and at least two seriously injured when car rammed into a, into a bus. भाई जो भी इवेंट हुआ था, घटना हुई थी, डायरेक्ट आप उसको स्टार्ट कर सकते हो। भाई कहीं कार ने टक्कर मार दी तो ये हो गया, यहाँ पे चार लोगों का मतलब लाइक किसी का मर्डर हो गया तो, आ, मतलब वन किल्ड बाय मैनी ऐसे करके, अ पर्सन अबाउट एज ऐसे करके, एज उसकी कि भाई चालीस साल थी and was killed by goons, भाई उन्हें गून्स ने किल कर दिया। इस तरह से अपनी आप बात शुरुआत जनरल आप शुरुआत कर सकते हो, बाद में फिर डिटेल में चले जाओगे। तो इसका एज सच आप कुछ कॉमन लाइंस यहां शुरुआत में नहीं लिख सकते, शुरुआत में नहीं लिख सकते, शुरुआत में तो क्वेश्चन से ही उठाओगे कि क्या क्या हुआ होगा। डेट और टाइम बताओ, डेट और टाइम सब में ही आना है। The injured were immediately taken to the nearby hospital where they succumbed to their injury. The police have registered a case against this, this, this. जो जो हुआ होगा वो आ जाएगा, ठीक है। हाँ, अब इसके कुछ गोल्डन वर्ड्स हैं वो मैंने आपको बताए। पहले कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। अब मैगजीन न्यूज़पेपर दोनों की क्लियर है ना रिपोर्ट आपको? आओ मैगजीन और न्यूज़पेपर दोनों की क्लियर हो गई, आओ कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। आप अनिल अनीता हो, स्कॉलर इंटरनेशनल स्कूल के, न्यू दिल्ली के। Recently your school organise a cultural show as part of a culture exchange program. Write a report in about 120 to 150 words. School magazine, school magazine की रिलेटिवली आसान होती है रिपोर्ट लिखनी और ज़्यादा यही आती है, इसलिए इसको करना ज़्यादा प्रेफरेबल है। अगर चॉइस आए तो ये वाला कर लेना, ठीक है। तो भाई मैं स्कूल मैगजीन में लिखनी है कि क्या क्या हुआ था, क्या हुआ था, कल्चरल एक्सचेंज हुआ था, प्रोग्राम हुआ था, कल्चरल शो हुआ था, हमारे स्कूल के अंदर ऑर्गेनाइज हुआ था। तो डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के लोग कहां से, कौन से कल्चर का हुआ था, हाँ तो यहाँ पे किसी भी इसका क्या कहते हैं वो डाल देंगे कि भाई कल्चरल एक्सचेंज कौन से कंट्री से हुआ था, ये रहा, ये रहा। हाँ, a cultural exchange programme was या cultural show was organise by फला फला स्कूल, ये पूरी सारी चीज़ें कॉमन चली जाएंगी। वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कल्चर को उन्होंने शो किया, डांस शो किए, सिंगिंग कंपटीशन हुआ था वो दिखाया गया। यहाँ पे आई ए एस, किसी आई ए एस कोई किसी आई ए एस को बुला लो, किसी चीफ मिनिस्टर को बुला लो, उनको बुला लो, वो आए थे, चीफ गेस्ट थे, ऐसे करके आप एक रिपोर्ट इस पर लिख सकते हो। कोई फिक्स्ड टॉपिक नहीं है कि इसी पर आएगी, लेकिन हाँ मैं कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा जिससे आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया और ज़्यादा हो जाए। हम्म। हाँ, ये रही रिपोर्ट। आप श्वेता साहिल हो, रुक्मी पब्लिक स्कूल के। आपके स्कूल ने वर्ल्ड ऑटिज्म डे सेलिब्रेट किया था अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, और एक रिपोर्ट लिखनी। क्या इस प्रोग्राम के बारे में लिख सकते हो? ऑटिज्म डे, ऑटिज्म वो जो बच्चे होते हैं जिनको ऑटिज्म का प्रॉब्लम होता है, इसके ज़्यादा डिटेल में मत जाना, वो ऊपर ऊपर से छू के निकल जाना, बहुत बड़े रिपोर्ट बन जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। फॉर्मेट लिख लोगे, ये वाला फॉर्मेट लिख लोगे ना, कौन सी न्यूज़पेपर वाली मैगजीन वाली? साफ साफ कह रहा है स्कूल मैगजीन के लिए लिखो। क्या ये सारा फॉर्मेट यहां तक का तो लिख लोगे? हाँ, an autism day celebrate was celebrated by our school on this this day और एट दिस प्लेस, ये लिख देने के बाद कि हाँ आ, क्या कहते हैं ऑटिज्म डे में क्या हुआ था, अवेयरनेस फैलाने के लिए किया था ना, तो an awareness programme was introduced by our school and, और फिर क्या किया गया उसके बारे में बताया गया, और किसी डॉक्टर को बुला लो, भाई ऑटिज्म एक प्रॉब्लम है ना, तो डॉक्टर को बुला लो कि डॉक्टर द फेमस डॉक्टर, कौन से डॉक्टर को बुला सकते हो, किसी भी अपने इलाके के डॉक्टर को बुला लो, किसी को अपना doctor Ashok Kumar was invited as a chief guest and he gave us the knowledge about the autism and he said that he या ही स्ट्रेस्ड अपॉन, बहुत सिंपल करना चाहते हो तो ऐसे कर दो कि ही टोल्ड दी या he said he told about the importance of of the awareness about autism and it can be uh, it can be healed easily if if we try or like this, this and that, इस तरीके से। मतलब अभी तो मैं आपको सिर्फ मोटा मोटा आइडिया दे रहा हूँ, मोटा मोटा आपके लेवल पे लाके कि अगर ऑटिज्म, भाई मुझे तो मालूम है ऑटिज्म क्या होता है, है ना, एक टीचर के तौर पे तो मैं ऑटिज्म के बारे में सौ बातें भी बोल दूंगा, लेकिन अगर एक बच्चे को नहीं मालूम ऑटिज्म तो क्या क्या लिख सकता है कि ऑटिज्म एक बीमारी है और डॉक्टर ने टोल्ड अबाउट दी एडवांटेज तो कुछ होगा नहीं, told about the outcome of autism, उसके आउटकम के बारे में बताया, the the severity of this problem, कि इस प्रॉब्लम के बारे में बताया कि कितनी सीवियर है ये problem, and the difficulty an autism student has to face because of autism, ऐसे करके भी लिख देना, थोड़ा थोड़ा बना बना के कर दी कंटेंट, और फिर लास्ट में तो ये कर ही देना। अब यहाँ बताओ, यहाँ पे ये लाइन लिखोगे कि a variety of items like this पर स्टेज, बहुत सारे आइटम्स हुई थी, नहीं भाई ये थोड़ी वो होंगे। हाँ, was invited as the chief guest, chief guest तो बुला लोगे, और concluded with the words of appreciation by, ये तो कॉमन आई जाएगी, नीचे वाली भी आ जाएगी कि ऐसे इवेंट होने चाहिए to aware the, to spread the awareness regarding या अबाउट ऑटिज्म, है ना। आ जाए आगे।
बच्चों अब ये कोई भी क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो, मुझे ऐसा नहीं लगता कि अब इसमें ऐसा कुछ है, क्योंकि आपको सिर्फ नॉलेज की ज़रूरत है, टॉपिक्स के नॉलेज की ज़रूरत है। मैं आगे बढ़ना चाहूँगा हमारे नेक्स्ट जो टॉपिक है जो चॉइस में आता है, Article Writing की तरफ। Article Writing की तरफ आ जाओ, Article Writing देखते हैं। Article Writing, Article Writing, भाई Article लिखने का क्वेश्चन आएगा, उसे कैसे करोगे? Article का क्वेश्चन। Report writing के लिए बाकी मैंने एक पूरी सेपरेट वीडियो बना रखी, कहीं कोई अगर डाउट रह जाता है वो देख लेना, वहाँ क्वेश्चन भी करा रखे हैं, प्रीवियस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेना, हो जाएगा। जनरल नॉलेज ज़्यादा काम आएगी, पैसिव वॉइस की नॉलेज ज़्यादा काम आएगी, कॉमन लाइन्स मैंने बताई दी है। Article Writing हमारा लास्ट टॉपिक है, ये देख लो, Article Writing लिखना होता है। Article Writing ये भी पाँच नंबर में, कितने मार्क्स का है ये, कितने मार्क्स का है? फाइव मार्क्स का है। चॉइस में आता है, चॉइस में आता है। थोड़ा सा सांस लूं और पाँच मिनट में इसको मैं खत्म कर देता हूं। हम्म, हाँ हाँ जी, चलो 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 बच्चों, लास्ट टॉपिक कर रहे हैं, हिम्मत दिखा दो बच्चों, हिम्मत दिखाओ जल्दी से। लास्ट टॉपिक हमारा Article Writing हम करने जा रहे हैं, जरा सी हिम्मत दिखाओ और फिर हमारा Article Writing भी खत्म हो जाएगा। Article Writing, चलो बच्चों शुरू करते हैं। चलो हाँ जी, Article and writing, Article Writing, भाई Article लिखना होता है, किसी भी टॉपिक पे हमें एक Article लिखना होता है, वो दिया जाता है। इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, आपको स्टार्टिंग में क्या करना होता है, आपको एक हेडिंग और राइटर नेम लिखना होता है। हेडिंग और नीचे उसका राइटर्स नेम आ जाता है, हेडिंग्स एंड राइटर्स नेम होता है। पता है इतना करने के कितने नंबर हैं? इतना करते ही एक नंबर आपको यही मिल गया, ए, <coughs> एक नंबर आपको इतने पे ही मिल जाता है, एक नंबर आपको इतने पे ही मिल जाता है।
इतना करते ही आपको एक नंबर मिल जाता है। एक चीज़ का बस ख्याल रख लेना, जो हेडिंग लिखोगे बिल्कुल पेज के बीचों बीच लिखोगे, बीचों बीच लिखोगे। और अगर ये न्यूज़पेपर के लिए लिख रहे हो तो डेट और प्लेस भी मेंशन कर देना। अगर Article किसी न्यूज़पेपर के लिए तो डेट एंड प्लेस कर देना। अब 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 असली काम क्या होता है Article Writing का ना, एज सच कोई फॉर्मेट नहीं है जिसको हम कॉमन लाइन को लर्न कर सके। नो सच कॉमन लाइंस, वो फॉर्मेट वैसा नहीं है कि जिसको हम रट के आ जाएँ। ये किसी भी ना रैंडम टॉपिक पे पूछ लेगा, रैंडम टॉपिक जो कि करंट टॉपिक होते हैं। अब वो हमें पता नहीं है, वो हमें पता नहीं है, वो हमें पता नहीं है। एक नंबर तो लाना आसान है इसके अंदर, एक नंबर कहाँ से आ जाएगा? हेडिंग लिखी, राइटर्स नेम लिखा, एक नंबर हासिल कर लिया। ज़्यादा ज़्यादा इसके बारे में थोड़ा बहुत भी लिखेंगे तो एक नंबर तो खैर हम वैसे भी मिल ही जाएगा। तो इसमें पाँच में से दो नंबर लाना Article Writing में तो बहुत आसान है, लेकिन जो बचे हुए तीन नंबर है ना, असली खेल उनका है, असली खेल उनका है। उसको कैसे लाओगे? और सर इतनी अच्छी इंग्लिश नहीं, क्या करें, इतना अच्छा बनाना नहीं आता, हिंदी बना लेते, ट्रांसलेशन में टाइम लग जाता है। पहली चीज़ सुनो, पहली चीज़ सुनो मेरे बच्चों, Article Writing जब भी करोगे, जब भी करोगे ना, जब भी करो तो राइटिंग पोर्शन पूरा कर लेना। अनसीन पैसेज सबसे लास्ट में करना exam में, उससे पहले Article Writing करना, शुरू में मत करना है, बीच में टाइम वेस्ट मत करना, डोंट वेस्ट टाइम। मुझसे कहो अगर कि सर अगर चॉइस में आए Article Writing तो क्या Article Writing छोड़ के दूसरा क्वेश्चन कर लें? हाँ कर लो। Report writing का आता है, report writing का कर लो, कोई दिक्कत नहीं, वो ज़्यादा अच्छा है, वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। उसका रीज़न बता रहा हूँ, उसका रीज़न बता रहा हूँ क्योंकि report writing का भी ना एक फॉर्मेट है, एक अंदाज़ा हो जाता है, कुछ कॉमन लाइंस हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। Article Writing में हम बिल्कुल ब्लैंक होते हैं, बिल्कुल ब्लैंक होते हैं, और ये सोच सोच के जब exam में लिखते हो ना, टाइम वेस्ट होता है, समझ पा रहे हो सर? ठीक है। तो टाइम वेस्ट से बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि अगर ये चॉइस में आता है इसको छोड़ देना, चॉइस में आए तो इसको छोड़ देना, और नहीं आता चॉइस में तो लास्ट में करना, बीच में मत करना, शुरू में मत करना। अनसीन पैसेज सबसे लास्ट में करना और उससे पहले सेकंड लास्ट, सेकंड लास्ट आपको जो क्वेश्चन आपका होगा वो Article Writing पकड़ना, second last question, second last answer आप इसका लिखोगे। रीजन है ना, 120 से 150 वर्ड लिखने हैं, 120 से 150 वर्ड जो सारे ही बना के लिखने हैं। और मेरी इंग्लिश मान लो इतनी अच्छी है नहीं, मेरी इंग्लिश मान लो इतनी अच्छी है नहीं, तो यार टाइम वेस्ट हो जाएगा मेरा, मेरा बाकी क्वेश्चन को भी करना है मुझे। तो दिमाग क्या कहता है कि भैया दो नंबर तो मैं आखिर में भी अगर मैं इसको ट्राई करूँगा ना, दो नंबर इसमें मैं ये चुटकियों में ले आऊँगा, राइटर का नेम लिखूँगा, टाइटल लिखूँगा, बस एक नंबर वहाँ से थोड़ा बहुत एक दो लाइन बनू बनू के कर दूँगा तो एक नंबर तो उसमें दे ही देंगे मेरे को, दो नंबर तो मैं यूँ ही ले लूँगा। अरे इसका ये मतलब नहीं है कि पूरा अटेम्प्ट अच्छे से ना करो, सुन लो सुन लो, अगर इजी टॉपिक आ जाए तो कर लेना। Article Writing करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, अब तरीका सुन लो, अब तरीका सुन लो। Article Writing में ना इसको ना तीन पैराग्राफ में डिवाइड करो, पैरा वन, पैरा टू और पैरा थ्री। Article writing ना मेनली क्या होता है, इसमें ना क्या दी गई होती है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी। प्रॉब्लम किस किस की हो सकती है भाई? सोशल मीडिया पे आ गया, सोशल मीडिया के बारे में दो तीन लाइनें आपको क्वेश्चन में देगा ही देगा। सोशल मीडिया के क्या फायदे क्या नुकसान है, ओबेसिटी बच्चों में हो रही है उसके ऊपर आ जाएगा, या फिर ग्लोबल वार्मिंग हमेशा अच्छा टॉपिक होता है, ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर आ जाएगा, या विमेन के ऊपर आ जाएगा, किसके ऊपर? विमेन एजुकेशन पे आ जाएगा, या विमेन एम्पावरमेंट पे आ जाएगा, या फिर डिस्क्रिमिनेशन पे आ जाएगा, किसी चीज के डिस्क्रिमिनेशन पे आ जाएगा, इसके ऊपर भी आ सकता है, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना। तो इस तरह के सोशल टॉपिक्स होते हैं जिनकी कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर है, कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी। तो सबसे पहले क्या करना है, स्टार्टिंग में ना उसकी बिगिनिंग लिखना। क्या लिखना? बिगिनिंग। बिगिनिंग में क्या होगा, मतलब क्या है, वो है क्या चीज, दिमाग में अपने हिंदी में सोचना कि वो प्रॉब्लम है क्या, और उसे अपने वर्ड्स में डिफाइन कर देना, अपनी लैंग्वेज में, जितना समझ में आ रहा है, जितनी इंग्लिश आती है सारी उगल के फेंक देना कि what is this problem, कि what is discrimination, discrimination means, ऐसे करके अपनी तरफ से लिखने की कोशिश करना। Means to discriminate people on the basis of race, caste, religion, state, sex, gender, जो भी लिखना चाहो, है ना। And and it is a, it is a stigma, या it is a bad evil, या it is it is an evil, social evil, ऐसे ऐसे बना के थोड़ा थोड़ा, है ना। पहले उसको क्या करना, बिगिनिंग कर दी, दूसरा पैरा शुरू करना, तीन चार लाइन की बिगिनिंग कर दी, क्वेश्चन में से भी हिंट ले लिया। दूसरे में कॉज एंड इफेक्ट, उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या क्या आती है। भाई डिस्क्रिमिनेशन क्या बहुत अच्छी चीज है, मजा आ जाता है क्या, तो अपनी लैंग्वेज में सोचना कि डिस्क्रिमिनेशन से क्या होता है। भाई डिस्क्रिमिनेशन से लोगों पे ऑपरेशन होता है। नेल्सन मंडेला का टेंथ क्लास में चैप्टर पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? मेमोरी ऑफ चाइल्डहुड विस्टास में पढ़ा था ना, हाँ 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 हाँ, उससे क्या होता है, चाइल्डहुड भी खराब हो जाता है। जो भी मन में आए कोई दिक्कत नहीं है, अपने चैप्टर से रिलेटेड जो लॉन्ग आंसर लर्न किया है ना, उससे मिलती जुलती बातें भी इसमें डाल देना, बिल्कुल सही होंगी, बिल्कुल सही, क्योंकि उनकी लैंग्वेज आपने पहले से याद की हुई है, ठीक है। तो चैप्टर से रिलेटेड डिस्क्रिमिनेशन पे आ जाए तो मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, अगर किसी चीज के स्ट्रगल पे आ जाए तो आपके जो फ्लेमिंगो के चैप्टर से ना उठा लेना ना, चल फ्लेमिंगो के चैप्टर्स को उठा लेना, कोई दिक्कत नहीं है। दी एनिमी चैप्टर उठा लेना, अगर कहीं पे लगे तो कहीं पे डालना है। डेयरी वाला चैप्टर उठा लेना, on the face of it वाला, उसमें से निकाल देना पॉजिटिव एटीट्यूड और एप्टीट्यूड है ना, वो वाली चीजें वो इसमें डाल देना, क्योंकि ऐसा ही कोई टॉपिक होगा। ग्लोबल वार्मिंग पे आ जाएगा तो अंटार्कटिका पर डाल देना, डिप्लीशन ऑफ ओजोन लेयर वाला, मान रहे हो ना, मानते हो। वायलेंस पे आ जाए तो गांधी जी को उठा लेना, है ना। चलो पैरा थ्री क्या होगा, पैरा थ्री में क्या करोगे, कंक्लूजन लिखोगे। कंक्लूजन क्या होगा, कंक्लूजन का मतलब होगा कि आप उसके फायदे और नुकसान, वो सॉरी उसका सॉल्यूशन बताओगे, उसके फायदे नुकसान बताते हुए उसका सॉल्यूशन बताओगे कि भाई इसका ये सॉल्यूशन हो सकता है, if we try these measures या if we try to aware people then we can get get rid of this problem, ऐसे करके होगा, ठीक है। अब सबसे जरूरी बात, सब लोग इधर देखो, इधर देखो, जाने से पहले देखो लास्ट टॉपिक है, मुश्किल से दो मिनट मुझे दे दो, मेरे सारे बच्चे इधर देखेंगे, सब इधर देख रहे हो, मेरी तरफ देखो, एक आखिरी बार, एक आखिरी बार आज, आज के दिन, एक आखिरी बार मेरी तरफ देखो, सब लोग थम्स अप भेजो, मुझे देख रहे हो कि नहीं, सारे लोग थम्स अप, चार पांच हजार जितने बच्चे अभी बैठे हो ना, सबके सब मुझे थम्स अप भेजो। इधर देखो मेरी बात, Article में पांच नंबर लाने में या कम से कम चार नंबर स्कोर करने का कम समय में सबसे अच्छा तरीका सुनो, जो मैं नहीं कहता, आपका खुद बोर्ड कहता है, जो आपके डीओई कहता है, वो पता है क्या कहता है, सुनो, Article का क्वेश्चन करने से पहले ना आपका जो रफ कॉपी ले लेना, रफ कॉपी लेना exam में जरूर, या एक रफ पेज लिखना, ठीक है, पेंसिल से लिखना चाहो तो बाद में उसके रफ कर देना और मिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं। उसमें क्या करना, जो भी आपको पॉइंट्स लिखने ना, जो भी आप Article में पॉइंट्स लिखने वाले हो, point one, point two, point three, rough work में एक मिनट के अंदर वो सारे पॉइंट पहले एक बार लिख के देख लेना। पूरे पूरे लिखोगे नहीं, सिर्फ पॉइंट कि अगर मुझे स्टार्टिंग में लिखना है तो लिखना है, क्या लिखना है, मान लो क्वेश्चन है सोशल मीडिया पे, तो सोशल मीडिया क्या है, social media is very popular है, तो क्या लिखूंगा, पॉपुलर है these days, addiction है, हाँ एडिक्शन के बारे में लिख दूंगा, एंड इंस्टा, फेसबुक, ये सोशल मीडिया है और चिल्ड्रन बहुत यूज करते हैं, इससे सोशल की मीडिया की वजह से प्राइवेसी कंसर्न होता है। ऐसे जो पॉइंट है ना अपने लिखना, ये मैं नहीं कह रहा, बाकायदा लिखा हुआ है, आपके डीओई वालों ने लिखा है कि ऐसे बच्चा पहले ना रफ कॉपी में लिख ले और उसके बाद फिर उसे एक्सप्लेन करोगे ना तो आइडिया रहेगा, कहीं डूब नहीं जाओगे। ये गलती मैं भी करता था जब मैं Article अपनी स्टूडेंट लाइफ में Article Writing करता था ना, मैं डूब जाता था, मैं उस पर ना पूरा का पूरा नॉवेल लिखने बैठ जाता था। आज नहीं छोड़ूंगा, तीन पेज का लिखूंगा, देखो मेरे विचार। नहीं, ऐसा नहीं करना है। एक सौ बीस से एक सौ पचास वर्ड है, बस पांच नंबर का भूलना मत, जिसमें एक नंबर तो यही मिल जाएगा, हेडिंग और नाम लिखते ही एक नंबर तो मिल रहा है, एक नंबर में तो कुछ भी नहीं है, कहां चला गया, हेडिंग और नाम लिखते एक नंबर मिल जा रहा है, हेडिंग और नाम लिखते एक नंबर मिल जा रहा है, तो उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो पागल थोड़ी हूं मैं कि तीन तीन घंटे लगाऊं, नहीं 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 नहीं, पहले रफ को रफ वर्क कर लूंगा, रफ पे एक जगह लिख के देख लूंगा। समझ में आया? इस तरह से Article के क्वेश्चन कर सकते हैं। कुछ टॉपिक्स आपके सामने डिस्कस कर देता हूं जो आ सकते हैं, जो आपको पता होनी चाहिए, जिनके बारे में डिटेल होनी चाहिए। हाँ भाई, डिजिटल इंडिया के बारे में आ जाएगा तो क्या लिखोगे? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इसका कब उद्घाटन किया था? एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह को। ये डेट याद रखना। डिजिटल इंडिया के ऊपर क्या फायदा होता है इससे? कैशलेस ट्रांजैक्शंस हो जाते हैं, पेटीएम और जो जियो, सॉरी जो पे, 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 कौन सा और दूसरा फोन पे, ये सारे क्या है डिजिटल पेमेंट्स के तरीके हैं, यूपीआई तरीका है, क्रेडिट कार्ड्स, डेबिट कार्ड्स। इससे क्या होता है? इससे करप्शन रुक जाता है, ये सारी बातें। डिक्लाइनिंग सेक्स रेशियो, लड़कियों को ज्यादा मारा जा रहा है, लड़कों को वो किया जा रहा है, इसके क्या रीजन हो सकते हैं? भाई रीजन ये हो सकते हैं कि जो सुप्रीमेसी है, डोमिनेशन ऑफ मैन, मिसोजिनिस्ट सोच है, मिसोजिनिस्ट एक वर्ड याद रखना, मिसोजिनिस्ट काम में आएगा, काम में आएगा। कौन सा वर्ड? मिसोजिनिस्ट। मिसोजिनिस्ट किसको कहते हैं? मिसोजिनिस्ट किसको कहते हैं? जो मर्दों को, जो औरतों से नफरत करते हैं और मर्दों को ऊपर मानते हैं, वो है ना, वो प्रॉब्लम हो गया।
हाँ degeneration of moral ethics in today society. आज के टाइम में बच्चों में इथिक्स नहीं है, मोरल इथिक्स नहीं है, क्यों, किसकी वजह से है? क्योंकि बच्चे आजकल सोशल मीडिया ज़्यादा यूज़ करते हैं, उनको संस्कार नहीं सिखाए जाते, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाएंगी, है ना। रेसिज्म क्या है, वही आप मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड पूरा उठा के लिख देना इसके अंदर। तो देखो अपने चैप्टर्स को दिमाग में जरूर डालना। वर्ल्ड ऑटिज्म डे, ऑटिज्म के ऊपर काफी क्वेश्चन है, ऑटिज्म के बारे में पढ़ लेना क्या है ऑटिज्म डे। भाई कब मनाया जाता है? 2 अप्रैल 2023 से मनाया जाने लगा ये। अच्छा कुछ ऐसा मेरे को अभी मैंने ऐसे वो, वो कर रहा हूँ गो थ्रू, तो अभी मेरी बातों को ज़्यादा सीरियस मत लेना। नहीं ये कुछ और है, आई थिंक ये रिपोर्ट है ना, ये वर्ल्ड ये वर्ल्ड ऑटिज्म डे नहीं मनाया जाता है इस तारीख को, कुछ और तारीख होगी, वो मैंने कुछ और पढ़ लिया, ठीक है। तो इस तरह के जो जनरल टॉपिक्स है वो आ सकते हैं। तो अब सुनो काम की बात, अभी कोई नहीं जाएगा, सुनो तुम्हारे लिए मैंने पता है क्या किया है, मैंने ना आप सभी के लिए, मैंने आप सभी के लिए, कहां गए, कहां गए भाई, कहां गए, अरे वो फाइल कहां गई, मैंने इन बच्चों के लिए ये रहे, मैंने आप सभी के लिए ना हर जो टॉपिक है हमारे writing section का 18 नंबर की पूरी writing section मैंने आपकी कंप्लीट करा दी है। अब हर सेक्शन का ना मैंने अलग से कीवर्ड्स लिखे हुए हैं हर सेक्शन के, जैसे, जैसे Article Writing में कौन-कौन से आप वर्ड इस्तेमाल करोगे तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे, अनडाउटेडली, अनडाउटेडली भाई, अनडाउटेडली ये चीज फैक्ट, कोई फैक्ट बता रहा हूं तो अनडाउटेडली इट इज ट्रू, या इस तरह की बात हो जाएगी। हाउ एवर ये चीज अच्छी है बट हाउ एवर ऐसे करके, most importantly, numerous, enormous, vital, inclined, ये सारे वो वर्ड हैं जो आप यूज कर सकते हो। कंटेमिनेशन, इसके ऊपर एक मैंने वीडियो भी बना रखी है वैसे तो देख लेना। डिस्ट्रैक्ट, ये सारे वो वर्ड है, ठीक है। ऐसे Letter Writing में कौन-कौन से वर्ड यूज कर सकते हो, havoc, menace, curb, corrective measures लिए गए हैं, कंसर्न अथॉरिटी ने ये किया, आई अश्योर यू, आप मैं अश्योर करता हूं, I will discharge my duties, ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स है हर टॉपिक के। Report writing में कौन-कौन से वर्ड आप यूज कर सकते हो report writing के अंदर, वो ये सारे वर्ड है। अभी टाइम नहीं है वरना एक्सप्लेन कर देता, लास्ट डे को कोशिश करूंगा एक्सप्लेन करने की, वैसे पढ़ लोगे समझ में आ जाएगा, ठीक है, इसको पढ़ लोगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा। इन्विटेशन रिप्लाई में कौन-कौन से वर्ड आप यूज कर सकते हो या फ्रेजेस यूज कर सकते हो, उनकी भी मैंने अलग से दे रखी है। ये वो वर्ड्स है, वो फ्रेजेस है कि अगर एग्जामिनर आपने exam में लिखे ना तो आपको देखते ही नंबर मिलेंगे, देखते ही। ये सब कुछ ना अमृत है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी, आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी।
सब सही चल रहा है।
हाँ, सही चल रहा है, ठीक है, बहुत अच्छे समझ में आई होंगी। तो अभी के लिए इतना ही। कल, कल आपका पोएम का लाइव है, कल सब बच्चों सुन लो, पोएम का लाइव है आपका कल class 12th की, class 12th की पोएम का लाइव ठीक 5 बजे, कल लेट नहीं होने वाला मैं, इसलिए आ जाना, मिस मत करना। 5 बजे हमारे चैनल डियर सर चैनल पे आ जाना, सब्सक्राइब नहीं किया कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, मिल जाए सभी पोएम का लाइव रिवीजन सब कुछ होगा। तो मिलते हैं कल, और अगर लाइक नहीं किया, पसंद आया हो इस सेशन तो जरूर लाइक करके जाना, और कल मुलाकात करते हैं, और मुलाकात होती रहेगी अब तो रोजाना। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए वंस अगेन।